हरे कृष्णा, क्लास टेंथ, कैसे हैं आप सभी? आपका फिर से स्वागत है आपके अपने फेवरेट चैनल gyaani keeda में। तो आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं chapter number five arithmetic progression complete in one shot. इससे पहले चैप्टर फोर Quadratic इक्वेशन मैंने बना के अपलोड किया था और काफ़ी पसंद कर रहे हो आप लोग, है ना। जिन्होंने नहीं देखा लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हो। इतनी गारंटी है, एक वीडियो देखने के बाद आपको Quadratic इक्वेशन कभी परेशान नहीं करने वाला। तो सेम ऐसे ही हम लोग आज करने वाले chapter number five arithmetic progression का, और सारे ही ऐसे चैप्टर आने वाले वन शॉट में। उसके बाद फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव की सीरीज आएगी इसी प्लेटफॉर्म पर। जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर ले, वरना ऐसा ना हो कि चिड़िया चुग गई खेत, है ना। तो इसलिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि जब भी कोई नई वीडियो निकल के आए आपके सामने तो सभी बच्चे उसका फ़ायदा उठा सके। तो बिना आपका कीमती बर्बाद के सीधा चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो Arithmetic Progression क्या होता है? Arithmetic Progression ये एक नया टॉपिक है, क्लास नाइन्थ में इसका जिक्र नहीं है और ये स्टार्टिंग में किसी भी चीज़ की अगर शुरुआत होती है कोई भी चैप्टर है ना, तो ये ध्यान रखना वो बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। फर्स्ट टाइम कोई भी चीज़ इंट्रोड्यूस होती है आपके सामने तो वो आसान होता है। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे ये मानते हुए कि ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा आसान है, वाकई में आसान है। केवल दो फॉर्मूले आपको यहाँ पर देखने और पूरा का पूरा चैप्टर, पूरा कॉन्सेप्ट उन्हीं दो फॉर्मूलों में समेट के रह जाता है। लेकिन वो कब, जब आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट आता होगा। अगर आपको पता कि क्या होता है Arithmetic Progression, कैसे चीज़ें को सॉल्व करते हैं, हैंडल करते हैं, तो फिर बड़े से बड़े क्वेश्चन को भी बड़े आराम से कर दोगे आसान, क्योंकि आपने ले रखा है gyaani keeda का ज्ञान। सिंपल सी बात तो ये है, ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो स्टार्ट करने से पहले आ, क्या कहते हैं, हमारे डेली लाइफ में बहुत सारे ऐसे पैटर्न हम लोग को देखने को मिलते हैं। बहुत सारे नेचर में इतने सुंदर सुंदर पैटर्न आपको देखने को मिलते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, क्या कहते हैं, सनफ्लावर, आपने अगर सनफ्लावर फूल देखा हो तो उसमें पेटल्स जो होते हैं काफ़ी बढ़िया पैटर्न बना होता है, काफ़ी सुंदर लगता है, एक पैटर्न में उसके पेटल्स आगे बढ़ रहे होते हैं, ठीक है। और सेम ऐसे अगर आपने मधुमक्खी का छत्ता देखा हो, अगर आपने मधुमक्खी का छत्ता देखा हो तो वो बड़े एक सुंदर पैटर्न ढंग से होता है। तो हमारे डेली लाइफ में बहुत सारे ऐसे पैटर्न्स होते हैं जिनको हम डेली ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। तो उन्हीं कुछ पैटर्न का, है ना, हम लोग क्या कहते हैं, ऑब्जर्व करके चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल से, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, ठीक है। तो मान लेते हैं हमारे पास क्या एक लड़का है जिसका नाम है, मान लो मैंने मान लिया अमन मान लेते हैं। एक बच्चे का नाम क्या है हमारे पास, अमन, मैंने मान लिया अमन जो है क्या करता है, अमन क्या क्या करता था कि डेली ना, डेली मतलब जब से ने अपना होश संभाला, मतलब जैसे पा, पाँच छः साल के बाद मान लो, तो इसके मम्मी पापा ना इसको डेली दुकान भेजा करते थे, बेटा जा और जाके आज ना एक किलो आलू लिया, है ना, जा जाके एक किलो चीनी लिया। तो ये डेली भेजते थे। अब ये क्या बड़ा होशियार था, इसने अपना बिजनेस बचपन से ही स्टेब्लिश कर रखा था, वो भी अपने घर में। ये क्या करता था, मान लो अगर एक किलो चीनी मंगाया तो ये बोलता था दुकानदार को कि आठ सौ पचास ग्राम चीनी देना। अब वो जो डेढ़ सौ ग्राम का जो गपला है, जो पैसा है, उसको ये जेब में भर लिया करता था। ऐसे अगर आलू लेने के लिए भेजा है कि बेटा जब पाँच किलो आलू लिया तो ये चार किलो और साढ़े चार किलो या चार किलो मान लो सात सौ ग्राम लेके तीन सौ ग्राम दो सौ ग्राम का जो पैसा वो जेब में डाल लिया था। तो ऐसे कर करके इसने अभी तक ना आठ हज़ार रुपये इकट्ठे करे थे। कितने पैसे इकट्ठे किए मान लो इसने अभी तक जो है आठ हज़ार रुपये इकट्ठे करना, मतलब अभी तक इकट्ठे करे।
अब यार लड़का बड़ा हो गया है, अब थोड़ा डांस वांस रात को भूत प्रेत बनने जाना ना, पब में नाचने जाता है ना भूत प्रेत बनने के लोग, है ना, और क्या कहते हैं चीज़ें बढ़ गई, पार्टी करना है, मूवीज़ देखना है, दोस्त के साथ, है ना, घूमना फिरना है। तो इसने सोचा यार कि थोड़ा बजट बढ़ाना पड़ेगा यार, ये आठ हज़ार इकट्ठा किया अभी तक मैंने, बड़ी शर्म की बात है। मान लो अमन जो है अभी कुछ मान लेते हैं कि मान लो मान लो मान लो कि पंद्रह सोलह साल का जनरली यही एज होती है टेंथ क्लास में, तो आठ हज़ार रुपये इसने इकट्ठे किए थे। अब ग्रुप में बेइज्जती हो रही है, इसकी लड़कियां भी हैं कुछ, है ना, कि पैसे नहीं होते। तो इनने सोचा ना एक काम करता है यार ना, एक ना फिक्स्ड अमाउंट होना चाहिए, हर महीने मैं इतना गायब करूँगा, कैसे भी गायब करूँगा पर इतना अमाउंट गायब करूँगा, और उतना अमाउंट गायब करने से, है ना, इससे जो भी खर्चा होगा तो उसको उसी अमाउंट में फिर ये मैनेज करेगा। कि मान लो ये हर महीने हज़ार रुपये गायब करता है, तो हज़ार रुपये में से अपना दो सौ रुपये जो है क्या कहते हैं फ्रेंड्स को, है ना, बर्गर वर्गर के लिए, है ना, पाँच सौ छः सौ रुपये अपना मूवी के लिए हो गया, थोड़ा बहुत ऐसे करके इन्हें सोचा कि हज़ार रुपये में काम बन जाएगा। तो इनने फिर हर महीने हज़ार रुपये गायब करना शुरू किया। देखो मतलब बिजनेस इसने देखो यहीं से स्टैब्लिश कर लिया। अब आप लोग मत करने लग जाना, आप लोग समझदार हो, मैं ठीक है, ये सब मत करना। तो मान लो उसके पास आठ हज़ार रुपये थे, एक महीने बाद उसके पास कितनी इनकम हो गई, उसके पास सेविंग हो गई नौ हज़ार रुपये उसने जो है अपने बिजनेस से कमाए ना, और बिजनेस गायब करे कमाए। उसके बाद थर्ड मंथ, नेक्स्ट मंथ में, सेकंड मंथ में कितना होगा अपने पास, उसका होगा दस हज़ार निकल के आएगा, है ना। ऐसे इसकी कहानी बढ़िया चल रही थी। अब इसके दिमाग में एक चीज़ आया, यार क्या कहते हैं ना, ये सब चीज़ होता रहेगा, एक काम करता हूँ, एक फ़ोन ले लेता हूँ बढ़िया सा। अब जो फ़ोन था, है ना, उसका पड़ना था फ़ोन मान लो तीस हज़ार का, तीस हज़ार का उसका फ़ोन पड़ना था। तो अब ये सोचने लगे, क्वेश्चन इसके दिमाग में आया कि अगर मैं ऐसे ही चलता रहा तो कब जाके, कितने महीने बाद जाके जो है इसकी सेविंग तीस हज़ार रुपये की हो जाएगी और फिर ये अपने लिए बढ़िया सा फ़ोन खरीद पाए। पहला चीज़ ये, ठीक है, क्योंकि कोई भी चैप्टर निकल के आता है ना, उसको अगर आप डेली लाइफ में कनेक्ट नहीं करोगे तो मैथमेटिक्स बोरिंग लगेगी, है ना। तो डेली लाइफ में इसका इस्तेमाल क्या है आपको पता होना चाहिए। ये नहीं कि आज से बिजनेस स्टार्ट कर दो कि भाई को ले लिया, घर में मान लो तीन चार भाई बहन है तो सबने बना के बोला कि इतना इतना गायब करेंगे सारे मिलकर और घर में अच्छा अच्छा सेविंग करेंगे, बढ़िया ऐश करेंगे, ऐसा भी नहीं करना है ना। तो डेली लाइफ में चीज़ें पता होनी चाहिए। एक एग्जाम्पल हो गया अपने पास, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या राइज हुआ कि कितने साल बाद जाके इसकी सेविंग तीस, कितने महीने बाद जाके इसकी सेविंग तीस हज़ार हो जाएगी, है ना। आगे चलते हैं, इसका आंसर हम बाद में देखते हैं। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, मान लो एक एग्जाम्पल और लेते हैं। अब मान लो अमन चल रहा था, चलो इसका ना सेविंग का तो झंझट खत्म हो गया, इसका पैसों का जुगाड़ तो हो गया। अब क्या हुआ, इससे किसी से प्यार व्यार हो गया मान लो, ठीक है, और प्यार हो गया। अब इसकी जो क्या कहते हैं, जो इसकी क्या कहते हैं गर्लफ्रेंड थी मान लो, वो फर्स्ट फ्लोर में रहती है, फर्स्ट फ्लोर में रहती है। अब हुआ क्या, क्या कहते हैं, अगर ये रास्ते से जाता तो पिटता भाई, घर वालों ने देख लिया तो खूब पिटाई होती। तो इनने दिमाग लगाया यार फर्स्ट फ्लोर में रहती है, अगर कुछ ऐसा, और बालकनी में कट कट करो खिड़की से अंदर एंट्री हो सकती थी मान लो, है ना। तो इन्होंने सोचा कि कुछ ऐसा जुगाड़ होना चाहिए ना कि सीधा बालकनी में पहुंचूं, आराम से उसके अंदर घुसूं, कोई झंझट ही खत्म, पूरा झंझट ही खत्म। तो इसके लिए इसने जो है ना, एक दोस्त था इसका, उसका नाम था अविनाश, एक दोस्त था उसका अविनाश था, उसने अविनाश से बोला यार एक काम करना, मेरे को ना क्या कहते हैं एक सीढ़ी बनानी है और बैलेंस सीढ़ी हो, ऐसा ना हो कि मैंने पाँव रखा और धड़ाम देने गिर गया, उसके फूफा जी आए भगते भगते और मेरे पे डंडा बरसा के भाई साहब मेरे को ही सुझा दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए, बैलेंस सीढ़ी होनी चाहिए। उन्होंने कहा अच्छा अच्छा बैलेंस सीढ़ी होना चाहिए, ओके ओके। तो उनने उससे पूछा उसकी हाइट मतलब कितना है, कितना लगभग हो गया? तो उसने बोला मान लो उसकी हाइट जो है, मान लो उसने बोला क्या कहते हैं बारह फुट, कुछ भी बोला इसने कि बारह फीट जो है उसकी हाइट है। अब बारह फुट हिसाब लगाने के लिए ना उसने एक सीढ़ी बनाना स्टार्ट करा, कुछ मान लो ऐसी सीढ़ी थी, है ना, तो ऐसी कोई सीढ़ी थी, है ना। तो सबसे पहली जो टांग है सीढ़ी की, <laughs> टांग मतलब ये जो है मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं इसे, मान लो ये लिए उसने फिफ्टी सेंटीमीटर की, ठीक है। उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर कम करके ऊपर गया, अब क्या हुआ यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर कम हुआ, ठीक है, ये हो गया आपका फोर्टी फाइव। फिर पाँच सेंटीमीटर कम हुआ, ये हो गया आपका कितना, मान लो हो जाएगा आपका 40 सेंटीमीटर। तो इस तरह से जो है चलता चला गया, चलता चला गया, चलता चला गया। तो यहाँ पर भी एक खास तरह का पैटर्न बनना, क्या बन रहा है, fifty comma forty five comma forty comma dot dot dot, और मान लो ऊपर सीढ़ी काम बन गई, अपना आता रोज देके अंदर घुसता है, ठीक है, ओके। ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, ठीक है। मान के चलो हमारे पास क्या है, कुछ जगह है, है ना, कुछ जगह पर मान के चलो कि कुछ कीड़े रहते हैं, है ना, कुछ कीड़े रहते हैं और वो कीड़े हर घंटे अपने आप को डबल करते हैं, हर घंटे अपने आप को डबल करते हैं। मान लो स्टार्टिंग में वहां पर दो कीड़े थे, दो कीड़े थे, तो अगले घंटे में कितने कीड़े हो गए, चार। अगले घंटे में कितने हो गए, आठ हो गए। अगले घंटे में कितने हो गए हमारे पास, सोलह। अगले घंटे बत्तीस। तो इस तरह से जो है कीड़े अपनी जनसंख्या बढ़ा रहे हैं। एक और ही खासा का पैटर्न बन गया। एक लास्ट एग्जाम्पल और लेते हैं, उसके बाद चीज़ों को मैं कंक्लूड करता हूँ। मान लो हमारे पास क्या एक सुंदर सा यहाँ पर एक ना स्क्वायर है, ठीक है, इसके मैंने एक छोटा और बड़ा स्क्वायर लिया इस तरीके के, है ना, और ऐसा स्क्वायर लिया कि यहाँ पर जो है इसके जैसे चार स्क्वायर निकल के आ गए, बराबर बराबर, ठीक है। एक स्क्वायर, यहाँ पर कितने स्क्वायर हो गए, चार स्क्वायर हो गए। मान लो मैंने फिर एक और सुंदर सा डब्बा लिया इस तरीके का, है ना, बड़ा खूबसूरत सा डब्बा लिया इस तरीके का, और फिर यहाँ पर मैंने चेक करा तो एक लाइन ये खींची मैंने, एक लाइन ये खींची, और मान लो यहाँ पर जो है इसके जैसे कितने डब्बे बन गए हमारे पास, नौ बन गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और इसी तरीके से ये पैटर्न आगे फॉलो हो रहा है। तो क्या बात हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर कितना हमारे पास एक है, यहाँ पर लिखता हूँ मैं, ठीक है, इस एग्जाम्पल यहाँ पर लिखता हूँ, यहाँ पर कितना हो गया, एक हो गया, कॉमा, यहाँ पर कितने हो गए, चार हो गए, कॉमा, यहाँ पर कितना हो गया, नौ हो गए, डॉट एच चलता है। तो खुद बताओ अगला नंबर क्या होगा, कमेंट बॉक्स में बताना मुझे। अगला नंबर आपका सिक्सटीन होगा, क्योंकि वन का स्क्वायर है, ये आपका टू का स्क्वायर है, ये आपका थ्री का स्क्वायर है, और फिर आपका फोर का स्क्वायर, और ये चलता रहेगा। ये भी एक खास तरीके के जो यहाँ पर पैटर्न बन रहे हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं, है ना, जिसमें हमारे पास कुछ खास पैटर्न बने हैं। तो I hope आपको ये एग्जाम्पल समझ में आओगे। अब इस पूरे एग्जाम्पल में से ये अलग अलग पैटर्न, अब देखो इस एग्जाम्पल को ध्यान से ऑब्जर्व करता है क्या क्या पैटर्न यहाँ पर फॉलो हो रहा है, उसके बाद आते हैं Arithmetic Progression में। आपने देखा यहाँ पर ये पिछला नंबर आठ हज़ार है और यहाँ पर अगला नंबर नौ हज़ार है, मतलब अगला नंबर कैसे आया, पिछले नंबर पे मैंने हज़ार को जोड़ दिया। बोलो बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आ गई। अगला नंबर कैसे आया, फिर मैंने यहाँ पर हज़ार को जोड़ दिया, ठीक है, ओके। फिर ऐसे ही अगला नंबर हज़ार हज़ार जोड़ के आया, मतलब जो हमारे पास आगे टर्म है, आगे टर्म बोलते हैं सक्सीडिंग टर्म, जो सक्सीडिंग टर्म है वो प्रीसीडिंग टर्म, पीछे टर्म, प्रीसीडिंग टर्म को फिक्स्ड नंबर से ऐड करने पर आता जा रहा है। क्या बोला मैंने, एवरी सक्सीडिंग टर्म कैसे आ रहा है, प्रीसीडिंग टर्म को हंड्रेड थाउजेंड थाउजेंड ऐड करने से निकल के आ रहा है। ये बात क्लियर हो गई, ओके। अब आगे चलते हैं। सेम सेकंड एग्जाम्पल में अगर हम देखेंगे जो सीढ़ियां बन रही है, तो 50 था, 50 से 5 कम 45 हुआ, 45 से 5 कम 40 हुआ, मतलब हर में 5 5 जो है वो कम होता जा रहा है। या तो ऐसे बोल लो या यूं बोल सकते हैं कि हर जो आगे वाला नंबर है वो पीछे वाले नंबर के मुकाबले फिक्स्ड नंबर से ऐड कर रहे हैं, और कितना ऐड कर रहे हैं, माइनस का 5। 50 में माइनस का 5 ऐड किया 45 आया, 45 में माइनस का 5 ऐड किया 40 निकल के आया। तो ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। तो जो सक्सीडिंग टर्म है वो प्रीसीडिंग टर्म को फिक्स्ड नंबर से जोड़ने पर निकल के आ रहा है। ये वाली बात भी आपको समझ में आ गई, ओके। अब आते हैं हम लोग थर्ड पैटर्न पे, थर्ड एग्जांपल पे आते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हर अगला नंबर देखो जोड़ने पर नहीं आ रहा, जोड़ने पर नहीं आ रहा, हमारे पास क्या निकल के आ रहा है, यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर आ रहा है। टू को टू से मल्टीप्लाई किया फोर आया, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया एट निकल के आया, एट को टू से मल्टीप्लाई किया सिक्सटीन आया, ऐसे सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई किया थर्टी टू। तो यहाँ पर जो पैटर्न फॉलो हो रहा है, क्या रूल फॉलो हो रहा है कि जो भी आगे वाला जो हमारे पास नंबर है पीछे वाले नंबर को एक फिक्स्ड नंबर से मल्टीप्लाई करने पर आता जा रहा है। ऊपर के दो एग्जाम्पल है प्लस करके, इसमें मल्टीप्लाई करके, और यहाँ पर एक पैटर्न बन रहा है हमारे क्या नेचुरल नंबर के स्क्वायर का यहाँ पर पैटर्न बन रहा है, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर एंड सो ऑन जो है ये चलता जा रहा है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया। तो ये कुछ पैटर्न है जो कि हमें डेली लाइफ में फॉलो होते हैं, और इसमें से हम खास तरीके का पैटर्न पढ़ने जा रहे हैं। और वो पैटर्न क्या है, वो पैटर्न पढ़ेंगे जिसमें आगे वाला जो टर्म है, सक्सीडिंग जो टर्म है, वो प्रीसीडिंग टर्म में फिक्स्ड नंबर से प्लस करने पर आता जाएगा। और इसी पैटर्न को, इस ऐसे जो नंबर लिस्टेड होते हैं, इसी को बोलते हैं हम लोग arithmetic progression. I think आपको समझ आ गया कि हम arithmetic progression के अंदर कैसा पैटर्न पढ़ने वाले हैं कि यहां पर जो सक्सीडिंग टर्म है वो प्रीसीडिंग टर्म को फिक्स्ड नंबर से ऐड करने पर आता जाएगा, ठीक है, ओके। इतना समझ में आ गया। मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि ये सारी कहानी जो बताई मैंने आपको अच्छे से आई या नहीं आई। अब बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं एक छोटा सा, अब समझते हैं arithmetic progression होता क्या है, इसके अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, ये सारी बात मैं आपको बताता हूँ, तो नोट कर लेना। चलिए मैं सारा मिटा रहा हूँ, ओके। तो हमारे पास क्या है नॉर्मल, यहाँ पर मैं फॉर्मूला ड्राइव भी कर दूंगा यहीं पर ही, तो ध्यान से ना। मान लो मैंने कुछ यहाँ पर एक ऐसी पैटर्न ले लिया नॉर्मल सा, छः लिया मैंने, छः और ग्यारह हो गया, ठीक है, और ये कितना हो गया सोलह निकल के आ गया, ये आपका इक्कीस हो गया। मान लो इस तरीके के जो है आपका पैटर्न आगे बढ़ रहा है, ठीक है। अब जब ऐसे नंबर लिस्टेड होते हैं, हर नंबर को यहाँ पर टर्म बोलते हैं, टर्म क्या बोलते हैं, टर्म। तो ये भी आपका टर्म है, ये भी टर्म है, ये भी टर्म है, ये भी टर्म है, ठीक है। लेफ्ट से जो सबसे पहले आया उसको बोलते हैं फर्स्ट टर्म, फिर second term, third term, fourth term, fifth, six, ऐसे करते करते मुझे आगे नहीं पता, उसको एंथ टर्म बोलते हैं। आगे आगे जाके बहुत दूर जाके क्या आएगा, एंथ टर्म निकल के आएगा आपका, एंथ टर्म निकल के आपका आ जाएगा। तो फर्स्ट टर्म को डिनोट करेंगे ए वन से, कहीं पर टी वन से भी डिनोट किया है आर डी वगैरह में, ए वन से एनसीईआरटी फॉलो कर रहे हैं हम लोग। फिर आएगा आपका सेकंड टर्म को ए टू से बोलेंगे, थर्ड टर्म को ए थ्री, और फिर फोर्थ टर्म को A four dot dot, nth term को हम लोग ए एन बोल देंगे। ये वाली बात भी मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। अब मैंने यहाँ पर क्या देखा, ये आपका arithmetic progression अर्थात एपी है या नहीं, तो हम देख सकते हैं जो हमारे पास सक्सीडिंग टर्म है वो प्रीसीडिंग टर्म कितना ऐड करके आ रहा है आपका फाइव ऐड करके, सिक्स प्लस फाइव इलेवन होता है, इलेवन प्लस फाइव सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन प्लस फाइव ट्वेंटी फाइव, ऐसे ही चलता जा रहा है। और उस फिक्स्ड उस फिक्स्ड नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, उस फिक्स्ड नंबर को हम लोग बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। बोलो क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं कॉमन, कॉमन डिफरेंस हम लोग यहाँ पर बोल देते हैं। और कॉमन डिफरेंस को हम लोग डी से, स्मॉल डी से डिनोट करते हैं। अभी भला कॉमन डिफरेंस निकालते कैसे, बहुत आसान तरीके है। आगे वाले लगातार कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म ले लो, लगातार कोई भी दो लगातार यूज हो चुका है, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म ले लो, उनके बीच का डिफरेंस, मतलब आपका चाहे A two minus A one कर लीजिए, देखिए इलेवन माइनस सिक्स तब भी आपका फाइव निकल के आएगा, ठीक है। आपका ऐसे कर लीजिए आप ए थ्री माइनस में ए टू कर लीजिए, तब भी आपका सिक्सटीन माइनस में इलेवन आपका फाइव निकल के आएगा। ऐसे ही आपका ए फोर माइनस में ए थ्री कर लीजिए, आपका निकल के आएगा ट्वेंटी वन माइनस में सिक्सटीन, जो कि आपका फाइव ही निकल के आएगा। तो इस तरीके से कोई भी है ना दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म ले लीजिए, उसका सब उसका माइनस कर दीजिए तो आपका कॉमन डिफरेंस यहाँ पर निकल के आ जाता है। या फिर अगर एक जनरल टर्म में बोले, यहाँ पर टू है तो यहाँ पर उससे एक कम है, यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर एक कम टू है, यहाँ फोर है तो एक कम थ्री है। ऐसे अगर आपका यहाँ पर ए एन होगा तो यहाँ पर एक कम एन माइनस वन होगा इक्वल टू डी। आपका ये होता है common difference A N minus में ए एन माइनस वन। मेरे ख्याल से आपको पता च-, पता चल गया होगा कि डी का मतलब क्या होता है और कैसे हम लोग यहाँ पर डी निकालते हैं। किसी भी, किसी भी लिस्टेड नंबर को, कोई भी लिस्टेड हमारे पास सीक्वेंस है, उसको Arithmetic Progression होने के लिए शर्त यही होती है कि जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम होना चाहिए। मान लो अगर यहाँ का डिफरेंस फाइव सेम आया, यहाँ भी फाइव आया, लेकिन इसका अगला डिफरेंस फाइव ना निकले कुछ और नंबर निकल के आता है, तो फिर ये फिर Arithmetic Progression नहीं कहलाएगा। ये बात आपने ध्यान रखना और आगे हम लोग इसका चेक भी करते चलेंगे। मतलब जो भी नंबर लिस्ट होंगे, जो भी नंबर लिस्ट होंगे उनके बीच का डिफरेंस सेम होना चाहिए, तभी वो Arithmetic Progression जो है हमारे पास कहलाता है। I think आपको चीज समझ में आ गई होगी। ओके, तो फिक्स नंबर को डी बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस। और जो हमारा फर्स्ट टर्म होता है, जो हमारा फर्स्ट टर्म, पहला टर्म जो कि ए वन होता है, उसको हम लोग ए बी बोल देते हैं। फर्स्ट टर्म को क्या ए वन लिखना, ए बोल देते हैं। फर्स्ट टर्म को हमने ए बोला, कॉमन डिफरेंस को हमने डी बोला। अब यहाँ पर एक सुंदर सा जनरल टर्म का जो फॉर्मूला है मैं यहाँ पर ड्राइव करने वाला, ध्यान सुनना। पहले हमारा ये फर्स्ट टर्म है, आपका ए वन कितना है, सिक्स निकल के आ गया। मैं बोल रहा हूँ ए वन को हम ए बी बोलते हैं, और ये बात जो है आपको भी अच्छे से आप समझ में आ गई है, आ गई है, ठीक है, ओके। मैंने बोला second term A two, A two कैसे आया हमारे पास, इलेवन आया। इलेवन कैसे आया, सिक्स में फाइव ऐड किया, मतलब इलेवन है, मतलब हमने क्या करा, सिक्स में फाइव को ऐड करा, है ना। हमारा सिक्स क्या है, हमारा सिक्स कॉमन डिफरेंस। देखो डी कितना हमारे पास, डी हमारे पास फाइव है और ए क्या हमारे पास सिक्स है, सिक्स क्या है, फर्स्ट टर्म है सॉरी, और कॉमन डिफरेंस फाइव है। तो इसको लिखता हूँ मैं ए प्लस में डी लिख सकता हूँ, तो second term A plus D हो गया। अरे वाह क्या मजा आ रहा है। ऐसी ए थ्री, ए थ्री कैसे आया, जो हमारे पास अब इलेवन निकल के आया है उसमें फिर से प्लस फाइव किया हम लोगों ने, मतलब जो हमारा सिक्सटीन है वो हो गया आपका सिक्स प्लस में फाइव तो था इलेवन, प्लस में फाइव को और जोड़ दिया, जो कि हो गया सिक्स प्लस में टू मल्टीप्लाई फाइव, और आपका बन गया सिक्स प्लस में two D, sorry A plus में टू डी आपका निकल के आ गया, है ना। ऐसी ए फोर की बात करूं मैं, ए फोर आपका ट्वेंटी वन है, जो कि हो गया सिक्स प्लस में फाइव प्लस में फाइव प्लस में एक और फाइव हो गया, जो कि हो गया सिक्स प्लस में थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव, जो कि आपका आ गया सिक्स प्लस में थ्री डी निकल के, सिक्स क्या ए, ए प्लस में थ्री डी निकल के आ गया, है ना। ऐसे आप ध्यान सुनो क्या यहाँ पर चल रहा है। जब मैंने बात करा सेकंड टर्म का, तो एक कम डी आया। जब बात कर थर्ड टर्म का तो ए कम D A plus two D आया। जब बात करें मैंने फोर्थ टर्म का तो ए प्लस थ्री डी आया। ऐसी बात करूंगा ए टेन टर्म का तो आप बोलो सर ए प्लस में एक कम डी नाइन डी निकल के आएगा। ऐसी बात करो अगर मैं ए ट्वेंटी नाइन डी की ट्वेंटी नाइन टर्म की तो आप बोलोगे ए प्लस में ट्वेंटी एट डी निकल के आ गया। और ऐसी सेम अगर मैंने बात करा ए एन की तो आपको सर ए प्लस में एक कम एन माइनस वन मल्टीप्लाई डी आपका ये हो जाएगा। एन जनरल टर्म का फॉर्मूला बोलते हैं, एंथ टर्म का फॉर्मूला हमसे बोलते हैं। तो A N is equal to होता है ए प्लस में N minus one multiply D जो है आपका आंसर निकल के आता है। अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, डी आप लोग क्या मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, सारी बातें यहाँ पर लिख देता हूँ मैं। डी कितना आएगा, डी को बोलते हैं हम लोग कॉमन डिफरेंस, ठीक है, सारी बातें लिखना जरूरी है, मतलब दो नंबर के बीच में क्या डिफरेंस है, ठीक है, डी बोलते हैं। ए क्या हो गया आपका, ए हो गया आपका फर्स्ट टर्म क्या कहलाता है, ठीक है। आपका एन क्या है, एन होता है नंबर ऑफ टर्म, ठीक है, ध्यान सुना। मैंने बोला जैसे अब एग्जाम बता रहा हूं, मैंने बोला फर्स्ट टर्म क्या है आपको सिक्स, मैंने कहा फोर्थ टर्म क्या है तो आपको सर फोर्थ टर्म ट्वेंटी वन है। तो फोर्थ टर्म मतलब एन की वैल्यू फोर पूछा मैंने, एन फोर हो गया, और फोर्थ टर्म क्या है वो आपका ए एन होता है, कितना आ गया ट्वेंटी वन निकल के गया। दोबारा बता रहा हूं, ध्यान सुना, मैंने बोला फोर्थ टर्म क्या है तो एन आपका फोर्थ आ गया, number of term, fourth term N क्या है फोर हो गया, और फोर्थ टर्म पे कौन सा नंबर है उस सीक्वेंस में, उस Arithmetic Progression में, वो उसका ए एन कहलाता है, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये वाली बात ध्यान रखना, नंबर टर्म और ए एन हमारे पास क्या हो गया, एन के करस्पॉन्डिंग जो भी टर्म निकल के आता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ए एन बोलते हैं। तो I think आपको ये सारी की सारी जो कहानी है वो समझ में आ गई होगी। अब जो Arithmetic Progression होता है, जो एपी होता है, वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है फाइनाइट एपी, एक होता है इनफाइनाइट एपी। फाइनाइट एपी का मतलब क्या होता है, जैसे कि जो मैंने एग्जाम्पल यहां पर पहले लिया था, जो एग्जाम्पल मैंने पहले लिया था कि दस, नौ हज़ार की सेविंग थी, फिर उसके आठ हज़ार की सेविंग, फिर नौ हज़ार, दस हज़ार, कब जाके तीस हज़ार आएगा, तो ये एपी जो है तीस हज़ार में खत्म हो गई, ये एपी जो है वो तीस हज़ार में खत्म हो गई, तो उसे बोलते हैं फाइनाइट एपी। लेकिन जब डॉट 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 लग जाए, ये चलता जा रहा है, इसको बोलते हैं इनफाइनाइट एपी। बहुत आसान है, फाइनाइट एपी और इनफाइनाइट एपी हमारे पास दो तरह के Arithmetic Progression होते हैं। अब मेरे ख्याल से आपको पूरा का पूरा जो इंट्रोडक्शन है वो बड़े आराम से यहाँ पर समझ में आ गया होगा। एक फॉर्मूला हमारे पास एक ये हो गया। अब तो एक और चीज़ यहाँ पर लिख दूं मैं, इसको मिटा रहा हूँ, ठीक है, आ, ये बात समझ में आ गई होगी, तो यहाँ पर मिटा रहा हूँ, ठीक है। तो एक चीज़ और लिख दो यहाँ पर, तो हम बोल सकते हैं कि एपी कैसे लिख सकते हैं हम लोग, अगर आपको ए पता हो और आपको डी पता हो तो आप पूरी की पूरी जो एपी है बड़े आराम से बना सकते हो। कैसे बना सकते हो देखो ध्यान से। तो एपी क्या होता है, एपी आपका होता है ए, फिर आया हमारे पास ए प्लस में डी, फिर आया ए प्लस में टू डी, इस तरह से हमारे पास ए प्लस में थ्री डी और आपका एपी चलता है। मतलब अगर आपके पास ए है, अगर आपके पास डी है तो आप एपी बना सकते हो, और अगर आपके पास एपी है तो आप ए बता सकते हो, आप डी बता सकते हो, कुछ भी बता सकते हो, किसी भी क्वेश्चन पे नहीं आने दूंगा पीड़ा। आप देख रहे हो GYAANI KEEDA, बड़े से बड़े चीज़ को, बड़े से बड़े क्वेश्चन को, बड़े से बड़े चैप्टर को हम लोग कर देते हैं आसान, क्योंकि आप ले रहे हो GYAANI KEEDA का ज्ञान, ठीक है। ये बात जो है आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इतना समझ में आ गया? कमेंट बॉक्स में बताओ कि आप, आप इंजॉय कर रहे हो नहीं कर रहे हो। अब जो है कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं, है ना, कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं कि क्वेश्चन के अब सीधा चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। तो 5.1 चलते हैं, चेक करते हैं कि कुछ जो हमारे पास सिचुएशन है वो एपी है या नहीं है। तो ये रहा सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन के ऊपर 5.1 का गो। ओके, अरे वाह, कितनी ये पीपीटी कैसी लग रही है। इससे पहले मैंने सारी वीडियो ग्रीन पीपीटी में बनाई थी और बच्चों ने कहा था सर अच्छा तो लग रहा है लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्मेट में नहीं है। तो आप मुझे बताना कि अब क्या थोड़ा स्टैंडर्ड फॉर्मेट लग रहा है इसका, अब कैसी है पीपीटी, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि एक फाइनलाइज करना है पूरे फिर टर्म पे मैं उसी पीपीटी के ऊपर आपकी सारी वीडियोस बनाने वाला हूँ। जो 50 most important subjective from R D Sharma, आपका एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, आपके लास्ट 10 ईयर, बहुत मजा आता है मेरे को इस छाट छाट क्वेश्चन कराने में। तो उसमें कौन सी पीपीटी चाहिए, बेस्ट चाहिए मुझे भाई, ठीक है, बताना मुझे। चलिए 5.1 क्वेश्चन कह रहा है in which of the following situation does the list of the numbers involved make an arithmetic progression and why? मतलब जो भी सिचुएशन हम लोग को दे रखा है इसमें कुछ नंबर लिस्टेड होंगे और उस लिस्टेड नंबर को ऑब्जर्व करके हम लोग को बताना है कि क्या वो लिस्टेड नंबर आपका arithmetic progression है या नहीं है। तो मैंने आपको बता रखा है कोई भी लिस्टेड नंबर arithmetic progression तभी कहलाते हैं जब उनके बीच का कॉमन डिफरेंस सेम हो। ये बताया मैंने। चलिए आइए देखते हैं। तो पहले ये सुंदर सी महिला यहाँ पर खड़ी है, इसकी तो आंखें ही नहीं बेचारे की, रुको यार आंखें बना दो ये, ठीक है, हाँ, अरे वाह मजा आ गया, मुस्कुराहट की बातें अलग होती है। The taxi fare after each kilometre when the fare is rupees 15 for the first kilometre and rupees 8 for each additional kilometre. कह रहा है ये अगर केवल एक किलोमीटर चलोगे तो 15 रुपए देने पड़ेंगे, उसके बाद फिर दो दूसरा किलोमीटर तो अठारह आठ रुपये और, फिर तीसरा फिर 8 रुपये और, ऐसे करके आपको देने पड़ेंगे। आइए समझते हैं। मान के चलो हमारे पास क्या फर्स्ट किलोमीटर के लिए, फर्स्ट किलोमीटर के लिए जो क्या हमारे पास रुपीज है वो 15 रुपये दे रखा है, ठीक है। मैं बात करूं सेकंड किलोमीटर के लिए, सेकंड किलोमीटर 2 किलोमीटर चल गया तो 15 प्लस में 8 रुपये और जोड़ दो तो 15 और 8 मेरे ख्याल से 23 निकल के आता है, 23 हो गया, ठीक है। ऐसी थर्ड किलोमीटर कितना हो गया हमारे पास, तो 2 का 23 था तो 23 प्लस में 8 और जोड़ दो तो आपका जो है मेरे ख्याल से तो 31 रुपीज़ निकल के आएगा मेरे ख्याल से, ठीक है। ऐसे मतलब एक लास्ट करते हैं, फोर्थ किलोमीटर कितना पैसा देना पड़ेगा, वो आएगा 31 प्लस में 8 जो कि आपका हो जाएगा 39। तो ना ऐसे चलता रहेगा। तो क्या बना यहाँ पर जो लिस्ट नंबर कैसे आएगा, 15 comma 23 comma 31 comma 39, ये आपका इस तरह चलता रहा। अब हमें ये चेक करना है कि ये एपी है या नहीं है। आइए चेक करते हैं कैसे करना है। ये आपका फर्स्ट टर्म है, ये आपका सेकंड टर्म है, ये आपका थर्ड टर्म है, ये आपका फोर्थ टर्म निकल के आ गया। आपको ए टू माइनस में ए वन करना है तो 23 माइनस में 15 कितना आ गया आपका, 8 निकल के आ गया, ठीक है, ओके।
ए थ्री माइनस में ए टू आप देख सकते हो, थर्टी वन माइनस ट्वेंटी थ्री आपका अगेन एट निकल के आ गया। ऐसे ए फोर माइनस में ए थ्री आपका कितना आ गया, थर्टी नाइन माइनस में थर्टी वन जो कि आपका अगेन एट निकल के आ गया। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कॉमन डिफरेंस है वो फिक्स्ड है सारे केस में, ठीक है। तो yes, this is an arithmetic progression. Why? Because every succeeding terms is obtained by adding a fixed number to the preceding term. Clear है? चलिए तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन टू, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। The amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes one upon fourth of the air remaining in the cylinder at a time. Okay, हमारे पास क्या कह रहा है कि एक सिलेंडर में कुछ हवा भरी हुई है और जब भी हम वैक्यूम करते हैं, वैक्यूम पंप रिमूव करते हैं, जब भी वैक्यूम पंप को रिमूव करते हैं तो एक बटा चौथाई हिस्सा जितना भी हवा बचा हुआ उसको निकाल देता है। एक बटा चौथाई हिस्सा जो भी है उसके अंदर से निकाल देता है हर बार। तो चेक करना कि हमें क्या है, ये आपका arithmetic progression है या नहीं, आइए चेक करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन में ना जब फिक्स नंबर ना पता हो, बड़ा अमाउंट ना पता हो, आप ना मान लिया करो, सिर्फ समझने वाली बात है ये, ठीक है। तो मान लेते हैं लेट, है ना, मान लेते हैं लेट, मान लेते हैं इनिशियली, ठीक है, लेट मान लो इनिशियली जो है उसके अंदर मैं एक एग्जांपल ले लो, मैंने वन ट्वेंटी एट मान लो, वन ट्वेंटी एट जो है मीटर क्यूब, मीटर क्यूब हवा जो थी उसके अंदर भरी हुई थी, एक सौ अट्ठाईस मीटर क्यूब। आप एक्स लेके भी कर सकते हो, वी लेके भी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें भी आंसर बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, टीचर मार्क्स नहीं काटेगा, ठीक है। ओके, अब इसने क्या बोला कि एक बटा चौथाई हिस्सा जो है रिमूव हो जाता है एट अ टाइम पे। इसका मतलब हमारे पास क्या अभी एक सौ अट्ठाईस उसके अंदर बचा हुआ है। अब वन अपॉन फोर्थ, तो वन अपॉन फोर्थ ऑफ एक सौ अट्ठाईस अब रिमूव हो गया एक पंप करने पर, कितना आया, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, मतलब क्या हुआ बत्तीस रिमूव हो गया। एक सौ अट्ठाईस आपके पास टोटल था, उसमें से बत्तीस एक चौथाई रिमूव हो गया, तो अब कितनी बची, एट अपॉन एट में से टू गया आपका सिक्स आया, बारह में से तीन गया आपका कितना आएगा, नाइन निकल के आ गया। इसका मतलब अब आपके पास नेक्स्ट में नाइनटी एट मीटर क्यूब हवा बची हुई है। फिर से एक बार पंप किया, जब से फिर पंप रिमूव किया नाइंटी सिक्स का फिर से वन अपॉन फोर्थ गायब हो जाएगा, तो वन अपॉन फोर्थ ऑफ नाइनटी सिक्स आपका आएगा फोर टू जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, राइट। तो आपका हो गया ट्वेंटी फोर, नाइनटी सिक्स में से ट्वेंटी फोर फिर से रिमूव हो गया, वन पॉइंट फोर्थ गायब हो गया, तो अब कितना बचा, तो नाइन्टी सिक्स में से ट्वेंटी फोर गया, छः में चार गया आपका दो आया, और नौ में से दो गया मेरे ख्याल से सेवन निकल के आएगा, मतलब अगली बार जो है आपका सेवेंटी टू बचेगा, एक और ले लेते हैं। अब अगली बार फिर से क्या होगा, आपका वन अपॉइंट फोर्थ फिर से रिमूव होगा, तो सेवेंटी टू का वन अपॉइंट फोर्थ करेंगे हम लोग, कितना आएगा, चार एकम चार बचा तीन, चार अट्ठे बत्तीस, अट्ठारह गायब हो गया, तो सेवेंटी टू में से एटीन माइनस करेंगे, बारह में से आठ गया चार बचेगा, ये बचेगा छः में से एक गया पाँच, फिफ्टी फोर। तो इस तरह का जो है आपका ये नंबर लिस्टेड हुआ। अब यहाँ पर चेक करना कि ये जो नंबर लिस्टेड हुआ है ये आपका arithmetic progression है या नहीं है, क्या चेक करेंगे, this is our first term, this is our second term, ये आपका थर्ड टर्म हो गया, ये आपका फोर्थ टर्म हो गया, ठीक है। तो डी क्या होता है आपका ए टू माइनस में ए वन चेक करेंगे तो आ गया 96 माइनस में 128 कितना आ गया, आठ में से छः गया तो आपका छः आएगा, बारह में से नौ गया तो मेरे ख्याल तीन आएगा, माइनस का थर्टी सिक्स जो है आपका निकल के आएगा, सही है ये, आठ में छः गया, ठीक है, हाँ माइनस थर्टी आ गया। अब आपने क्या करना है, ए थ्री माइनस में ए टू निकालना है, तो हो गया सेवेंटी टू माइनस में नाइन्टी सिक्स, आप छः में से दो गया चार आया और यहाँ ट्वेंटी फोर। आप देख सकते हो साफ साफ कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है, इसका this is not an AP, this is not an arithmetic progression, ये arithmetic progression नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है। आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, थर्ड ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, ये चेक करना है। The cost of digging, digging मतलब खुदाई करना, a well after every metre of digging when it cost rupees one fifty for the first metre. अगर एक मीटर के लिए एक सौ पचास रुपये, दूसरे मीटर के लिए फिर पचास रुपये और जुड़ जाएगा, तीसरे के लिए फिर पचास रुपये और जुड़ जाएगा, ऐसे करते हमारे पास चलता जाएगा। तो क्या करते हैं, आपका फर्स्ट मीटर डिगिंग के लिए कितना है हमारे पास, वो आपका दे रखा एक सौ डेढ़ सौ रुपये है ना, एक सौ पचास। सेकंड मीटर कितना हो गया, पचास और ऐड कर दो उसमें, वन फिफ्टी प्लस में फिफ्टी, तो आप देख सकते हो कितना आ गया, टू हंड्रेड निकल के आ गया, है ना। ऐसे ही अगर थर्ड मीटर खुदाई होती तो कितना आएगा, टू हंड्रेड फिर फिफ्टी और ऐड कर दो तो आपका टू फिफ्टी निकल के आ जाएगा, और एंड सो ऑन चलता रहेगा। मतलब one fifty comma two hundred comma two fifty comma dot dot dot. अब इसका आंसर, ये आपका arithmetic progression है या नहीं है, इसको बताने की मुझे बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप सब मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर देना। अब चलते हैं फोर्थ ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। लास्ट क्वेश्चन, ये एपी है ही नहीं, हमको बताना है। The amount of money in the account every year when ten thousand is deposited at compound interest at आठ परसेंट पर एनम। ओके, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास कि हमने दस हजार रुपए जो है बैंक में जमा करे और बैंक हमें जो है आठ परसेंट का इंटरेस्ट दे रही है, और कैसा इंटरेस्ट है, कंपाउंड इंटरेस्ट। दो तरह के इंटरेस्ट होते हैं, एक होता है आपका सिंपल इंटरेस्ट, एक होता है कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट में ब्याज का ब्याज भी लगता है और सिंपल इंटरेस्ट में जो आपका अमाउंट है केवल उसी पे ब्याज मिलता जाता, मतलब हर ईयर आपका सेम रहता है। मतलब दस हज़ार का अगर आपको जो है पाँच सौ रुपये ब्याज मिला तो अगली बारी पाँच सौ मिलेगा, अगली बारी पाँच सौ मिलेगा। तो आपका जो सिंपल इंटरेस्ट में जो हमारे पास अमाउंट होता है वो arithmetic progression बनाता है। क्यों? क्योंकि फिक्स्ड अमाउंट हर साल बढ़ता जाता है, लेकिन कंपाउंड इंटरेस्ट वाला नहीं बनाता है ना। ये आपको पता चल गया होगा, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं बनाता, लेकिन कैसे करें, दिखाएं कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आपको पता है कि कंपाउंड इंटरेस्ट में जो अमाउंट का फॉर्मूला आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में, नाइन्थ में नहीं एट्थ में पढ़ा होगा, वो क्या होता है, प्रिंसिपल, ठीक है, और वन प्लस में आर अपॉन पे हंड्रेड की पावर टी आती है, वेयर टी क्या है टाइम इंटरवल, आर क्या है रेट ऑफ इंटरेस्ट, और पी क्या है हमारा प्रिंसिपल, जितना अमाउंट हमने दिया है बैंक को। तो फर्स्ट ईयर में कितना आएगा हमारे पास, तो आपका आएगा टेन थाउजेंड, देखो ध्यान से टेन थाउजेंड, ठीक है, और वन प्लस में रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ है, अपॉन पे हंड्रेड और की पावर टी फर्स्ट ईयर के लिए। सेकंड के लिए क्या बनेगा, ये बनेगा टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड वन प्लस में एट अपॉन पे हंड्रेड की power two by time second year के लिए टी टू हो जाएगा, थर्ड ईयर के लिए टी थ्री हो जाएगा, थर्ड ईयर क्या हो जाएगा, टेन थाउजेंड और वन प्लस में एट अपॉन पे हंड्रेड की पावर थ्री हो जाएगा। तो एक बार ध्यान, ये डॉट एस चलता रहेगा तो साफ साफ पता चल रहा है जब कभी पावर में डील होता है वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, ये कभी भी एपी नहीं हो सकता। क्यों? वन फोर नाइन, ये डिफरेंस सेम है क्या? नहीं है। जब कभी भी आपकी पावर ऐसे इंक्रीज होती है ना तो ये ध्यान रखना कभी भी ये एपी नहीं होता। हमने पीछे एग्जांपल लिया था, ये एग्जांपल लिया था, तो आपका क्या है, this is not an, this is not an AP. अगर आपको पूरा चेक करना है तो इसको सॉल्व कर लेना है ना, पूरा सॉल्व करना कैसे आएगा, ये चार अपॉन पे पच्चीस, एलसीएम लेके सॉल्व करके पूरी कैलकुलेशन निकाल के जो भी आंसर आएगा, फिर कॉमा जो भी आंसर आएगा, फिर कॉमा जो भी आंसर आएगा, कॉमन डिफरेंस निकाल के आप देख लेना, आपका आंसर निकल के आ जाएगा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। एक बात दिमाग में रखना, कंपाउंड इंटरेस्ट जब भी लगता है तो वो कभी भी arithmetic progression नहीं होता, क्योंकि वहां पर ब्याज का भी ब्याज लग रहा होता। हम्म, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन टू, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। Write four terms of the AP when the first term A and the common difference are given. आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था, अगर आपको एपी दे रखा है तो आप ए और डी निकाल सकते हो, और अगर आपको ए और डी दे रखा है तो आप एपी निकाल सकते हो। तो ए और डी पता हम एपी निकालेंगे। हमने अभी देख सीखा एपी का मतलब क्या होता है, जनरल फॉर्म में ए होता है, फिर आपका ए प्लस डी होता है, फिर आपका ए प्लस टू डी होता है, और ऐसे चलता रहता है। तीन टर्म बहुत है, ठीक है। तो ये करना है। तो हमारे पास ए कितना हो गया, टेन आ गया। दूसरा ए प्लस डी कितना आ गया, टेन प्लस में डी भी टेन दे रखा आपका ट्वेंटी निकल के आ गया। और ऐसी ए प्लस में टू डी कितना हो जाएगा, तो टेन प्लस में टू मल्टीप्लाई बाय टेन आपका हो जाएगा टेन प्लस में ट्वेंटी, जो कि आपका थर्टी निकल के आएगा। तो कैसा बना हमारे पास एपी, हमारे पास एपी की कहानी कैसे बढ़ी, टेन कॉमा ट्वेंटी कॉमा थर्टी चलता रहेगा, टेन गिन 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 गिन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या करते हैं, है ना, तो फिर वही करना, ए कितना हो गया, माइनस का टू दे रखा है, ठीक है। और आपका दूसरा होता है ए प्लस में डी कितना हो गया, माइनस का टू प्लस में जीरो, जो कि आपका माइनस का टू ही निकल के आ गया। ऐसे आपका ए प्लस में टू डी इक्वल हो गया माइनस का टू प्लस में टू मल्टीप्लाई बाय अगेन जीरो, तो माइनस का टू, है ना। ऐसी एक और कर लो, हो गया, चलता रहेगा। तो आपका जो ए पी कैसे बनेगा, ए पी आपका ना माइनस का टू कॉमा माइनस का टू कॉमा माइनस का टू। एक चीज ध्यान रखना, जो कॉमन डिफरेंस डी होता है वो आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, वो आपका नेगेटिव भी हो सकता है, और वो आपका जीरो भी हो सकता है। यहां से ये पता चल गया। तो कॉमन डिफरेंस में भी जीरो, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ऐसे केस में जो है माइन सेम नंबर रिपीट होता जाता है, तो वहां पर कॉमन डिफरेंस क्या होगा, जीरो है। क्यों? क्योंकि यहां पर ना ये एपी की डेफिनेशन को फुलफिल कर रहा है। हमने कहा दो के बीच में फिक्स, फिक्स गैप होना चाहिए, और गैप सेम है, जीरो जीरो आता जा रहा है, तो ये भी एपी की डेफिनेशन को फुलफिल कर रहा है। इसका मतलब डी में D can be zero. Next third year आपके स्क्रीन के ऊपर, थर्ड एंड फोर्थ कितने एंड फिफ्थ भी ऑल्सो। चलो ठीक है, तो सेम हमारे पास ए कितना है, फोर आ गया। फिर हमारे पास ए प्लस में डी कितना आ गया बताइए, फोर प्लस में माइनस का थ्री प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस थ्री कितना आ गया, वन निकल के आ जाएगा। ऐसी ए प्लस में टू डी और निकाल लेते हैं, तो ए प्लस में टू मल्टीप्लाई डी हो गया, ये हो गया।
और फोर माइनस का सिक्स आपका माइनस का मेरे ख्याल से माइनस का कितना टू निकल के आ जाएगा। तो हमारी जो एपी बनेगी कैसे बनेगी, फोर कॉमा वन कॉमा माइनस का टू, इस तरह की जो है हमारी एपी आगे चलेंगी, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। देखो मैथमेटिक्स बहुत आसान होता है, कब, जब आप उसको ना हड़बड़ी में ना करके बिल्कुल आराम से पूरा दिन लो एक चैप्टर के लिए, आराम से पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट देखो, पूरी कहानी समझो, मेन मुद्दा क्यों कर रहे हैं उसको समझो, तो ना अपने आप अच्छा लगने लगेगा, है ना। अब पता ही नहीं कैसे करना है, है ना। गाने भी ऐसे सुन रहे हैं आजकल, हम किस गली जा रहे हैं अपना कोई ठिकाना नहीं। अब हम किस गली जा रहे हैं ये नहीं पता, हमारा ठिकाना क्या ये नहीं पता। जब गाने ऐसे सुनेंगे तो ये हो ना किसी भी गली चले जाओगे, तो किसी भी गली नहीं जाना, GYAANI KEEDA की गली आना है, ठीक है। कहाँ पर आना है, GYAANI KEEDA के गली में आना है और सारे चैप्टर को खत्म करना है। टर्म टू बिल्कुल बर्बाद नहीं, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आने वाला है अगर आपने हर एक वीडियो को ईमानदारी से, शिद्दत से, है ना, केवल शिद्दत से प्रेम ही नहीं होता, शिद्दत से चीज़ें भी काम भी होती है, वो कर ले तो अपने पास हो जाएगा, ठीक है। और वैसे भी घूम लो तुम इधर उधर, ऐसा क्वालिटी कंटेंट मिलने वाला नहीं है किधर। जब सताए मैथ और साइंस का खास करके स्ट्रेस खूब सारा, तो GYAANI KEEDA ही तो है एकमात्र सहारा। यहाँ वहाँ क्यों जा रहे हो, किसी और गली नहीं, हमारे गली आना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ये करते हैं। तो आपका ए कितना हो गया, आपका माइनस का वन हो गया। ए प्लस में डी निकाल लेते हैं, तो माइनस का वन प्लस में वन अपॉन टू, जो कि आपका आ जाएगा, नीचे वन लगा देंगे, माइनस का टू प्लस में वन अपॉन पे टू, जो कि आपका आ गया माइनस वन अपॉन पे टू निकल के आ गया। ऐसी एक और कर लेते हैं, ए प्लस में टू डी कर लेते हैं, माइनस का वन प्लस में टू डी कितना हो गया, वन अपॉन पे टू, और फिर है ये क्या हो रहा है, A plus two D, D कितना वन अपॉन, ये गलत कर दिया मैंने, A plus D minus one plus, तो माइनस का टू प्लस वन माइनस का वन अपॉन टू, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ गया, इससे खत्म हो गया आपका, है ना। तो माइनस का वन प्लस वन कितना कट के आपका जीरो निकल के आ गया। तो कैसे एपी बनेगी, आपकी एपी बनेगी माइनस का वन कॉमा माइनस का one upon two comma zero dot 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 dot, ऐसे आपका एपी बनेगा। अब लास्ट क्वेश्चन इस वाले का, ए आपका माइनस वन पॉइंट टू फाइव है और डी है जीरो पॉइंट टू फाइव, कैसे करेंगे? तो अगेन वही ए कितना हो गया अपने माइनस वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है। आपका दूसरा क्या होता है, ए प्लस में डी होता है, ए कितना माइनस का वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव प्लस में डी कितना हो गया माइनस जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, आराम आराम से करना है, बराबर में minus one point twenty five minus में zero point twenty five minus minus होता प्लस, कैसे प्लस करना नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पर कर लेना, वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव को जीरो पॉइंट टू फाइव से ऐड करेंगे, पाँच पाँच शून्य दो दो चार और एक पाँच, वन पॉइंट टू फाइव आंसर माइनस में है, माइनस का आपका वन पॉइंट फाइव निकल के आ जाएगा, ठीक है। ऐसी ए प्लस में टू डी कर लेते हैं तो minus one point twenty five plus में Two multiply D zero point twenty five हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव को टू से करेंगे जीरो पॉइंट फाइव आता है, minus one point twenty five minus में जीरो पॉइंट फाइव जो कि मेरे ख्याल से आ जाएगा माइनस का वन पॉइंट सेवेंटी फाइव आपका निकल के आने वाला है। तो आपकी जो एपी की कहानी कैसे आगे बढ़ेगी, वो बढ़ेगी माइनस का one point twenty five comma minus का वन पॉइंट फाइव कॉमा माइनस का वन पॉइंट सेवेंटी फाइव और इस तरीके से जो हमारा एपी आगे बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आपको ए पता है और आपको डी पता है तो आप बड़े आराम से यहाँ पर एपी निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन टू ये आपके स्क्रीन के ऊपर थर्ड, ठीक है। धीरे धीरे आगे स्पीड भी बढ़ाएंगे क्योंकि हमें पूरा चैप्टर खत्म करना वन शॉट में, तो अभी आराम से इसलिए ताकि एक माहौल सेट हो जाए, स्टेज सेट हो जाए। किसी भी चीज़ की अगर बुनियाद स्ट्रांग हो तो उसके ऊपर कितनी भी बड़ी मंजिल खड़ी कर दो वो उसको झेल लेती है। लेकिन अगर हमारे पास बेस स्ट्रांग ना हो ना, बेस स्ट्रांग ना हो तो छोटी सी अगर फर्स्ट फ्लोर भी बनाओगे ना तो तुरंत टूट जाएगा। इसलिए हर चैप्टर में जब भी इंट्रोडक्शन देखा करो, बिल्कुल इंट्रोडक्शन उसका बेस है, है ना, बेस को मजबूत कर लो, फिर कितनी मर्जी बिल्डिंग खरीद कर लो, कितने मर्जी क्वेश्चन कर लो, सबको झेल जाओगे। लेकिन अगर बेस स्ट्रांग होगा तो, हमारा बेस स्ट्रांग नहीं होता और सीधा आते हैं एक्सरसाइज के ऊपर एपी के, एपी पता है हमें, एपी पता है, ए और डी होता है ना, वही एपी होता है ना, ये एपी आना तो ऑटोमेटिक है, तो ऐसा नहीं होता। तो पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट ध्यान से देखना होता है। चलिए question third, for the following APs write down the first term and the common difference. तो हमें सिर्फ फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस आना है। तो ए कितना हो गया आपका, थ्री आ गया, कॉमन डिफरेंस कितना हो गया, माइनस कर दो, वन माइनस थ्री आपका माइनस का टू निकल के आ जाएगा। बहुत जल्दी करेंगे, ठीक है। ए आपका माइनस का फाइव आ गया, डी आपका आ गया माइनस का वन माइनस माइनस का फाइव, जो कि हो गया माइनस वन प्लस में फाइव आपका फोर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये डी निकल के आ गया। नेक्स्ट चलते हैं अपने पास, यहाँ पर चेक करना है, ठीक है। ए कितना हो गया अपने पास, वन अपॉन थ्री निकल के आ गया। डी कितना हो गया, अल्ली ओड़ में से पल्ली ओड़ को माइनस करना है, denominator same, five minus one upon पे फोर आपका हो गया, सॉरी थ्री, तो फोर अपॉन में थ्री जो है आपका निकल के आ जाएगा। सिंपल है। यहाँ पर ए कितना है, जीरो पॉइंट सिक्स है, डी निकालना है one point seven minus zero point six, जो कि आपका कितना आ गया, वन पॉइंट वन आपका कॉमन डिफरेंस निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट फिफ्थ ईयर आपके, सॉरी क्वेश्चन फोर शुरू हो गया, कह रहा है which of the following are AP, इनमें से कौन सा आपका एपी है। If they form an AP, अगर एपी फॉर्म हो रहा है, find the common difference and write down three more terms, और तीन और मोर टर्म्स लिखने हैं। ओके ठीक है, देखिए ध्यान से। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये एपी है नहीं, आपको बताना है। तो ये आपका फर्स्ट टर्म है, ये आपका सेकंड टर्म है, ये आपका थर्ड टर्म है, ये आपका फोर्थ टर्म है। तो ए टू माइनस में ए वन, तो फोर माइनस में टू आपका टू निकल के आ गया, ठीक है। ऐसी ए थ्री माइनस में ए टू चेक करना है, तो आगे एट माइनस में फोर आपका फोर निकल के आ गया। तो आप देख सकते हो कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है, this is not an AP, AP नहीं है ये वाला काम। तो ए टू माइनस में ए वन कितना हो गया, फाइव अपॉन टू माइनस में टू, नीचे वन लगा देंगे, तो फाइव माइनस टू टू जब फोर अपॉन पे टू, जो कि आपका वन अपॉन टू निकल के आ गया, ठीक है। ओके, ऐसी ए थ्री माइनस में ए टू निकालते हैं तो हो गया अपने पास थ्री माइनस में फाइव अपॉन पे टू, नीचे वन लगाएंगे, ठीक है, जो कि सिक्स माइनस में फाइव अपॉन टू, जो कि आपका अगेन वन अपॉन टू निकल के आ जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कॉमन डिफरेंस जो आपका सेम निकल के आ रहा है, लास्ट वाला भी चेक कर लो, ठीक है। तो सेवन अपॉन पे टू माइनस में थ्री, नीचे वन लगा देंगे, तो सेवन माइनस सिक्स अपॉन पे टू, जो कि आपका अगेन वन अपॉन टू निकल के आ जाएगा। तो देख सकते कॉमन डिफरेंस जो यहाँ पर क्या है, सेम सेम निकल के आ गया। अब अगला टर्म, तीन टर्म और बताने हैं, तो पैटर्न चेक कर लो। टू आया फाइव पॉइंट टू, थ्री आया सेवन अपॉन टू, थ्री का कितना आएगा, फोर निकल के आएगा, कॉमन नाइन अपॉन पे टू, फिर आएगा फाइव निकल के। ऐसे हमारे पास तीन और टर्म हम लोगों ने यहाँ पर बता दिए पैटर्न को जस्ट फॉलो करके। नेक्स्ट चलते हैं थ्री, ये आपके स्क्रीन के ऊपर, ये आपका एपी है या नहीं आपको बताना है, तो चेक करते हैं। ए टू माइनस में ए वन निकालेंगे तो माइनस का थ्री पॉइंट टू माइनस में माइनस का वन पॉइंट टू हो जाएगा, जो कि आएगा माइनस का थ्री पॉइंट टू प्लस में वन पॉइंट टू, ठीक है, माइनस प्लस माइनस दो में से दो गया शून्य आएगा, पॉइंट में तीन, माइनस का दो आपका निकल के आएगा, माइनस का टू जो है आपका कॉमन डिफरेंस निकल के आएगा, ठीक है। ऐसी है ना, ए थ्री माइनस में ए टू कितना आ गया, माइनस फाइव पॉइंट टू और माइनस में माइनस थ्री पॉइंट टू, जो कि आएगा माइनस फाइव पॉइंट टू प्लस में थ्री पॉइंट टू, अगेन आपका माइनस का टू निकल के आएगा। आप देख सकते हो माइनस टू फिर माइनस टू फिर माइनस टू ही आगे चलता जा रहा है, तो ये आपका क्या है, आपका arithmetic progression होगा, ये एपी है। अब तीन नंबर और निकाल लें तो कितना आएगा बताओ, और नंबर चला ना, माइनस का नाइन पॉइंट टू कॉमा माइनस का इलेवन पॉइंट टू कॉमा माइनस का थर्टीन पॉइंट टू, अपनी मर्जी से हमने जो है अनसंड पेल दिया, नॉट अनसंड ये सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास क्या कह रहा है, फोर्थ, ये एपी है कि नहीं चेक कर लेते हैं। माइनस का सिक्स माइनस माइनस का टेन, जो कि आपका आ गया माइनस सिक्स प्लस में टेन आपका फोर निकल के आ जाएगा, ठीक है। ऐसी माइनस टू माइनस में माइनस का सिक्स माइनस में टू प्लस में सिक्स, जो कि आपका अगेन फोर निकल के आ गया, और माइनस टू और फिर टू माइनस में माइनस का टू आपका फिर से जो है फोर निकल के ही आ जाएगा। मतलब कि आपका चार चार जो है ऐड होता जा रहा है, तो टू प्लस फोर सिक्स, चार दस, फिर चार चौदह, ये आपका बाकी के तीन टर्म निकल के आएंगे, जो कि बहुत आसान है, आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग फिफ्थ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। ओके चलिए, तो क्या हमारे पास फिफ्थ कह रहा है, ये थ्री ये ये है, ए पी है कि नहीं, तो एट ये आपका फर्स्ट टर्म, ये आपका सेकंड टर्म, ये आपका थर्ड टर्म होता है, ये आपका फोर्थ टर्म निकल के आता है। चेक करते हैं, तो पहले ए टू माइनस में ए वन निकालेंगे तो आएगा थ्री प्लस में रूट टू माइनस में थ्री, जो कि इससे खत्म हो गया, आपका रूट टू निकल के आ जाएगा, ठीक है। ऐसी ए थ्री माइनस में ए टू कर लें तो आ गया थ्री प्लस में टू रूट में टू माइनस में थ्री प्लस में रूट में टू निकल के आ गया, जो कि अपने पास जाएगा थ्री प्लस में टू रूट में टू माइनस में थ्री माइनस में रूट टू, इससे खत्म हो गया। टू रूट टू में से रूट टू गया तो केवल रूट टू बचेगा, तो आप देख सकते हो कॉमन डिफरेंस जो है सेम निकल के आ रहा है। लास्ट वाला भी चेक कर लेते हैं, A four minus A three, जो कि हो जाएगा थ्री प्लस में थ्री रूट में टू माइनस में थ्री प्लस में टू रूट में टू, ठीक है, ध्यान से करना है इस क्वेश्चन को। थ्री प्लस में थ्री रूट टू माइनस में थ्री माइनस में टू रूट टू, बोलो टू रूट टू two root two, ठीक है, इसका खत्म। अब थ्री रूट टू में से टू रूट टू गया तो रूट टू बचेगा, तो हम देख सकते हैं कॉमन डिफरेंस जो है बिल्कुल सेम सेम निकल के आ रहा है। तो three plus root three root two, three plus two root two, three plus three root two, तो three plus four root two, three plus five root two, three plus six root two. तो बाकी के तीन टर्म आप खुद से निकाल लेना, बहुत आसान है। ये चेक करते हैं आपका एपी है कि नहीं, first term, second term, third term, fourth term. तो आपका ए टू माइनस में ए वन करते हैं पहले, तो ज़ीरो पॉइंट टू टू माइनस में ज़ीरो पॉइंट टू, तो आएगा कितना, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। बोलो बात समझ में आई? बिल्कुल आ गई होगी, ठीक है। ऐसी ए थ्री माइनस में ए टू निकालिए, तो zero point two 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 minus में ज़ीरो पॉइंट टू टू, तो आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। तो आप देख सकते हो यहाँ पर धोखा खा गया। ये क्या अपने पास, ये आपका एपी नहीं है, कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है, तो आपका एपी नहीं माना जाएगा। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट सेवन्थ, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान सुनेंगे। तो ये आपका एपी है कि नहीं, निकालते हैं A one, A two, A three और ए फोर। तो पहले निकालिए ए टू माइनस में ए वन, माइनस का फोर माइनस जीरो, माइनस का फोर ही निकल के आ गया, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या आएगा, ए थ्री माइनस में ए टू, कितना आएगा, माइनस का एट माइनस में माइनस फोर, ये दो माइनस ध्यान रखना, संभाल के करना है, यहाँ पर गड़बड़ी बहुत होती है। तो माइनस एट प्लस में फोर आपका अगेन माइनस का फोर निकल के आ गया। तो जो है यहाँ पर ये ए पी आप देख सकते हो, चार आठ बारह माइनस का सोलह माइनस का बीस माइनस का चौबीस, बाकी के तीन टर्म आपके निकल के आ जाएंगे। यहाँ पर देखो, यहाँ पर सेम सेम नंबर रिपीट हो रहे हैं, तो आपको पता ही क्या है, ये एपी होता है। यहाँ पर कॉमन डिफरेंस क्या आएगा, जीरो आएगा। बाकी के तीन term minus one upon two, minus one upon two, minus one upon two, ये करने की नीड नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास नाइन्थ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, एक तीन नौ सत्ताईस, ये एपी है या नहीं है, तो हम देख सकते हैं वन प्लस टू थ्री होता है, यहाँ टू का गैप है, यहाँ पर जो है गैप कितना का, यहाँ टू का गैप था और यहाँ पर आपका सिक्स का गैप है, तो ये एपी नहीं है। ये चेक करो, ए फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, ये आपका फोर्थ टर्म है, ठीक है। तो ए टू माइनस में ए वन, तो हो गया टू ए माइनस में ए आपका ए निकल के आ गया। ए थ्री माइनस में ए टू जो आके आपका हो गया थ्री ए माइनस में टू ए आपका फिर से ए निकल के आ गया, तो ये ए पी है। अब बाकी के तीन term five A comma six A comma seven A चलता रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास इलेवंथ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, A A square A cube A four. मैंने कहा था जहां कहीं भी पावर बढ़ती है तो वहां पर Arithmetic Progression नहीं होता। ये क्या होता है, ये आपका ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन होता है। जो एग्जाम्पल था ना, हर बैक्टीरिया अपने आप को एक घंटे में डबल कर रहा है, वो आपका ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है। जैसे Arithmetic Progression होता है वैसे ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन होता है, वैसे हार्मोनिक प्रोग्रेशन होता है। तो ये जो ज्योमेट्रिक है और एचपी जो है, जीपी एचपी, ये आप क्लास इलेवंथ में पढ़ोगे। इलेवंथ में एचपी नहीं है, इलेवंथ में केवल आपका जीपी एनसीईआरटी में, एचपी आप और हायर में पढ़ोगे, ठीक है। तो इसलिए जो है ये जीपी होता है पावर वाला, ठीक है।
तो ये एपी जो है हमारे पास नहीं है। अब ये चेक करना है रूट दो, रूट आठ, रूट अठारह, रूट बत्तीस। काफ़ी बच्चे देखते बोलेंगे सर ये एपी नहीं है, लेकिन ये एपी है। कैसे? इसलिए जल्दी में नहीं बोलना, आराम आराम से करना, जल्दबाजी नहीं करनी, जल्दी करना पर जल्दबाजी नहीं करना। ये फर्स्ट टर्म हो गया, ये सेकंड टर्म हो गया, ये थर्ड टर्म हो गया, ये फोर्थ टर्म हो गया। आप निकालिए ए टू माइनस में ए वन, तो ए टू कितना है रूट में एट, माइनस में ए वन कितना है रूट में टू निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब रूट एट का मतलब कितना होता है, रूट एट का मतलब दो दूनी चार दूनी आठ, ठीक है, और माइनस में रूट टू हो गया, तो ये आपका हो जाएगा टू रूट टू माइनस में रूट टू। अब टू रूट टू में से रूट टू गया तो आपका रूट टू निकल के आएगा, ठीक है, बात समझ में आ गई, बिल्कुल आ गई। दूसरा ए थ्री माइनस में ए टू की बात करें तो रूट में एटीन माइनस में रूट में एट। अब रूट एटीन का क्या मतलब होता है, इसको लिख सकते हैं तीन तिया नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, माइनस रूट एट को अभी देखा था हमने, कितना लिख सकते हैं टू रूट टू लिख सकते हैं, तो टू रूट टू हो गया। अब ये पेयर बन गया थ्री बाहर, तो थ्री रूट टू माइनस में टू रूट टू। अब थ्री रूट टू में से टू रूट टू गया तो आपको कितना आएगा रूट टू निकल के आ जाएगा। बोलो बात समझ आई, बिल्कुल समझ में आ रही होगी। ऐसे लास्ट और चेक करते हैं, ए फोर माइनस में A two, sorry A three, A four कितना मेरे पास वो है रूट में थर्टी टू माइनस में रूट में एटीन। रूट थर्टी टू का मतलब होता है चार चौक सोलह दूनी बत्तीस, और रूट एटीन का मतलब थ्री रूट टू अभी भी ऊपर किया था, तो थ्री रूट टू हो गया, तो हो गया ये बाहर फोर रूट टू माइनस में रूट थ्री रूट टू, जो कि आपका आ गया कितना रूट टू। तो हम देख सकते हैं कॉमन डिफरेंस जो है सेम सेम है, दो आठ अठारह बत्तीस, ऐसी जो है बाकी आप जो है यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। अगला कितना आएगा, अगला मेरे ख्याल से आएगा अठारह दूनी, ठीक है, कितना आया हमारे पास, ये आया रूट टू है, ये रूट देखो देखो ऐसे लिखना है पर, ये आपका रूट टू है, ठीक है, ये आपका थ्री रूट टू है, ये आपका कितना है फोर रूट टू, नहीं टू, ये टू रूट टू है, ये थ्री रूट टू है और ये फोर रूट टू है, तो अगला कितना आएगा फाइव रूट टू आएगा, मतलब पचास रूट पचास, फिर आएगा सिक्स रूट टू, फिर आएगा सेवन रूट टू। ये आपके अगले टर्म्स होने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास थर्टीन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर कितने हैं भाई, ये root three, root six, root nine, root twelve, check करते हैं। अब देखो रूट से बाहर आते ही नहीं है ये, रूट सिक्स चेक करते हैं, ये फर्स्ट टर्म हो गया, ये सेकंड टर्म हो गया, ये थर्ड टर्म, ये फोर्थ टर्म, ठीक है। तो ए टू माइनस में ए वन की बात करें तो रूट में सिक्स माइनस में रूट में थ्री की बात करते हैं, root six minus root three कुछ होता नहीं, यही रहेगा, root six minus root three निकल गया, कोई ये निकलेगा ही नहीं बाहर। अब बात करते हैं ए थ्री माइनस में ए टू की, ठीक है, तो रूट में नाइन माइनस में रूट में सिक्स की बात करें, रूट नाइन मतलब थ्री होता है, तो थ्री माइनस में रूट की सिक्स की बात करें, अब ये क्या होता है, ये कुछ होता ही नहीं है, ये देखो अलग अलग है, है ना, तो ये ए पी नहीं है। यहाँ पर क्या हो गया अपने पास, यहाँ पर क्या है, वन का स्क्वायर कितना होता है, वन का स्क्वायर वन होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, फाइव का तो ट्वेंटी फाइव, सेवन का तो फोर्टी नाइन निकल के आता है। चेक करना एपी है कि नहीं, आप खुद देखो, प्लस में फाइव, सॉरी प्लस में एट हो गया और फिर प्लस में कुछ और ही चला गया ये, है ना, तो ये भी आपका एपी नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं अपने पास, ये आपके स्क्रीन के ऊपर, ये सेवेंटी थ्री का स्क्वायर नहीं सेवेंटी थ्री है, सॉरी, ये चेक करना है कि नहीं। वन का स्क्वायर होता है वन, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और ये हो गया सेवेंटी थ्री, ये चल रहा है, ठीक है। ये आपका फर्स्ट टर्म, ये आपका सेकंड टर्म, ये आपका थर्ड टर्म, ये आपका फोर्थ टर्म निकल के आ गया। A two minus A one, twenty five में से वन गया कितना आएगा बोलो, 24 निकल के आएगा इस तरीके से। ऐसी ए थ्री माइनस में ए टू मतलब 49 में से 25 गया तो आपका 24 ही निकल के आएगा। ऐसी ए फोर माइनस में ए थ्री मतलब 73 माइनस में 49, अगेन आप देखोगे 24 निकल के आएगा। तो ये क्या आपका, आपका ए पी निकल के आ रहा है। तो 73 में प्लस 24 कर देंगे कितना आएगा, अगले चार निकालने ना, तो 73 में 24 ऐड कर दोगे तो सात नाइन्टी सेवन निकल के आएगा अगला, ठीक है। फिर 24 और ऐड कर दो तो आपका आ गया 121 आ गया, तो है ना। फिर 24 और ऐड कर दो तो आपका आ गया 135। तो इस तरह की जो है आपकी एपी चलती रहेगी कहानी, क्लियर है। तो यहाँ पर जाके हम लोगों का 5.1 जो एक्सरसाइज है वो बड़े आराम से खत्म हो गया। I hope आप सभी को 5.1 में कोई दिक्कत नहीं आई होगी। 5.1 कैसा रहा मुझे कमेंट बॉक्स जरूर बताना। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट एक्सरसाइज 5.2, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। तो एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर 1 ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। Find the fill in the blanks in following table given that A is the first term, D is the common difference, A N and the nth term A P. तो ये टेबल दे रखी है आपको, यहाँ पर आपके पांच क्वेश्चन है। मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, अभी हमने ड्राइव किया था, कौन सा फॉर्मूला, ए एन होता हमारे पास ए प्लस में N minus one multiply by D. देखो मैथ का मतलब क्या होता है, आपके पास यहाँ पर चार चीज़ें हैं, ए है, एन है, डी है और ए एन है। अगर आपको ए एन और डी पता होगा तो आपसे ए एन निकलवाएगा, अगर आपको ए एन ए और एन दे रखा तो आपसे डी निकलवाएगा, अगर आपको ए एन और डी दे रखा तो आपसे ए निकलवाएगा। तो यही मैथ होती है, कोई भी अगर चार चीज़ें तीन देगा चौथी आपसे निकलवा लेगा, इसी को हम लोग मैथमेटिक्स बोलते हैं पूरे टर्म पर, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है अगर आपका ए सेवन, यहाँ लिखेंगे, अगर आपका ए सेवन दे रखा है, ठीक है, और डी आपका थ्री दे रखा है और एन अगर आपका एट है, तो कह रहा है ए एन कितना निकल के आएगा हमको बताना है। तो फॉर्मूला पुट करेंगे, ए एन कितना होता है हमारे पास, ए प्लस में N minus one multiply by D निकल के आता है। ए एन हमें निकालना है, ए कितना हो गया आपका, आपका हो जाएगा कितना सेवन प्लस में एट माइनस वन, डी कितना हो गया थ्री निकल के आ गया, है ना। तो जाएगा सेवन वन जा सेवन प्लस में सात या इक्कीस हो गया आपका, ट्वेंटी एट जो है आपका ए एन निकल के आएगा। तो ए एन इक्वल टू कितना हो गया हमारा ट्वेंटी एट निकल के आ गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछो, सेकंड वाला ये हो गया आपका ए दे रखा है, यहाँ पर आप दूसरे पेन से करता है कि सुंदर लगे, है ना। ए आपको दे रखा माइनस का एटीन, ठीक है, डी आपको नहीं पता और एन आपको दे रखा है इतना टेन और हमें ए एन दे रखा है जीरो। अगेन इसी वाले फॉर्मूले पुट करेंगे, ए एन बराबर में क्या होता है, ए प्लस में N minus one multiply by D होता है। अब आपका ए एन कितना है जीरो दे रखा है, ए कितना है माइनस का एटीन प्लस में एन कितना है टेन माइनस वन, डी कितना हो गया, डी आपका नहीं पता, डी को डी रहने देंगे, ये इधर आ गया। तो प्लस का एटीन इक्वल टू आपका नाइन डी हो जाएगा और D we can say that eighteen upon पे नाइन, तो नाइन टू जा एटीन, डी आपका टू निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर डी कितना हो गया टू निकल के आ गया और यहाँ पर ए एन कितना ट्वेंटी एट निकल के आपका आया था। क्लियर यहाँ तक।
तो सेकंड भी हो गया। अब कर थर्ड वाला, तो ये नोट कर लो, मैं इसे मिटा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि जगह नहीं बचेगी फिर यहाँ पर। तो हम लोग जो यहाँ पर थर्ड वाला फटाफट से निपटा लेते हैं, ठीक है। तो मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, है ना, तो ये ऐसे हटा देते हैं, है ना, यहाँ पर कर लेते हैं, ये हटाओ, और फॉर्मूला तो हम लोग को पता ही है, ठीक है, फॉर्मूला काम आएगा ही। इसको और हटाते हैं और इसको और हटा देते हैं, ठीक है। अगर तुम लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो गलत बात है, ये ध्यान रखना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, है ना। हमें जल्दी से दो लाख फैमिली करनी है, दो लाख हो ही नहीं रही, दो लाख जल्दी करो फटाफट से, ठीक है। ए एन हो गया ए प्लस में N minus one into D, ठीक है। अब क्या क्या दे रखा है, ए हम लोग को नहीं पता, डी आपका माइनस का थ्री हो गया और एन आपका एटीन है और ए एन आपका माइनस का फाइव है। पुट करो माइनस का फाइव इक्वल टू ए हमें नहीं पता, प्लस में एन माइनस वन, तो एटीन माइनस वन डी कितना हो गया आपका, डी माइनस का थ्री दे रखा है, ठीक है। अब हो जाएगा अपने पास माइनस का five equal to A plus में अट्ठारह में से एक गया सेवनटीन आएगा, सेवनटीन मल्टीप्लाई माइनस का थ्री, तो सेवनटीन माइनस में कितना सत्रह या इक्यावन निकल के आएगा। अब इधर आएगा माइनस का फाइव प्लस में fifty one is equal to A हो गया, और फिफ्टी फाइव वन में से फाइव गया तो मेरे ख्याल से फोर्टी आपका सिक्स निकल के आएगा, तो A equal to forty six आ गया, ठीक है, A equal to forty six आपका निकल के आ जाएगा। मेरे ख्याल से ये भी आपका हो गया, हमारे पास थर्ड भी हो, थर्ड हो गया, ठीक है। अब फोर्थ की बात करते हैं, फोर्थ वाले की बात करते हैं, क्या क्या चीज़ दे रखी है लिख लेते हैं पहले। फोर्थ हमारे पास क्या कह रहा है, फॉर्मूला होता है ए एन इक्वल टू होता है ए प्लस में एन माइनस वन डी। पूरे एक्सरसाइज में एक ही फॉर्मूला, पूरी एक्सरसाइज में एक ही फॉर्मूले से पूरा चैप्टर खत्म करना है और इतने सारे क्वेश्चन आसान है, ठीक है। तो ए एन कितना हमारे पास, ए एन हमारे पास टू पॉइंट फाइव नहीं थ्री पॉइंट सिक्स है, तो क्या कहते हैं थ्री पॉइंट सिक्स बराबर में ए कितना है माइनस का एटीन पॉइंट नाइन प्लस में एन कितना हमारे पास नहीं पता, डी कितना हो गया टू पॉइंट फाइव डी दे रखा है, ठीक है। तो गया थ्री पॉइंट सिक्स प्लस में एटीन पॉइंट नाइन बराबर में N minus minus one into two point five निकल के आएगा आपका, है ना। नौ और छः पंद्रह होता है तो पाँच यहाँ पर आ गया, ठीक है, और अठारह चार बाईस, तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिवाइड में टू पॉइंट फाइव इक्वल टू आपका एन माइनस वन निकल के आ जाएगा। अब टू पॉइंट फाइव को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव निकल के आ जाए आपका। मेरे ख्याल से किससे करेंगे भाई, बताओ बताओ बताओ, पाँच से काटते हैं, ठीक है। ये पॉइंट पॉइंट दोनों हट गए सामने से, फाइव फाइव जा, ठीक है, और फाइव से पाँच चौके बीस, ठीक है, बचा दो पाँच, मेरे ख्याल नाइन होगा, टू पॉइंट फाइव को नाइन से करेंगे, नौ चौक पैंतालीस, नौ दो अट्ठारह, हाँ यस नौ बार कट जाएगा पूरा खत्म नौ, तो नाइन प्लस वन इक्वल टू आपका एन आ गया, और आपका एन जो है वो टेन निकल के आ जाएगा, तो एन निकल कितनी आ गई, टेन निकल के आपकी यहाँ पर आ जाएगी। अब ऐसे फिफ्थ वाला कर ले क्या, सारा मिटा दूँ, चलो फिफ्थ वाला कर लेते हैं। तो आपको क्या दे रखा है, फॉर्मूला होता है ए एन इक्वल टू होगा अपने पास ए प्लस में N minus one multiply D, यही फॉर्मूला होता है अपने पास। अब ए एन दे रखा है आपको कितना हमें नहीं पता, ए एन निकालना है, तो ए कितना थ्री पॉइंट फाइव प्लस में एन कितना हो गया वन जीरो फाइव, ठीक है, माइनस वन डी कितना हो गया जीरो निकल के आ गया, तो आपका ए एन भी कितना हो गया थ्री पॉइंट फाइव, ये सारा जीरो हो जाएगा, तो आपका ए एन जो है थ्री पॉइंट फाइव निकल के आ जाएगा। कौन सा होगा ऑप्शन तो है नहीं यहाँ पर, तो आपका थ्री पॉइंट फाइव। अगर आपका डी जीरो होता है, अगर आपका कॉमन डिफरेंस जीरो होता है तो सारे टर्म वही होते, तो बिना देखे भी आप सॉल्व करें भी इसको लगा सकते थे, आई थिंक आपको पहला क्वेश्चन बड़े अच्छे से आ गया। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन टू, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। Okay, multiple choice question objective में तो मजा ही आ जाता। देखिए कह रहे thirty term of the AP क्या होगा, थर्टी टर्म क्या होगा, मतलब फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म तीसवा टर्म क्या होगा, मतलब आपको एन दे रखा है आपको thirty number of term, A कितना हो गया आपका फर्स्ट टर्म टेन हो गया और डी कितना हो गया सेवन में से टेन गया, तो सेवन में से टेन गया आपका माइनस का थ्री आपका डी निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, ए एन निकालना है, तो ए एन कितना होता है, ए प्लस में N minus one multiply D, यही आपका ए एन होता है। तो ए एन बराबर में ए कितना अपने पास टेन प्लस में N minus one, thirty minus one D कितना हो गया माइनस का थ्री निकल के आ गया। तो टेन प्लस में ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई माइनस का थ्री आएगा, तो टेन माइनस में नौ तीन सत्ताईस, तीन दूनी छः सात आठ, दस में से सतासी गए तो आपका माइनस का सेवेंटी सेवन, जो कि option number C is the correct answer. Next चलते हैं इसी के सेकंड पार्ट पे। कह रहा इलेवंथ टर्म क्या होगा, मतलब आपका हमारे पास एन आपको इलेवन दे रखा है, ए आपका माइनस का थ्री है, है ना फर्स्ट टर्म। डी कैसे निकालोगे, इसमें से इसको माइनस करके, मतलब माइनस का वन अपॉइंट टू माइनस में माइनस का थ्री आएगा, जो कि minus one upon two minus minus plus का थ्री नीचे वन लगाएंगे, माइनस का वन प्लस में सिक्स अपॉन पे टू, जो कि आपका फाइव अपॉन टू जो है डी निकल के आ जाएगा, है ना, आसान है। ए आ गया माइनस थ्री, एन गिवन है ही अपने पास इलेवन, आपको बोला ए एन निकालो। ए एन क्या होता है, वो होगा ए प्लस में N minus one multiply D जो है आपका ए एन निकल के आ जाएगा। अब ए कितना हो गया माइनस का थ्री प्लस में एन माइनस वन, एन कितना है, एन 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 हमें नहीं पता, नहीं इलेवन पता ना, इलेवन माइनस वन, डी कितना हो गया, डी हो गया फाइव अपॉन पे टू, ठीक है। तो माइनस का थ्री प्लस में टेन मल्टीप्लाई फाइव अपॉन पे टू, इससे खत्म हो गया, फाइव ज़्यादा पच्चीस हो गया, तो माइनस का थ्री ए एन क्या हो जाएगा माइनस का थ्री प्लस में पच्चीस, जो कि आपका कितना आ गया बाईस निकल के आ जाएगा। Option number B is the right answer. किसी भी क्वेश्चन में नहीं रहेगी पीड़ा अगर आप देख रहे हो gyaani keeda तो ही। नेक्स्ट ये आपके स्क्रीन योर थर्ड। अब काफी अच्छे क्वेश्चन आ गए। In the following AP find the missing term, आपको मिसिंग टर्म निकालना है। तो बहुत सुंदर तरीका आपको बताऊंगा। आपको एपी क्या बताई थी मैंने, ये होगा ए, ये आपका हो गया ए प्लस डी और ये हो गया आपका ए प्लस में टू डी। क्या क्या दे रखा है आपको, ए गिवन है टू, पहली चीज हो गई। आपको ए प्लस में टू डी दे रखा कितना ट्वेंटी सिक्स, ये दो चीज हो गई। अच्छा एक बात बताओ यार, ए की वैल्यू टू दे रखी है, यहाँ पुट कर लूँ मैं, तो टू प्लस में टू डी इक्वल टू आपका ट्वेंटी सिक्स निकल के आ गया। टू डी इक्वल टू कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स माइनस में टू हो गया, तो टू डी इक्वल टू आपका ट्वेंटी फोर आ गया और डी आपका जो है बारह निकल के आ जाएगा। अगर आपका डी बारह है, ठीक है, हमें क्या निकालना है ए प्लस डी, ये बॉक्स भरना ना हमें, तो आपका बॉक्स ए प्लस डी कितना आ गया, वो आ गया दो प्लस में बारह, जो कि आपका चौबीस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा ट्वेंटी फोर निकल के आएगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान तरीके से आप कर सकते हो। अगर आपको ए और डी पता है तो ही आप एपी की सारी बातें अपने आप बता दो, अगर आपको ए और डी पता हो तो, ठीक है।
ये आपका क्या होता है, ए होता है, ये आपका क्या हो गया, ये आपका ए प्लस में डी हो गया, ये आपका ए प्लस में टू डी हो गया, और ये आपका ए प्लस में थ्री डी निकल के आ जाएगा, ठीक है। क्या क्या दे रखा है आपको यहाँ पर, जो जो दे रखा है आप लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पर चैप्टर थ्री भी काम आने वाला है, ठीक है। हमें यहाँ पर ए प्लस डी थर्टीन है, ए प्लस में डी आपका थर्टीन दे रखा है और ए प्लस में थ्री डी आपका दे रखा है थ्री, है ना। तो माइनस माइनस और ये माइनस, ये खत्म हो गया। डी में से थ्री डी गए, बड़े माइनस हैं, तो माइनस का two D equal to thirteen में से थ्री गया तो आएगा आपका टेन, तो डी आपका माइनस का टू निकल के आ जाएगा। क्या आएगा, डी माइनस का टू निकल के आएगा। अगर डी माइनस का टू यहाँ पुट करें तो आएगा ए माइनस में टू इक्वल टू थर्टीन हो गया, तो आपका ए जो है वो थर्टीन प्लस में टू, आपका ए जो है फिफ्टीन निकल के आ जाएगा। तो हम देख सकते हैं ये डब्बा कितना आएगा, फिफ्टीन आएगा। अब ये क्या ए प्लस टू डी है, तो ए प्लस में टू डी, फिफ्टीन प्लस में टू डी कितना माइनस का टू है, है ना। तो फिफ्टीन माइनस में फोर कितना आ गया आपका, इलेवन निकल के आ जाएगा। तो ये आपका इलेवन होगा, दो दो कम होता जा रहा है, हैं ये क्या हो रहा है भाई, पंद्रह में से तीन गया ग्यारह, ये, ये तीन नहीं होगा ये यार, ये गलत सा लग रहा है मेरे को, ये ये तीन ही है क्या, ओहो, पंद्रह में से दो गया, फिर दो गया ग्यारह, ये नौ होना चाहिए था ना, रुको रुको रुको, है ना, गड़बड़ लग रही है, एक मिनट एक मिनट, जस्ट वन सेकेंड, ठीक है। क्वेश्चन चेक कर लो एक बार, एनसीईआरटी ओपन कर लूँ मैं, थर्ड क्वेश्चन है ना। ओके थर्टीन है क्वेश्चन, ठीक है यार, भी है वहाँ पर, आंसर चेक करूँ क्या, कुछ गड़बड़ करी क्या मैंने, देखना जरा यार, लग तो ना कुछ गड़बड़ करी है मैंने कि गड़बड़ तो ऐसे कैसे हो सकता है। तो आपका कितना आएगा ना, यस कुछ गड़बड़ लग रही है, देखना कुछ गड़बड़ लग रही है क्या। ए प्लस में डी आपका थर्टीन हो गया, ए प्लस में थ्री डी आपका थ्री दे रखा है, है ना, तो आपका माइनस, ये माइनस और ये आपका ये माइनस आएगा, ठीक है ओके। तो फिर क्या होगा अपने पास, तेरह में से तीन गए दस आएगा, ठीक है, और माइनस करिए माइनस टू डी, डी अच्छा माइन, अरे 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 ये डी आपका माइनस का पाँच आएगा, माइनस का पाँच, सॉरी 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 सॉरी, गड़बड़ ही गड़बड़ है, गड़बड़ ही गड़बड़ है। चलो अभी कम है, गड़बड़ कैसा आ रहा है, कितना आएगा अपने पास, डी आ गया माइनस का पाँच, ठीक है, तो माइनस का पाँच ए प्लस डी ना, ए माइनस पाँच इक्वल टू इतना हो गया, तो थर्टीन प्लस फाइव हो गया, तो ए आपका एटीन, अब सही है ना, ए आपका एटीन आ गया, तो ये आपका एटीन है, ये थर्टीन है, ए प्लस टू डी निकालना है, तो ए प्लस में टू डी हो जाएगा आपका ए एटीन प्लस में टू डी कितना, माइनस का फाइव आएगा, है ना, तो एटीन माइनस में टेन हो गया आपका, एट निकल गया, अब ठीक है, तेरह में से पाँच गया, आठ में से पाँच गया तेरह में से अठारह में से तीन पाँच गया तेरह, तेरह में से पाँच गया आठ, आठ में से पाँच गया तीन। अब सही है, अब ए पी है, वही ना, मैं घबरा के मैं ए पी नहीं बन रही यार। तो थर्ड ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर ध्यान सुनेंगे, ये आपका ए हो गया, ये आपका ए प्लस डी हो गया, ये आपका ए प्लस में टू डी और ये आपका ए प्लस में थ्री डी निकल के आ गया, है ना। तो ए आपका फाइव दे रखा है, पहली चीज़ हो गई। दूसरा ए प्लस में थ्री डी आपका दे रखा है five nine one upon two, nine one upon two का मतलब कितना होता है, नौ दूनी अट्ठारह, उन्नीस बटा दो। तो यहाँ पर से काट के मैं सीधा उन्नीस बटा दो लिख देता हूँ, ठीक है। तो आएगा उन्नीस बटा दो, ये आपका इक्वेशन नंबर क्या हो जाएगा, टू निकल के आ जाएगा। अब ए के लिए यहाँ पुट कर दूँ तो आएगा फाइव प्लस में three D equal to nineteen upon पे टू हो जाएगा, तो थ्री डी इक्वल टू हो जाएगा नाइनटीन अपॉन पे टू माइनस में फाइव अपॉन पे वन, है ना। तो थ्री डी इक्वल टू कितना हो गया, नाइनटीन माइनस दस बटे पर दो, तो थ्री डी इक्वल टू हो गया नाइन अपॉन पे टू और थ्री नीचे आ जाएगा, तो डी इक्वल टू हो जाएगा नाइन अपॉन पे टू मल्टीप्लाई बाई थ्री, तीन से काट देंगे तो डी कितना आ गया, थ्री अपॉन टू आपका निकल के आ जाएगा। और ए तो हमारे पास पाँच है ही, है ना, हमें निकालना ए प्लस डी, तो ए प्लस में डी कितना होगा बताइए, ए पाँच है, डी कितना हो गया थ्री अपॉन पे टू, यहाँ वन लगाएंगे पाँच दूनी दस प्लस में तीन तेरह दो, तो आएगा थर्टीन अपॉन टू। अब थर्टीन अपॉन टू को आप ऐसे अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना तो लिख सकते हो, कितना आएगा सिक्स वन अपॉन टू निकल के आएगा, आप ऐसे भी लिख सकते हो, है ना। फिर ए प्लस में टू डी, तो आगे आपका ए कितना है फाइव प्लस में टू इंटू डी कितना है थ्री अपॉन पे टू दे रखा है, टू से टू कैंसिल, पाँच और तीन आठ निकल के आता है, तो ये आपका आठ हो गया, ये आपका सिक्स वन अपॉन टू जो है निकल के आ जाएगा। आसान है, आसान लग रहा है नहीं है सुनो, मुझे कमेंट बॉक्स में बताते चलना। ये आपका ए हो गया, ये आपका ए प्लस डी, ये आपका ए प्लस टू डी, ये आपका ए प्लस थ्री डी और ये आपका ए प्लस फोर डी और ये आपका ए प्लस में फाइव डी निकल के आ गया, ठीक है। अब हमारे पास ए आपका माइनस का फोर दे रखा है और आपका ए प्लस फाइव डी आपको सिक्स दे रखा है, तो ए के लिए माइनस का फोर गिवन है, तो यहाँ पर पुट कर देंगे इस तरीके से, तो five D equal to six plus में फोर टेन हो जाएगा आपका, तो फाइव डी इक्वल टू टेन है तो डी कितना आ गया आपका टू निकल के जो है डी आ जाएगा, है ना। तो ए आपका माइनस फोर है, डी, जब ए और डी पता हो फिर तो कोई झंझट ही नहीं होती है। आपको ए प्लस डी निकालना, फटाफट से कर लेते हैं। तो ए प्लस डी आपको निकालना है, तो माइनस फोर प्लस में टू आपका माइनस का टू निकल के आएगा, यहाँ पर आप माइनस का टू लिख सकते हैं, ठीक है। फिर ए प्लस में टू डी निकालना है, माइनस का फोर प्लस में टू डी कितना है टू दे रखा है, तो माइनस का फोर प्लस फोर जो है आप यहाँ पर आपका जीरो निकल के आ जाएगा। ऐसी बाकी देख सकते हो, माइनस फोर दो कम हुआ, दो कम हुआ, फिर सॉरी जुड़ा, दो जुड़ गया, दो जुड़ गया, फिर दो जुड़ गया, फिर उसका दो जुड़ गया, फिर दो जुड़ गया, ऐसे भी आप निकाल सकते हो। तो I hope आपको ये जुड़ गया, जुड़ गया, जुड़ गया, आराम से आ गया होगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्थ लास्ट इस टाइप का, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन में, फिर से वही बात, ये आपका ए है, ये आपका ए प्लस में डी है, ये आपका ए प्लस टू डी, तो ये आपको याद होगा ना जनरल टर्म, तो फिर तो ए पी सच में बहुत आसान चैप्टर है, है ना, बहुत आसान है। अभी तक कुछ मुश्किल लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। तो ए प्लस में डी आपका थर्टी एट दे रखा है, ठीक है, और ए प्लस में टू डी आपका दे रखा है माइनस का ट्वेंटी टू, है ना, टू डी देखा गड़बड़ हो ना, बात करते करते काम करो ना, दिमाग खराब हो जाता कभी कभी तो। तो ये आपका फाइव है, ए प्लस में फाइव डी है, है ना, दोनों को सॉल्व करेंगे।
तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये खत्म हो गया। डी में से पाँच डी गया, माइनस का चार डी बराबर में आठ दो दस, ठीक है, तीन दो पाँच और एक छः, तो डी कितना आ गया सिक्सटी अपॉन माइनस का फोर, जो कि पंद्रह चौके साठ, तो डी आ गया माइनस का फिफ्टीन आपका जो है डी निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो डी अगर आ गया तो ए निकालो, तो ए प्लस में डी कितना माइनस का fifteen equal to thirty eight हो जाएगा, ठीक है। तो ए आपका आपका थर्टी एट प्लस में फिफ्टीन, तो ए आ गया आठ पाँच तेरह, आठ पाँच तेरह, तीन चार पाँच, फिफ्टी थ्री जो है आपका ए निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर फिफ्टी थ्री लिख देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब ए प्लस टू डी निकालना है, है ना, तो ए प्लस टू डी निकालना, तो ए प्लस में टू डी, तो फिफ्टी थ्री प्लस में टू इंटू डी कितना माइनस का पंद्रह है, तो फिफ्टी थ्री माइनस में थर्टी, तो कितना आ गया बताओ, आ, मेरे ख्याल से तो थ्री ट्वेंटी थ्री निकल के आ गया, राइट, तो ट्वेंटी थ्री निकल के आ गया। अब ए प्लस थ्री डी निकालो, ए प्लस में थ्री डी, तो ए कितना निकला था फिफ्टी थ्री प्लस में थ्री इंटू डी माइनस का फिफ्टीन, पंद्रह तीन पैंतालीस होता है, तो फिफ्टी थ्री में से पैंतालीस माइनस करेंगे, तो फिफ्टी थ्री में से पैंतालीस गया तो मेरे ख्याल से तो आठ आएगा, तो यहाँ पर आपका एट निकल के आएगा, है ना। ऐसी लास्ट ए प्लस में फोर डी और निकाल देते हैं तो अपना काम ही खत्म हो जाएगा। तो ए कितना है फिफ्टी थ्री प्लस में फोर डी कितना हो गया, डी आपका माइनस फिफ्टीन, पंद्रह चौके साठ होता है, फिफ्टी थ्री में से साठ चला गया तो माइनस का सेवन मेरे ख्याल से आएगा, तो यहाँ पर आपका माइनस का सेवन निकल के आएगा। I hope आपको ऐसे डब्बे वाले क्वेश्चन बहुत आसान तरीके से आपको आ गए होंगे। अगर मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। पूरा चैप्टर देखो, जितने भी मैं वन शॉट डालूँ ना, ईमानदारी से भले ही आपको आता हो, बिना आलस करे उस वीडियो को ज़रूर देखना ताकि कोई प्रॉब्लम आगे क्रिएट ना हो। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन, ये आपके स्क्रीन के ऊपर fourth, which term of an AP is 78, कौन सा टर्म 78 होगा, कौन सा टर्म आपसे एन पूछा 78 होगा, मतलब ए एन दे रखा है, तो मतलब आपका यहाँ पर ए कितना हो गया निकालो, ए पी से थ्री हो गया, थोड़ा फास्ट फास्ट करते हैं। डी कितना आ गया, आठ में से तीन गया पाँच आ गया, आपका ए एन कितना है 78 है, तो आपसे एन पूछा कितना निकल के आएगा, फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, ये आपका ए एन होता है, ठीक है। वीडियो बड़ी बड़ी बन जाएगी तो थोड़ा फास्ट कर लेते हैं। सेवेंटी एट बराबर में ए कितना थ्री प्लस में N minus one into D कितना हो गया फाइव हो गया, सेवेंटी एट माइनस में थ्री इक्वल टू हो गया N minus one multiply five हो गया, तो सेवेंटी फाइव अपॉन पे five equal to N minus one, तो देखो फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा plus one equal to N हो गया, सिक्सटीन इक्वल टू एन, और we can say that N की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटीन निकल के आ जाएगी। एक चीज ध्यान रखना, जो एन होता है ना, एन हमारे पास ना एक नेचुरल नंबर निकल के आना चाहिए। अगर आपका एन नेचुरल नंबर नहीं है तो मतलब वो नंबर उस एपी में एग्जिस्ट नहीं कर रहा। अगर ये पूछता is seventy eight is in this sequence, इस एपी में है 78, तो हमको चेक करना 78 करस्पॉन्डिंग क्या एन की एक नेचुरल वैल्यू निकल के आ रही है नेचुरल नंबर की। अगर एन नेचुरल नंबर नहीं होता ना तो वो फिर गलत है। नेक्स्ट फाइव फिर आपके स्क्रीन के ऊपर, Find the number of term in each of the following. N निकाला नंबर ऑफ टर्म, ठीक है। तो सिंपल है, जल्दी जल्दी कर लेते हैं। ए आपका सेवन हो गया, डी कितना हो गया थर्टीन में से सेवन गया तो मेरे ख्याल से सिक्स आएगा, है ना। यस, ए एन आपका दो सौ पाँच निकल के आ गया। तो ए एन क्या होता है, ए एन होता है ए प्लस में N minus one multiply by D निकल के आता है। तो two zero five equal to A कितना हो गया सेवन प्लस में एन हम लोग को नहीं पता, डी कितना हो गया सिक्स निकल के आ जाएगा। सिंपल। तो टू जीरो फाइव माइनस में सेवन बराबर में N minus one multiply by six निकल के आ जाएगा। अब दो सौ पाँच में से सात दिया तो वन नाइन्टी एट आएगा, सिक्स मल्टीप्लाई में यहाँ पर आके डिवाइड हो जाएगा। ये ध्यान रखना, काफ़ी बच्चे यहाँ गड़बड़ करते हैं कि कैसे इधर माइनस में आएगा डिवाइड में होगा, ये नहीं पता। जो मल्टीप्लाई में है वो डिवाइड में हो जाएगा, माइनस वाला प्लस में होगा, प्लस वाला माइनस, डिवाइड वाला मल्टीप्लाई, ये चीज़ ध्यान रखना। तो काटेंगे छः तीन अट्ठारह, छः तीन अट्ठारह equal to N minus one. अब इधर आएगा थर्टी थ्री प्लस में वन इक्वल टू आपका एन हो गया, और एन जो है आपका थर्टी फोर निकल के आ जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से ना साथ साथ आंसर भी चेक करते चलते हैं या ताकि दिक्कत ना आए, ठीक है। एन थर्टी फोर आ गया, बिल्कुल सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में क्या बोल रहा है हमसे, नेक्स्ट में पूछ रहा है कि ए आपका एटीन हो गया, ठीक है। अच्छा डी कितना आएगा, डी पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस, तो इकतीस बटा दो माइनस में अट्ठारह हो गया, नीचे वन लगाएंगे तो इकतीस, अट्ठारह दूनी कितना छत्तीस अपॉन पे दो, जो कि आपका आ गया माइनस का फाइव अपॉन टू जो है आपका डी निकल के आ जाएगा, और ये आपका ए एटी निकल के आ गया। आपको ए एन दे रखा माइनस का फोर्टी सेवन, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो ए एन क्या होता है, ए एन होता है ए प्लस में N minus one multiply D निकल के आता है। तो माइनस का फोर्टी सेवन इक्वल टू ए कितना एटीन प्लस पे N minus one to D कितना है, डी आपका दे रखा माइनस का फाइव अपॉन पे टू, सही है, ओके। तो माइनस का फोर्टी सेवन माइनस का एटीन बराबर में N minus one multiply by five upon पे टू आ गया। अब सात और आठ पंद्रह होते हैं, चार पाँच छः माइनस का सिक्सटी फाइव, अब ध्यान सुनना, इक्वल टू आ गया N minus one multiply by mine five upon two निकल के आ गया, सॉरी माइनस का फाइव अपॉन टू। अब सुनो, माइनस है तो माइनस खत्म हो गया, अब ये टू यहाँ डिवाइड में मल्टीप्लाई में जाएगा तो सिक्सटी फाइव मल्टीप्लाई टू और ये फाइव डिवाइड में तो मल्टीप्लाई में यहाँ पर आकर डिवाइड हो जाएगा, equal to N minus one आएगा। तो पाँच से काटेंगे कितना आएगा फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा thirteen to twenty six equal to N minus one हो गया, ट्वेंटी सिक्स प्लस में वन इक्वल टू एन आ गया और एन आपका ट्वेंटी सेवन निकल के आ जाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया, ठीक है। जो नहीं आता वो आप थोड़ा रिपीट करके देखना, उसके बाद कोई डाउट बनता है तो ये मेरी Instagram आईडी है, आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो और कोई भी डाउट आप वहाँ पर मुझसे पूछ सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन सिक्स, ये आपके स्क्रीन के ऊपर। चेक वेदर माइनस का 150 is a term of the AP और नॉट। कह रहा माइनस का 150 क्या आगे जाके कहीं पर आएगा या नहीं। मैंने कहा था अगर माइनस का 150 इसके आगे कहीं आएगा तो उसके लिए एन की वैल्यू होनी चाहिए, और कैसी वैल्यू, एन की एक नेचुरल नंबर वाली वैल्यू होनी चाहिए। अगर एन नेचुरल नंबर निकल के आ जाए तो यस हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं आए तो नहीं होगा, चेक कर लेते हैं। तो हमें चेक करना, ये आपका ए एन हो गया, ए एन आपका माइनस का वन फिफ्टी हो गया, तो ए आपका इलेवन निकल के आ गया, डी आपका एट माइनस इलेवन जो कि आपका माइनस का थ्री निकल के आएगा, ठीक है।
और एन हमें चेक करना कैसा आएगा, तो ए एन इक्वल टू होता है ए प्लस में N minus one multiply D, है ना। ए एन माइनस का वन फिफ्टी हो गया इक्वल टू ए कितना हो गया इलेवन, एन माइनस वन नहीं पता, डी हो गया माइनस का थ्री, ठीक है। माइनस वन फिफ्टी माइनस में इलेवन इक्वल टू हो गया N minus one multiply by minus का थ्री, ये आ गया माइनस का one sixty one divide by three minus का equal to N minus one. अब माइनस से माइनस कैंसिल, अब छः सात और एक आठ, अब ये ना कटता नहीं तीन से, कटेगा नहीं तो एन फ्रैक्शन में आएगा और एन के लिए फ्रैक्शन में नहीं होती, इसका मतलब माइनस फिफ्टी जो है वो आगे जाके कहीं पर भी नहीं पड़ने वाला, ठीक है। माइनस का वन फिफ्टी आगे जाके कहीं पर भी नहीं आने वाला, तो ये नो आएगा। नेक्स्ट सेवन ये आपके स्क्रीन के ऊपर, find thirty first term of an AP. अब अच्छे क्वेश्चन शुरू हो गए हैं, अब ध्यान सुनना, जैसे बताऊंगा वैसे करना। कह रहा है थर्टी फर्स्ट टर्म निकालिए, थर्टी फर्स्ट टर्म मतलब आपको ए थर्टी वन निकालना है और ए थर्टी वन का मतलब ए प्लस में एक कम डी, ए थर्टी डी, ये हमें निकालना, कितना निकल के आएगा। अब ये हम तभी निकाल पाएंगे जब ए पता हो और डी पता हो। आगे क्या जानकारी दी है, कह रहा उसका ग्यारहवां पद इलेवंथ टर्म थर्टी एट है, मतलब आपको ए इलेवन थर्टी एट दे रखा है और सिक्सटीन टर्म सेवेंटी थ्री है और आपका ए सिक्सटीन सेवेंटी थ्री दे रखा है। अच्छा एक बात हो, ए इलेवन मतलब ए प्लस में एक कम डी, टेन डी आपको थर्टी एट दे रखा है, इक्वेशन नंबर वन हो गई। टेन डी मतलब सिक्सटीन डी कितना हो गया, ए प्लस में फिफ्टीन एक कम डी इक्वल टू आपको सेवेंटी थ्री दे रखा है, इक्वेशन नंबर टू निकल के आ जाएगा। दोनों इक्वेशन आ गई, सॉल्व कर दें इसको, ए और डी आ जाएगा, माइनस माइनस और माइनस, ये खत्म हो गया। दस डी में से पंद्रह तो माइनस का पाँच डी इक्वल टू तेरह में से आठ गया पाँच और छः में से तीन गया तीन, माइनस का इतना खत्म। तो डी जो है आपका थर्टी फाइव अपॉन में फाइव, तो डी आपका सेवन निकल के आ जाएगा। कितना आएगा डी, सेवन निकल के आएगा, ठीक है। अगर डी सेवन है तो ए कैसे निकालेंगे, आप पहले क्वेश्चन पुट कर दीजिए, है ना, चैप्टर थ्री में पढ़ाया था मैंने आपको खूब सारा। तो ए प्लस में टेन मल्टीप्लाई डी सेवन है इक्वल टू थर्टी एट हो गया, है ना। तो ए प्लस में सेवेंटी इक्वल टू थर्टी एट हो गया, तो ए कितना आ गया थर्टी एट माइनस में सेवेंटी आ गया, तो ए आपका जो है माइनस का थर्टी टू निकल के आ जाएगा। ए कितना आ गया आपका माइनस का थर्टी टू निकल के आपका ए आ जाएगा। डी पता है हमें क्या निकालना है, ए थर्टी वन, जो कि आपका क्या होता है ए प्लस में थर्टी डी होता है। जब ए और डी पता हो फिर किस बात की टेंशन, ठीक है। डी हो गया सेवन, तो थर्टी वन और प्लस में सात या इक्कीस, दो सौ दस में से दो सौ दस में से इकतीस गया तो कितना आता है बताओगे जरा। तो मेरे ख्याल से ये आपका आएगा दस में से एक गया तो नौ आएगा, ठीक है, और दस में से एक गया तो नौ, फिर दस में तीन गया सात, और मेरे ख्याल से वन सेवेंटी नाइन कुछ आएगा, सही है ना, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही। थर्टी, अरे अरे यार मैं दिमाग में देखो ए थर्टी टू है, थर्टी वन देखो हिम्मत देखो थर्टी वन लिख रहा हूँ मैं, अरे वाह क्या मज़ा आ गया ना।
थर्टी टू है, है ना, थर्टी टू है। अब बताओ दस में से दो गया तो आठ आ गया, फिर दस में से तीन गया सात, वन सेवेंटी एट निकल के आएगा। ए थर्टी वन जो है वन सेवेंटी निकल के आएगा। साथ साथ आंसर चेक कर चलेंगे ताकि दिक्कत ना आए। तो वन ये एग्जैक्टली सही आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं एट ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। An A P consist fifty term, एक एपी में पचास टर्म है तो कुल पचास टर्म है। कह रहा है जिसका थर्ड टर्म बारह दे रखा है, थर्ड टर्म बारह, थर्ड टर्म बारह का मतलब क्या हुआ, ए प्लस में आपको टू डी आपको बारह दे रखा है, एक कम डी, एक क्वेश्चन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। And the last term is एक सौ छः, कुल पचास टर्म है, आखिरी टर्म एक सौ छः मतलब पचासवां टर्म एक सौ छः है, मतलब ए पचास आपका एक सौ छः है, और ए पचास का मतलब क्या हो गया, एक कम डी, ए प्लस में फोर्टी नाइन डी आपका दे रखा कितना, एक सौ छः। कह रहा फाइंड द ट्वेंटी नाइन टर्म, हमें ए ट्वेंटी नाइन निकालना, कितना निकल के आएगा अभी कर लेते हैं, पहले इसको सॉल्व कर लें, है ना। तो यहाँ पर डंडी खींचेंगे, बोलो माइनस माइनस माइनस, ये खत्म हो गया, माइनस का forty seven D equal to minus का नाइन्टी फोर निकल के आएगा, माइनस से माइनस कैंसिल, डी आपका 94 अपॉन पे 47 आएगा, तो ये होगा टू टाइम्स से कटेगा, तो डी आपका टू निकल के आ जाएगा। अगर डी आपका टू निकल के आ गया, putting the value of D in equation first, what we get, A plus में two multiply two equal to twelve हो जाएगा, then A is equal to four plus में A equal to four, twelve minus four, then A is equal to eight निकल के आ गया। अब ट्वेंटी ए भी आ गया, डी भी आ गया, एट ट्वेंटी नाइन मतलब एक कम डी, तो ए प्लस में ट्वेंटी एट डी हमें निकालना है, तो ए एट प्लस में ट्वेंटी डी कितना हो गया अपने पास, टू निकल के आ गया, है ना। फिर से दिमाग चल रहा है, चलिए तो ट्वेंटी एट इंटू डी कितना हो गया, टू निकल के अट्ठाईस दूनी छप्पन, तो आठ प्लस में फिफ्टी सिक्स जो कि आपका सिक्सटी फोर आ गया, तो ए ट्वेंटी नाइन जो है आपका सिक्सटी फोर निकल के आएगा। हो सकता है maybe in calculation there will be some mistake, ठीक है, देयर वाज सम मिस्टेक, तो क्या कहते हैं आप देख लेना, अगर कोई गलती होगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसको पिन कर दूंगा। नेक्स्ट नाइन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, if the third and nine term of an AP are four and minus eight, अगर थर्ड टर्म फोर है मतलब आपका ए थ्री अगर आपको फोर दे रखा है and the nine term A nine आपको माइनस का एट दे रखा है, थर्ड टर्म मतलब ए प्लस में two D equal to four दे रखा है, नाइन टर्म एक कम डी तो ए प्लस में एट डी आपका माइनस का एट दे रखा है, ठीक है, ये हो गया। कह रहा which term of an AP, कौन सा टर्म एन, एन क्या होगा जब उस एन क्या होगा जब एपी जीरो वैल्यू देगा, मतलब ए एन अगर जीरो होगा तो एन क्या वैल्यू देगा। दोबारा सुनो, विच टर्म, कौन सा term, first term, second term, third term, कौन सा टर्म, एन पूछ रहा है कि जीरो होगा वो ए एन हो गया, बताया था मैंने स्टार्टिंग में। सॉल्व करते हैं, माइनस माइनस प्लस, ये खत्म, आठ और दो कितने होते हैं मेरे ख्याल दस हो गए ना, नहीं नहीं तो ये माइनस का छः, माइनस का सिक्स डी इक्वल टू बारह आ गया और डी आ गया माइनस का टू निकल के। अगर डी माइनस का टू है, यहाँ आप चेक करें तो ए प्लस में टू इंटू माइनस का टू इक्वल टू फोर हो गया, तो ए आ गया आपका फोर प्लस में फोर, तो ए आपका एट निकल के आ जाएगा, है ना। ए क्या हो गया आपका एट निकल के आ गया। अब ए एन जीरो हो उसके लिए एन क्या होगा, तो हमें पता है ए एन का फॉर्मूला क्या सबको पता ही है। तो ए एन इक्वल टू होता है हमारे पास ए प्लस में N minus one multiply D होता है। अब ए एन हमारे पास कितना जीरो है, ए कितना हमारे पास एट प्लस में एन माइनस वन, डी कितना हो गया माइनस का टू निकल के आ गया। माइनस का eight is equal to N minus one multiply by minus का टू हो गया। अब ये मल्टीप्लाई में माइनस का टू यहाँ पर आके डिवाइड होगा ना, तो माइनस एट अपॉन माइनस का two equal to N minus one हो गया, इससे खत्म फोर आ गया, तो फोर प्लस में वन इक्वल टू एन निकल के आ गया, एन जो है आपका फाइव निकल के आएगा, मतलब फिफ्थ टर्म जो है वो आपका जीरो निकल के आएगा। Let me check the answer, exactly correct answer. Now चलते नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास टेन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। The seventeen term of an AP exceeds its tenth term by seven. जो सेवनटीन टर्म है वो टेंथ टर्म के मुकाबले सात ज्यादा है। क्या बोला मैंने? सेवनटीन टर्म जो है वो टेंथ टर्म के मुकाबले सात ज्यादा है। इसको स्टेटमेंट कैसे लिखेंगे? जो सेवनटीन टर्म है वो टेंथ टर्म के मुकाबले सात ज्यादा है, ऐसे तो लिखेंगे। सेवनटीन टर्म ए सेवनटीन टेन टर्म के मुकाबले सात ज्यादा है। कह रहा find the common difference, D कितना होगा हमको निकालना, अभी निकालते सॉल्व करते हैं इसे। ए प्लस में सिक्सटीन डी, सेवनटीन मतलब एक कम डी, टेन का मतलब ए प्लस पे नाइन डी प्लस में सेवन आ गया। अब ए से तो एक खत्म हो गया, सिक्सटीन डी माइनस पे नाइन डी इक्वल टू सेवन आ गया, सोलह डी में से नौ डी गया तो सेवन डी इक्वल टू सेवन आ गया, तो डी जो है आपका वन निकल के आ जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन, थोड़ी स्पीड बढ़ाएंगे। नेक्स्ट इलेवन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। This is one of the most important question, इसे मार्क कर लेना इंपॉर्टेंट करके, ध्यान से सुनना, बता रहा हूं क्या है। कह रहा है कि which term of the AP, AP का कौन सा term three, fifteen, twenty seven, thirty nine will be one thirty two more than its fifty four term. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है एपी का कौन सा टर्म उसके 54 टर्म से 132 ज्यादा होगा। मैंने क्या बोला, उसके 54 टर्म से 132 ज्यादा होगा, है ना। ऐसा कौन सा टर्म होगा, ध्यान सुना, कौन सा टर्म होगा। यहां पर आपसे पूछ रहा है एन की वैल्यू, ये बात क्लियर हो गई। अब एन आपको दे रखा है तो इसने क्या बोला, 54 टर्म कुछ निकल के आएगा, उसमें 132 ऐड कर दूंगा तो कुछ निकल के आएगा, वो क्या होगा आपका, वो आपका ए एन होगा, और उसके करस्पॉन्डिंग आपको एन पूछ रहा है, तो इसका मतलब ये भी जो भी आएगा वो आपका ए एन होगा। इतनी बात क्लियर हो गई, बस यही मेन था इसमें। तो ए एन क्या हो गया, 54 टर्म से 132 ज्यादा ए एन हो गया, उसके करस्पॉन्डिंग एन निकालना है। अब करते हैं इसे।
एन हो गया ए प्लस में n minus one multiply by d, A fifty four क्या हो गया, ए प्लस में फिफ्टी थ्री डी और प्लस में ये आपका वन थर्टी टू निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पर देख के क्या हो गया, ए से तो ए कैंसिल हो गया आपका। पहले हम सारी वैल्यूज को लिख लेते हैं, ठीक है। ए कितना आ गया आपका, ए आपका थ्री निकल के आ गया, डी कितना हो गया फिफ्टीन माइनस में थ्री आपका ट्वेल्व निकल के आ गया। तो ए और डी हम लोगों ने ए पी से निकाल लिया, ठीक है, आसान है। तो n minus one into D कितना हो गया, डी आपका बारह दे रखा है बराबर में फिफ्टी थ्री इंटू डी आपका फिर से बारह हो गया और प्लस में वन थर्टी टू निकल के आ जाएगा। तो बारह इंटू ऐसे रहने देते हैं, एन माइनस वन मल्टीप्लाई बारह बराबर कितना हो गया आपका ये, तो बारह तिया छत्तीस, बारह पंचे साठ, सिक्सटी थ्री प्लस में वन थर्टी टू निकल के आ गया, ठीक है। तो n minus one multiply by बारह बराबर में कितना आ गया, छः दो आपका आठ हो गया, तीन और तीन छः हो गया, सेवन सिक्सटी एट। तो एन माइनस वन बराबर में सेवन सिक्सटी एट। अब ट्वेल्व यहाँ पर मल्टीप्लाई में, यहाँ पर डिवाइड में होगा, डिवाइड बाय ट्वेल्व आ गया, तो बारह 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 छिक बहत्तर बचा चार, बारह छिक बहत्तर बचा चार, बारह चौक अड़तालीस। तो एन कितना आ गया, एन माइनस वन जो है सिक्सटी फोर आ जाएगा, तो एन जो है सिक्सटी फोर प्लस में वन, तो आपका एन जो है वो सिक्सटी फाइव निकल के आएगा। मतलब सिक्सटी फाइव जो टर्म होगा वो उसके फिफ्टी फोर टर्म से एक सौ बत्तीस ज़्यादा होगा। I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेल्थ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। Two APs have the same common difference, दो एपी है उनका सेम कॉमन डिफरेंस, एक AP one AP two, दोनों का डिफरेंस ही। Difference between their hundred term is hundred, what is the difference between thousand term. अरे क्या क्वेश्चन है, कह रहा अगर दो एपी का सेम कॉमन डिफरेंस है तो उनके अगर हंड्रेड टर्म का डिफरेंस हंड्रेड है तो थाउजेंड टर्म का डिफरेंस क्या होगा। अरे वाह क्या क्वेश्चन है ना, मजा आ गया। चलिए तो मानते पहले एपी वन की बात करते हैं, ठीक है। मान लो एपी वन में जो फर्स्ट टर्म है आपका, फर्स्ट टर्म है ना, ए मान लेते हैं, फर्स्ट टर्म जो है ऐसे, ठीक है। एपी वन में मान लेते हैं जो फर्स्ट टर्म है हमारे पास, लो फर्स्ट टर्म मान लिया मैंने, क्या मान लिया, मान लो फर्स्ट टर्म मैंने ए मान लिया, ठीक है। और कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस जो है मैंने क्या मान लिया, वो मैंने मान लिया डी मान लेते हैं, ठीक है। अगर एपी टू की बात करें हम लोग तो मान लेते हैं इसका फर्स्ट टर्म अलग अलग है, है ना, तो मैंने ए मान लिया, लेकिन कॉमन डिफरेंस दोनों में सेम बोला है, सेम कॉमन डिफरेंस, इसका मतलब कॉमन डिफरेंस जो है, कॉमन डिफरेंस जो है हमारे पास वो सेम डी ही रहने वाला है, ठीक है। Difference between their hundred term, इसका हंड्रेड टर्म क्या होगा, ए प्लस पे एक कम डी, नाइनटी नाइन डी होगा, ठीक है। माइनस में इसका हंड्रेड टर्म क्या होगा, ए प्लस पे नाइनटी नाइन डी होगा, ये आपको हंड्रेड दे रखा है। I hope आप समझ पा रहे हो क्या कहना चाह रहा हूं मैं। तो ए प्लस पे नाइनटी नाइन डी माइनस में कैपिटल ए माइनस में ninety nine D is equal to hundred आ गया। अब इससे आपका ये खत्म हो गया, इट मीन्स ए माइनस में capital A is equal to आपका हंड्रेड दे रखा है। यहाँ पर कुछ ये मान लो इक्वेशन वन मान के यहाँ पर मैंने छोड़ दिया, अब ये काम का नहीं है। कह रहा हूँ उनके थाउजेंड टर्म के बीच डिफरेंस क्या होगा। अच्छा एक बात बताओ, थाउजेंड टर्म क्या होगा इस वाले का, तो एक कम डी, ए प्लस पे nine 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 D thousand term होगा, इसका थाउजेंड टर्म माइनस में ए प्लस पे capital A sorry nine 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 D same है, ये क्या होगा हमें निकालना है। तो ये होगा ए प्लस पे nine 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 D minus A minus पे nine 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 D equal to क्या होगा, ठीक है। तो ये इससे खत्म, तो आपका ए माइनस में ए क्या होगा आपको निकालना है। अब ए माइनस ए क्या है आपका, ए माइनस ए जो है आपका हंड्रेड ही तो है। ए माइनस ए क्या है आपका, ए माइनस ए हंड्रेड दे रखा है, तो इसका मतलब ए माइनस ए उनके थाउजेंड टर्म के बीच का डिफरेंस भी हंड्रेड ही निकल के आएगा। I think आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है, ठीक है। से यस और नो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ फटाफट से। एक मिनट है ना, तो पानी पी लेते हैं, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन थर्टीन। ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर को। How many three digit numbers are divisible by seven, ऐसे कितने तीन डिजिट के नंबर होंगे जो कि सात से डिवाइड हो जाएं। काफी बड़े क्वेश्चन शुरू हो गया अब यहां से। तो आपको यहां पर ना एपी बनानी पड़ेगी। अभी क्या आपको या तो आपको एपी दे रखा था फिर कुछ पूछ रहा था, या फिर आपको कुछ टर्म्स दे रखे थे, सिक्स टर्म इतना है, फिफ्थ टर्म इतना है। अब यहाँ पर एपी भी खुद बता बनानी है, खुद से बनानी है। तो थ्री डिजिट नंबर शुरू होता है आपका हंड्रेड से, राइट। तो क्या आपका हंड्रेड जो है वो सेवन से डिवाइड होता है क्या? ऑफकोर्स not. सेवन वन जा सेवन, ठीक है, माइनस में थ्री आया, जीरो उतारा, तो सेवन सात चौक अट्ठाईस निकल के आ गया। इसका मतलब कितना आया हमारे पास, टू, है ना। ध्यान सुनना, मतलब हमारे पास रिमाइंडर टू निकल के आया। मतलब ये है कि अगर इसमें मैं पांच और जोड़ दूं, सौ में मैं पांच और जोड़ दूं तो ये डिवाइड हो जाएगा नहीं होगा? तो पहला नंबर आपका एक सौ पाँच निकल के आएगा, ठीक है। खुद से भी निकाल सकते हो, मैं एक तरीका बता दिया। एक सौ पाँच एपी बना रहा हूं। दूसरा कितना होगा, सात और जोड़ दो, एक सौ पाँच में सात जोड़ेंगे एक सौ बारह निकल के आ गया, फिर एक सौ उन्नीस आएगा, ठीक है, डॉट डॉट डॉट। आखिरी नंबर, आखिरी थ्री डिजिट नंबर कौन सा होगा जो कि सेवन से डिवाइड होता है? अब लास्ट थ्री डिजिट नंबर होता है नाइन नाइन नाइन, तो नाइन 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 क्या थ्री से डिवाइड, सेवन से डिवाइड होगा? ऑफकोर्स नॉट. सेवन वन जा सेवन, कितना आया, टू निकल के आया, यहाँ पर नाइन आएगा, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट कितना आया, वन निकल के आ गया, फिर नाइन, और फिर सेवन टू जा फोर्टीन हो गया, फाइव, मतलब रिमाइंडर फाइव एक्स्ट्रा है। तो नाइन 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 में से अगर मैं फाइव को रिमूव कर देता तो मेरा काम बन जाता। तो नाइन नाइन फोर जो है वो लास्ट थ्री डिजिट नंबर है जो कि सेवन से डिवाइड होता है। तो इस तरीके से आपने यहाँ पर एपी बनानी है। मेरे ख्याल से आपको एपी कैसे बनी ये समझ में आई थिंक आ गया होगा। तो अगर पहला नंबर निकालना है तो रिमाइंडर में क्या ऐड करूं कि डिवाइजर बन जाए, और अगर निकालना लास्ट नंबर तो क्या सेपरेट करूं कि बन जाए, तो ये ध्यान रखना।
तो अब ए निकल गया आपका 105, डी आपका नो डाउट 7 है, आपका ए एन दे रखा कितना 994। What is the value of, uh, N, N कितना होगा, how many terms, 3 digit number ना, एन कितना होगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, ए एन इक्वल टू होता है ए प्लस में N minus one multiply D, यही होता है। ए एन कितना है 994 इक्वल टू ए कितना हो गया 105 प्लस में N minus one two D कितना हो गया, डी आपका 7 निकल के आ गया। तो 994 माइनस में 105 is equal to N minus one multiply by seven, right. अब 994 में से 105 गया, कैसे करेंगे, 14 में से 5 गया तो मेरे ख्याल से 9 आएगा, ठीक है। 8 में से 0 गया तो 8 ही आएगा, 9 में से 1 गया तो 8 ही निकल के आएगा। अपॉन पे 7 इक्वल टू हो गया एन माइनस सेवन, काटे से सेवन वन जा सेवन बचा एक, सेवन टू जा फोर्टीन बचा फोर, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, और ये इधर आके प्लस का 1 इक्वल टू एन हो गया और एन इक्वल टू 128 निकल के आएगा। इसका मतलब 128 3 डिजिट नंबर्स होते हैं जो कि 7 से डिविजल हो जाता है। तो इस केस में आपको एपी खुद बनानी है और खुद एपी बना के फिर सारा काम धाम करना है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन 14 ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, सेम ऐसा ही question. How many multiple of 4 lie between 10 to 150, 10 से 250, सॉरी 10 से 250 के बीच में कितने ऐसे नंबर है 4 के मल्टीपल होते हैं, तो एपी बनानी पड़ेगी। तो सबसे पहला 4 का मल्टीपल 10 से और 250 के बीच में होता है 12, फिर आता है 16, फिर आता है 20 और आखिरी होगा 248। ये तो आसान हम खुद से निकाल सकते थे। ए पर चल गया आपको 12, डी पर चल गया आपको 4 है, ए एन पता कितना 248 हो गया, ठीक है। हमें क्या पता है ए एन इक्वल टू होता है ए प्लस में N minus one multiply D, ये आपका ए एन होता है, है ना। तो 248 बराबर में ए कितना है 12 प्लस में एन माइनस वन और डी कितना अपने आप 4 निकल के आ जाएगा। तो 248 माइनस में 12 equal to N minus one multiply four होगा, बिल्कुल होगा। अब 8 में से 2 गया तो 6 आएगा, 4 में से 1 गया तो 3 आएगा, 236 अपॉन पे 4 इक्वल टू एन माइनस वन, तो 4 पंचे बीस बचा तीन, चार निम छत्तीस प्लस में 1 इक्वल टू एन हो गया, तो एन आपका जो है 60 निकल के आएगा। इसका मतलब हमारे पास 60 ऐसे नंबर होंगे 10 और 250 के बीच में जिस जो कि 4 के मल्टीपल होंगे। Let me check the answer, question number 14, yes exactly 60 is the right answer. Now next question 15 ये आपके स्क्रीन के ऊपर। For what value of N, N की किस वैल्यू के लिए are the nth term of two AP are equal, इसका nth term इसका nth term बराबर हो जाए किस एन के लिए। कितना आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या होगा, ये आपका ए, ए पी वन अगर बात की, ए पी वन की बात करूं, ए आपका कितना है 63 दे रखा है, है ना, डी कितना है 65 माइनस 63 आपका 2 निकल के आ गया। अगर मैं इसके nth term की बात करूं, ए एन की बात करूं, तो आप बोलोगे सर बहुत आसान है, तो होता है ए प्लस पे n minus one multiply by D होता है, सर बहुत आसान है, मतलब 63 प्लस में n minus one multiply by D two हो गया, मतलब 63 प्लस में टू एन माइनस में टू हो गया, मतलब 61 प्लस में टू एन जो है इसका nth term निकल के आ जाएगा। बोलो समझ में आया? बिल्कुल समझ में आ चुका होगा।
अगर मैं ए पी टू की बात करूं, ए पी टू की बात करूं तो फर्स्ट टर्म हमें यहाँ पर थ्री दे रखा है and the common difference is given ten minus three seven. Okay, तो एंथ टर्म कितना होगा, तो ए प्लस में अगेन सेम फॉर्मूला इतना आ गया, ठीक है। ए कितना अपने पास बोलिए थ्री प्लस में n minus one into d हो गया सेवन निकल के आ गया। तो थ्री प्लस में सेवन को एन से करेंगे तो सेवन एन आ गया, सेवन वन जा सेवन निकल के आ गया, तो हो गया सेवन एन माइनस में फोर आपका इसका एंथ टर्म निकल के आ गया। कह रहा एन की किस वैल्यू के लिए दोनों का एंथ टर्म बराबर होगा, तो दोनों का एंथ टर्म बराबर करके देखते हैं एन क्या निकल के आता है। तो 61 प्लस में टू एन बराबर में seventy sorry seven n minus में फोर, सिक्सटी वन प्लस में four is equal to seven n minus में two n and sixty five is equal to five n, और we can say that five n is equal to sixty five, n is equal to sixty five upon five, n is equal to thirteen. इसका मतलब थर्टीन टर्म, थर्टीन टर्म जो है एपी का जो है दोनों बराबर बराबर निकल के आने वाले हैं। ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आया या नहीं आया मुझे ईमानदारी से कमेंट बॉक्स में बताना। आप जब कमेंट लिखते हो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, काफ़ी एनर्जी फील होता है कि हाँ बच्चे रिस्पॉन्स कर रहे हैं। और आप सबसे रिक्वेस्ट है जो बच्चा इस वीडियो को देख रहा है जितना हो सके उतना शेयर करना, ताकि हर मिडिल क्लास के फैमिली के बच्चों तक एक क्वालिटी कंटेंट पहुंचे। हम बिल्कुल ऊंच नीच का छप्पा टूटा सब बराबर वाली चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं। मतलब हमारे पास काफ़ी ऐसे बच्चे जो कि ट्यूशन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो आप सभी उनकी मदद कर सकते हो बाय सिर्फ आपका तीन सेकंड लगना है इसको वीडियो को पॉज करके इसकी लिंक अपने ग्रुप में सेंड कर दो अपने सारे फ्रेंड्स को, और जो है उनको बोलो इस वीडियो को देखने के लिए। No need to go tuitions, because tuition से बेहतर क्वालिटी हम देने की यहाँ पर पूरी कोशिश कर रहे हैं। चलता नेक्स्ट सिक्सटीन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान सुनना। डिटरमाइन द एपी, हमें एपी बनानी बतानी क्या होगा। हुज थर्ड टर्म इज सिक्सटीन, जिसका थर्ड टर्म सिक्सटीन हो, ठीक है, लिखते चलते हैं। अगर एपी बनानी है इसका थर्ड टर्म, जिसका थर्ड टर्म सिक्सटीन हो, ओके। सेवन टर्म जो है फिफ्थ टर्म से बारह ज़्यादा है, सेवन टर्म्स एक्सीड्स ज़्यादा है फिफ्थ टर्म के मुकाबले बारह से, मतलब ए सेवन आपका जो है फिफ्थ टर्म के मुकाबले बारह ज़्यादा दे रखा है, है ना। दोनों से इक्वेशन निकालते हैं। ए थ्री मतलब आपका ए प्लस में टू डी आपका सिक्सटीन हो गया, यहाँ पर ए प्लस में आपका सिक्स डी एक कम डी होता है, ए प्लस में एक कम डी फोर डी प्लस में बारह हो गया। अब ए से ए कैंसिल हो गया तो सिक्स डी माइनस में फोर डी का बारह आ गया, तो टू डी इक्वल टू आपका बारह आ गया और डी आपका जो है वो सिक्स निकल के आ जाएगा। डी निकल कितना आ गई, सिक्स आ गई। यहाँ पुट कर देते हैं तो ए प्लस में two into six equal to सोलह हो गया, तो ए प्लस में बारह इक्वल टू सोलह हो जाएगा और ए आपका सोलह माइनस में बारह, ए आपका चार निकल के आ जाएगा। क्या होती है हमारी एपी? हमारी एपी होती है बताइए ए कॉमा ए प्लस में डी कॉमा ए प्लस में टू डी, ऐसे हमारी एपी चलती है, है ना।
ए चार हो गया, चार में छः जोड़ेंगे दस आ गया, फिर आपका सोलह, चार छः दस आगे चलता रहेगा, ये आपकी एपी निकल के आ जाएगी। I hope आपको ये क्वेश्चन ही बहुत अच्छा देखो मैंने वही बोला बार बार ना कि अगर आप ना एक इंटरेस्ट लेके बेसिक से बेसिक आपका जो बेस अगर स्ट्रांग होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, तो एपी क्या हर क्वेश्चन हर चैप्टर में मजा आएगा, लेकिन शर्त क्या आपके बेसिक्स ठीक होने चाहिए। इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ आजकल बड़े आराम आराम से पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन सही से एक इंटरेस्टिंग वे में देने के लिए, ताकि आपको एक इंटरेस्ट आए इसमें, ठीक है। आप बताना कैसा लग रहा है आपको वीडियो, अच्छी लग रही है नहीं लग रही, और ये पीपीटी का मुझे जरूर बताना। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन 17 ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान सुनना। This is an also very important question, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ कुछ जहां पर मैं आईएमपी लिखता हूं उसको याद से जो है ध्यान से करना, क्योंकि वो क्वेश्चन आपके सीबीएसई ने बहुत बार पूछे हैं और इस बार सब्जेक्टिव में भी वो क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैं यहां पर आईएमपी लिख रहा हूं। Find the twenty term from the last term. ओहो, आखिरी टर्म से ट्वेंटी टर्म क्या होगा, कहने का मतलब क्या है, देखो थ्री है, फिर आपका एट है, फिर थर्टीन है, डॉट डॉट डॉट, यहाँ पर टू फिफ्टी थ्री है, ठीक है, टू फिफ्टी थ्री, उसको मिटा के यहाँ पर लिखो टू फिफ्टी थ्री, ठीक है। और यहाँ पर क्या हमारे पास आपका टू फिफ्टी थ्री, अच्छा टू फिफ्टी थ्री से पहले क्या रहा होगा, पाँच का डिफरेंस है, टू फोर्टी एट है ना, इससे पहले कितना रहा होगा टू फोर्टी थ्री। तो ऐसे करते करते उल्टी डायरेक्शन में बीसवां टर्म क्या होगा ये आपसे पूछ रहा है। एपी को उल्टा कर दो, घबराने वाली बात नहीं है। तो एपी को रिवर्स कर दिया, क्या कर दिया मैंने, two fifty three comma two forty eight comma two forty three dot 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 thirteen comma eight comma three. लो भाई, है ना, हमें ट्वेंटी टर्म निकालना है। ए हो गया टू फिफ्टी थ्री, डी हो गया कितना, माइनस करेंगे, माइनस का फाइव निकल के आ गया, ध्यान रखना माइनस का फाइव आएगा। आपका एन दे रखा ट्वेंटी और ए एन पूछ रहा है कितना निकल के आएगा, सिंपल है। तो ए एन इक्वल टू हो गया ए प्लस में n minus one multiply by D आ जाएगा। ए एन दे रखा मैं नहीं पता, तो टू फिफ्टी थ्री ए हो गया, ट्वेंटी माइनस वन डी आपका माइनस का फाइव है, है ना, तो टू फिफ्टी थ्री प्लस में नाइनटीन मल्टीप्लाई माइनस का फाइव आएगा, तो हो गया टू फिफ्टी थ्री, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, पाँच एकम पाँच चार नौ, फिफ्टी थ्री में से टू फिफ्टी थ्री में से नाइन्टी फाइव जाएगा, कितना आएगा, तेरह में से पाँच गया आठ आएगा, और चौबीस में से नौ गया वन फिफ्टी एट आएगा, राइट। चेक कर लूँ मैं आंसर, आ, कौन सा क्वेश्चन है, सेवनटीन ना, सेवनटीन, यस वन फिफ्टी एट सही है। तो ए ट्वेंटी है ना, ए एन ए ट्वेंटी जो आपका कितना आ गया वन फिफ्टी एट जो है आपका निकल के आ जाएगा। मेरे ख्याल से आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन एटीन, ये आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान सुनिए। The sum of the fourth and eighth term of an AP is twenty four. कह रहा फोर्थ टर्म और एट्थ टर्म का जोड़ के ट्वेंटी फोर आ रहा है, क्यों ना लिखते चले। क्या कह रहा है, ए फोर्थ टर्म प्लस में एट्थ टर्म आपका दे रखा है ट्वेंटी फोर। अब फोर्थ टर्म क्या होता है, एक कम डी होता है, तो ए प्लस में थ्री डी प्लस में ए प्लस में सेवन डी आपका दे रखा है ट्वेंटी फोर। अब ए टू ए प्लस में ten D equal to twenty four निकल के आएगा और आपका हो जाएगा ये टू कॉमन करेंगे, ए प्लस में फाइव डी आपका ट्वेंटी फोर आ गया है ना, कट जाएगा ये बारह, तो ए प्लस में फाइव डी आपका बारह निकल के आएगा। इसको बोलते हैं हम लोग इक्वेशन नंबर वन बोल देते हैं, सही है।
क्लियर है। Second, sum of sixth and tenth term. अच्छा, कह रहा है सिक्स्थ टर्म को और टेंथ टर्म को जोड़ने पर आपका 44 आ रहा है। सेम वही कहानी, सिक्स टर्म मतलब ए कम D, A plus five D plus में हो गया ए प्लस पे नाइन डी इक्वल टू आपका 44 निकल के आ जाएगा। अब ए और ए टू ए हो गए, नौ पाँच fourteen, D equal to forty four हो गया। टू कॉमन कर लेते हैं, ए प्लस में सेवन डी जो है आपका 44 आ गया, टू से कट करें ट्वेंटी टू आ गया, तो ए प्लस में सेवन डी जो है आपका 22 निकल के आ जाएगा। ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर टू। बोलो बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आ गई होगी। हमें फर्स्ट थ्री टर्म निकालने हैं, उसके लिए ए और डी निकालना पड़ेगा। इसको अब यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर देंगे। तो कैसा आएगा, ए प्लस में फाइव डी आपका बारह है और ए प्लस में सेवन डी आपका बाईस दे रखा है। सॉल्व करेंगे, माइनस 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 ये खत्म हो गया, पाँच डी में से सात डी गए तो माइनस का to D equal to minus का दस निकल के आएगा। बोलो यस और नो, इससे खत्म हो गया, डी आपका पाँच निकल के आ जाएगा। ठीक है ना, ठीक है ना, डी कितना पाँच ही आएगा ना, चेक करो कि मैं गड़बड़ी बहुत ज़्यादा करता हूँ यार आजकल यार। हाँ, डी आपका पाँच निकल के आ जाएगा, ठीक है। डी अगर पाँच है तो ए कितना आएगा, तो ए प्लस में five into D equal to बारह हो गया, तो ए प्लस में पच्चीस इक्वल टू बारह आ गया, तो ए आ गया बारह माइनस में पच्चीस, तो ए आपका माइनस का थर्टीन निकल के आ जाएगा, ठीक है। ए माइनस थर्टीन, तीन टर्म निकालने ए पी के, तो फर्स्ट टर्म आपका माइनस का थर्टीन हो गया, दूसरा होता है ए प्लस डी माइनस तेरह, माइनस तेरह प्लस पाँच जो कि कितना आएगा, माइनस का आठ आएगा, राइट, हाँ माइनस का आठ आएगा, फिर माइनस का तीन आएगा, ऐसा चलता रहेगा, ठीक है। तो चेक कर लूँ मैं, यस एग्जैक्टली बिल्कुल सही आंसर है, ए पी आपकी ऐसे ही बनने वाली है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन बिल्कुल खत्म हो गया। मेरे ख्याल से अब दो क्वेश्चन रह रहे हैं शायद, नेक्स्ट नाइनटीन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। ओके, अब हेलो हेलो कर रही बेटा आपको, हेलो करो सारे, ठीक है। तो हमारे पास ये कौन है, ये हमारे पास ढिंचिक पूजा है, ठीक है। तो ढिंचिक पूजा सेज हेलो, ठीक है, तो ये आपको हेलो करना आना चाहिए, ठीक है। कह रहा Subba Rao started work in 1995। Subba Rao ने, बहुत पहले की कहानी है, सुब्बा राव ने 1995 में अपना काम करना शुरू करा और उस समय 5000 बहुत बड़ी रकम थी भाई, ध्यान रखना। तो 5000 से उन्होंने शुरुआत करी, हम जैसे तो पैदा भी नहीं हुए थे। And received an increment of rupees 200 each year, और हर साल उसको 200 200 रुपए का इंक्रीमेंट मिलता है। In which year did his income reach 7000, किस ईयर में उसकी इनकम 7000 हो जाएगी? वही क्वेश्चन याद आ रहा है कि आठ हजार रुपए गायब किए थे, एक एक हजार रुपए इंक्रीमेंट हो रही है, तो कब जाके उसका तीस हजार होगा? वैसा ही क्वेश्चन है सुब्बा राव की तरह, ठीक है। तो मान लेते हैं हमारे पास पहला शुरू किससे करा उसने, पांच हजार से सुब्बा राव ने शुरुआत करी। अगले साल सुब्बा राव की सैलरी पाँच हजार दो सौ, अगले साल पाँच हजार चार सौ, और इसी तरीके से पूछ रहा है कब जाके, किस साल में जाके सुब्बा राव की सैलरी सात हज़ार होगी। मतलब आपका ए जो है वो आपका पाँच हज़ार आ गया, डी जो है आपका दो सौ आ गया, और ए एन आपका कितना आ गया, सात हज़ार आ गया। तो पूछ रहा है एन की वैल्यू क्या निकल के आएगी। तो ए एन क्या होता है, वो होता है ए प्लस में एन माइनस वन मल्टीप्लाई आपका डी निकल के आता है, ठीक है। तो सात हज़ार बराबर है पाँच हज़ार प्लस में एन माइनस वन मतलब डी की वैल्यू आपको दो सौ दे रखा है।
सेवन थाउजेंड माइनस में five thousand is equal to N minus one multiply by two hundred. यहां से आपका आएगा two thousand is equal to N minus one multiply by two hundred और फिर two thousand divide by two hundred is equal to N minus one. ये काटेंगे, ये काटेंगे तो टेन प्लस में वन इज इक्वल टू एन, और वी कैन से दैट ग्यारह साल बाद, ग्यारह साल बाद सुब्बा राव की जो सैलरी है वो कितनी निकल के आएगी, किस ईयर में, ग्यारहवें साल में सुब्बा राव की जो सैलरी है वो सात हज़ार रुपये हो जाएगी। आई थिंक आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। अब मुझे जो मैंने स्टार्टिंग पे स्टोरी बताई थी कब जाके उस बंदे की इनकम, मतलब जो गायब कर रहा था पैसा, तीस हज़ार होगी, इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में पॉज करके सारे बच्चे ईमानदारी से अपना नाम के साथ लिखेंगे, ठीक है। आंसर चेक कर लूँ मैं, यस ओके। अब चलते हैं last question, I think last question, yes last question twenty year आपके स्क्रीन के ऊपर। रामकली, आहा हा क्या नाम है, पहले के नाम रामकली, दंडावटी, देवकली, चंपा, खुशबू, क्या क्या नाम, कितने बढ़िया नाम थे यार पहले। आजकल तो पता नहीं क्या टोनी, टिक टिक, ढिंचिक, पूजा, कैसे कैसे नाम लोग रखने लगे हैं, ठीक है। Ramkali saved rupees five in the first week of a year and then increased her weekly saving by 1.75. In the if in the nth week her weekly saving rupees 20.75, ठीक है। तो कैसे करेंगे, हमारे पास क्या कह रहा है कि रामकली ने पाँच रुपए सेव किए फर्स्ट वीक में, है ना, तो फर्स्ट वीक का पाँच रुपये हो गया, कॉमा सेकंड वीक में वन पॉइंट सेवन फाइव और जोड़ गया, ठीक है, मतलब फाइव प्लस में वन पॉइंट सेवन फाइव कितना हो गया हमारे पास, सिक्स पॉइंट सेवन फाइव निकल के आ गया। फिर नेक्स्ट वीक में और वन पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा, तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव में वन पॉइंट सेवन फाइव और ऐड कर देंगे तो फाइव फाइव टेन हो गया, सेवन सेवन फोर्टीन और एक फिफ्टीन हो गया, छः सात एट पॉइंट फाइव, तो आपका एट पॉइंट फाइव निकल के गया, डॉट डॉट जो है ऐसे हमारे पास एपी बन गई, है ना। कब जाके ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी फाइव, किस वीक में जाके ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव होगा, एन निकालना और कुछ नहीं करना। तो ए आपका फाइव हो गया, डी आपका six point seven five minus five जो कि आपका वन पॉइंट सेवन फाइव हो गया, ए एन आपको दे रखा है twenty point seventy five, not seventy five, seven five बोलते हैं डेसिमल के बाद, ठीक है। तो हमें पता है ए एन क्या होता है, ए एन होता है आपके पास ए प्लस में N minus one multiply D होता है। अब ए एन हो गया two zero point seven five equal to A कितना हो गया फाइव प्लस में एन माइनस वन डी कितना हो गया आपका वन पॉइंट सेवन फाइव निकल के आ गया, ठीक है। अब two zero point seven five minus में फाइव इक्वल टू हो गया N minus one multiply by one point seven five, ठीक है। तो ये आएगा आपका कितना fifteen point seven five divide by one point seven five is equal to N minus one निकल के आएगा। मेरे ख्याल से नाइन से कटेगा, नौ कम नौ, हाँ नाइन से कट जाएगा, नाइन टर्म्स खत्म होगा, प्लस में वन इक्वल टू आपका एन निकल के आ गया और एन आपका टेन निकल के आ जाएगा। इसका मतलब।
दसवें वीक में जो है उसकी सेविंग 20.75 रुपीज़ हो जाएगी। तो ऐसे में हमने यहाँ पर ख़त्म कर लिया अपनी एक्सरसाइज 5.2 को पूरा खत्म कर लिया है ना। अब बचा है सबसे बड़ी एक्सरसाइज, सबसे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 5.3। तो चलते हैं एक्सरसाइज 5.3 के पहले क्वेश्चन, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। चलिए तो अब बारी है हमारे पास एक्सरसाइज 5.3 की, है ना। तो 5.1 कंप्लीट, 5.2 कंप्लीट, अब 5.3 को लपेटने वाले हैं। एक ही फॉर्मूला जैसे 5.2 में था, ऐसी सेम एक ही फॉर्मूला 5.3 में यूज़ होने वाला है। हमने अभी तक कौन सा फॉर्मूला पढ़ा है? आपने पढ़ा है ए एन जो है आपका वो होता है ए प्लस में N minus one multiply D, ये हमने पढ़ा अभी एन टर्म तक का फॉर्मूला, यही पढ़ा है। अब हम लोग एक फॉर्मूला और पढ़ने वाले, इसको बोलते हैं सम ऑफ एन टर्म तक का, एस एन बोलते हैं इसको, एस एन। तो एस एन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन अपॉन पे टू, है ना, और हो गया टू ए प्लस में N minus one multiply D, ये आपका सम का फॉर्मूला निकल के आएगा। अगर आपको ए पता हो, अगर आपको एन पता हो और अगर आपको डी पता हो तो आप बड़े आराम से किसी भी चीज़ का सम निकाल सकते हैं। उस एपी का, एपी होना चाहिए, एपी का सम निकाल सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है अभी क्वेश्चन में बताऊंगा आपको। इसको थोड़ा मॉडिफाई करेंगे तो आपका आएगा एस एन बराबर में एन अपॉन पे टू, टू ए को लिख सकते हैं हम लोग ए प्लस में ए प्लस में N minus one multiply D लिख सकते हैं, बिल्कुल यस। अब ये क्या हो गया, अरे ये तो हमारा ए एन होता है, चेक करो ये क्या होता है, ए एन होता है। तो इसको लिख देंगे एस एन इक्वल टू लिख देंगे एन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए एन, तो आपका ये वाला फॉर्मूला भी बन के आ जाएगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? तो अगर आपको ए एन और डी पता हो तो नॉर्मल फॉर्मूला को इस्तेमाल करेंगे, और अगर आपको ए और साथ में ए एन भी पता है तो फिर वहाँ पर हम इस केस में इस वाले फॉर्मूला को यूज़ करेंगे। कहीं कहीं बेचारे इसको ऐसे भी लिखते हैं S N equal to N upon by two, A N को लास्ट टर्म भी बोलते हैं ना, तो ए प्लस में एल भी लिख देते हैं, तो आप इस फॉर्मूले से भी कर सकते हो। तो ये वाली बात जो है आपको आई थिंक समझ में आ गई होगी। बस इसी का फॉर्मूले का इस्तेमाल करके पूरी एक्सरसाइज को हम लोग यहाँ पर लपेटने वाले हैं। अब आपको एक एग्जाम्पल करके समझाता हूँ कैसे इस फॉर्मूले को अप्लाई करना है, फिर धीरे धीरे हम स्पीड बढ़ाते हुए चीज़ों को ख़त्म करेंगे। तो इसको देखते हैं पहले, ये एपी आपके पास है, इस एपी में अगर मैं बात करूँ ए कितना आप बोलोगे सर टू है, डी कितना अपने पास सेवन माइनस में टू आपका फाइव निकल के आएगा। आपका एन कितना है, हमें टेन टर्म तक का सम निकालना है। अभी टेन टर्म तक का ये एन दे रखा है आपको कि दो सात बारह ऐसे करते करते दसवें टर्म तक का आप सम निकालिए, ये पूछ रहा है। तो ये ए डी और एन पता है, तो ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। तो एस एन निकल के आएगा एन अपॉन टू, तो टेन अपॉन पे टू, टू ए, ए टू है प्लस में N minus one, ten minus one two D कितना हो गया अपने फाइव दे रखा है, ठीक है। तो एस एन आ गया फाइव मल्टीप्लाई टू, टू जब फोर हो गया, प्लस में नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव निकल के आ जाएगा। तो एस एन बराबर में आ गया फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर्टी फाइव में फोर ऐड करेंगे फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव, पाँच के बीच चौबीस, तो एस एन आपका जो है टू फोर्टी फाइव निकल के आ जाएगा। तो आई थिंक अब आपको समझ में आ गया कैसे इस फॉर्मूले को अप्लाई करना है, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। अब फटाफट से जो है इसको आगे करते हैं, इसको नोट कर लीजिए। मैं सेकंड पार्ट करता हूँ, बाकी सारा मिटा देता हूँ, तो ये इरेज हो गया, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट कह रहा है ए आपका माइनस का थर्टी सेवन है, डी मतलब क्या होता है, आपने इसमें से ये माइनस करना है, तो माइनस थर्टी सेवन माइनस एक और माइनस का साइन है और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस का थर्टी सेवन प्लस में थर्ट सॉरी माइनस का थर्टी सेवन और ये थर्टी थ्री है आपका, ठीक है, थर्टी थ्री है, तो माइनस का प्लस का थर्टी थ्री हो गया, जो कि आपका माइनस का फोर निकल के आ जाएगा, ठीक है। ओके एक मिनट, मैंने उल्टा कर दिया, सॉरी मैंने उल्टा कर दिया, आपका माइनस का थर्टी थ्री में से माइनस करना, राइट, चलिए कोई बात नहीं। तो माइनस का थर्टी थ्री माइनस का माइनस का थर्टी सेवन हो जाएगा, जो कि आ गया माइनस का थर्टी थ्री प्लस में थर्टी सेवन, जो कि आपका प्लस का फोर आपका डी निकल के आ जाएगा। कह रहा बारह टर्म तक का सम निकालना है आपको, मतलब एन आपका बारह दे रखा है, तो एस एन का फॉर्मूला जब ए एन और डी पता होता है तो एन अपॉन पे टू और टू ए प्लस में n minus one multiply D, ये आपको यूज़ करना पड़ेगा। एन कितना है बारह अपॉन पे दो, टू ए, ए कितना है माइनस का थर्टी सेवन प्लस में एन कितना है बारह माइनस में वन इंटू डी कितना है आपके पास, डी आपके पास दे रखा है फोर, सही है। तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय माइनस का नाइन सेवेंटी फोर और प्लस में बारह में से एक गया ग्यारह आएगा, इलेवन फोर जा forty four, minus plus minus seventy four में से माइनस करेंगे माइनस का थर्टी आएगा, जो कि आपका बन गया माइनस का वन एटी, आपका सम निकल के आ जाएगा। बहुत ही आसान, आप सभी ने एंजॉय किया होगा। अगला थर्ड ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, देखिए ए कितना हो गया जीरो पॉइंट सिक्स निकल के आ गया, डी हो जाएगा one point seven minus zero point six जो कि आपका वन पॉइंट वन निकल के आ गया। अब आपका एन दे रखा सौ टर्म तक का सम निकालना है, एस एन होता हमारे पास एन अपॉन पे टू, ठीक है, और टू ए प्लस में n minus one multiply D, ये आपका ऐसा निकल के आता है, ठीक है। तो एन कितना हमारे पास हंड्रेड अपॉन पे टू, टू ए, ए कितना है जीरो पॉइंट सिक्स, मैं सिर्फ वैल्यू पुट कर रहा हूँ यहाँ पर, कुछ खास जादू नहीं कर रहा यहाँ पर। तो हंड्रेड माइनस वन डी कितना हो गया आपका वन पॉइंट वन दे रखा है, तो ये हो गया आपका fifty multiply by one point two plus में ninety nine multiply one point one. अब नाइन्टी नाइन को वन पॉइंट वन से करेंगे तो आपका नाइन्टी नाइन नाइन्टी नाइन तो नाइन दस सॉरी नौ नौ अठारह वन जीरो एट पॉइंट नाइन आएगा। तो आगे आपका फिफ्टी ये हो जाएगा वन पॉइंट टू प्लस में वन जीरो एट पॉइंट नाइन। अच्छा इसमें वन पॉइंट टू और जोड़ देते हैं तो वन पॉइंट टू और जोड़ देंगे, नौ तो ग्यारह हो गया, आठ नौ और एक दस हो गया, वन वन जीरो पॉइंट वन आ गया। तो fifty multiply by one one zero point one मतलब होता है फाइव, देखो फाइव इंटू टेन कर सकते हैं और टेन को मल्टीप्लाई करके डेसिमल हट जाएगा, तो फाइव को मल्टीप्लाई करना वन वन जीरो वन से, तो फाइव फाइव जीरो वन आपका एस एन निकल के आ जाएगा। मेरे ख्याल से आपको बड़े आसानी से ये चीज़ समझ में आ गई है। अब नेक्स्ट फटाफट से कर लेते हैं, ठीक है। तो जब ए एन और डी पता हो तो बहुत आसान हो जाता है हम लोग करने के लिए। चलिए नेक्स्ट हमारे पास ए कितना है वन अपॉन फिफ्टीन है। अच्छा डी कितना है, डी है वन अपॉन ट्वेल्व माइनस में वन अपॉन पे फिफ्टीन। अब पंद्रह और बारह का मैं एलसीएम लेना है, तो एलसीएम लेने का आसान तरीका बताऊं आपको, वो सबसे छोटा नंबर जो दोनों से डिवाइड हो जाए, बारह से भी डिवाइड हो जाए, पंद्रह से भी डिवाइड हो जाए, छोटा नंबर कौन सा होगा खुद सोचिए, क्या तीस होगा? नहीं, तीस पंद्रह से होता पर बारह से नहीं होता।
तो साठ निकल के आएगा, तो साठ इसका एलसीएम हो गया। तो बारह के पहाड़े में साठ पाँच बार में पाँच एकम पाँच हो गया, और पंद्रह के पहाड़े में साठ चार बार में चार एकम चार, ठीक है। तो आपका हो गया वन अपॉन पे सिक्सटी जो है आपका डी निकल के आ जाएगा, और ए कितना हो गया वन अपॉन फिफ्टी निकल के आ जाएगा। अच्छा एन कितना है, एन आपका ग्यारह दे रखा है, सम में अप्लाई करेंगे यहाँ पर N upon two, eleven upon two, two A, A हो गया अपने पास वन अपॉन फिफ्टीन और प्लस में एन माइनस वन, एन हो गया इलेवन माइनस वन टेन होता है, इंटू डी कितना हो गया वन अपॉन पे सिक्सटी निकल के आ गया, ठीक है। तो ये कटेगा कितना वन अपॉन सिक्स हो गया, तो eleven upon two multiply two upon fifteen plus में आपका वन अपॉन सिक्स आ गया। अब फिफ्टीन और सिक्स का एलसीएम निकाले, कौन सा नंबर है जो दोनों से डिवाइड हो जाएगा, छोटा नंबर तीस, ठीक है। तो इलेवन अपॉन पे टू और हो जाएगा तीस, तो ये आएगा चार प्लस में छः पंच तीस पाँच, तो आएगा इलेवन अपॉन पे टू मल्टीप्लाई नाइन अपॉन पे थर्टी, तो तीन तीन नौ तीन दस, तो जो कि हो गया थर्टी थ्री अपॉन पे ट्वेंटी आपका एस एन निकल के आएगा। तो अगर आपको ए पता हो, डी पता हो और एन पता हो तो एस एन का फॉर्मूला होता है N upon two, two A plus N minus one into D. लेकिन अगर आपको ए एन पता हो तो फिर ए एन का इस्तेमाल करेंगे दूसरा फॉर्मूला कैसे, आइए समझते हैं इस क्वेश्चन के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन टू ये आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान सुनना। अब यहाँ पर आपको एन नहीं पता, ये जो है ना क्या दे रखा है, ये आपको ए एन दे रखा है। तो यहाँ पर ए एन कितना हो गया आपका 84 निकल के आ गया। अच्छा ए कितना हमारे पास सेवन है, डी कितना हो गया द इक्कीस बटा दो, इक्कीस बटा दो माइनस में सेवन, नीचे वन लगा देंगे तो आ गया इक्कीस माइनस में फोर्टीन अपॉन टू, जो कि आपका सेवन अपॉन पे टू निकल के आ जाएगा। डी आ गया seven upon two, A seven है, ए एन एटी फोर है। अब जो सम का फॉर्मूला होता है एस एन, वो होता है ए एन के टर्म पे, एन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए एन होता है। अब लेकिन ए पता है, ए एन पता है, एन पता होगा तो ये तो निकालेंगे। अब एन कैसे निकाले भैया, अब ए एन पता है, डी पता है, ए पता है, तो ए एन का फॉर्मूला यूज करके हम एन निकाल सकते हैं, आपको पता ही है। तो ए एन क्या होता है हमारे पास, ए प्लस में N minus one multiply D आपका ए एन होता है। तो एटी फोर इक्वल टू ए हो गया सेवन प्लस में एन माइनस वन, डी कितना है सेवन अपॉन पे टू निकल के आ जाएगा। तो एटी फोर माइनस सेवन बराबर में N minus one multiply seven upon पे टू, ये इलेवन आ गया। तो इलेवन ये टू नीचे ऊपर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और सेवन डिवाइड हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा एन माइनस में वन, ठीक है, सेवेंटी सेवन सॉरी है, ठीक है। तो हो जाएगा इलेवन खत्म, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू प्लस में वन इक्वल टू आपका एन आ गया, तो एन जो है वो ट्वेंटी थ्री निकल के आ गया। अब एन आ गया तो फिर किसका वेट करना, कर दो फटाफट से। तो एस एन आ गया आपका ट्वेंटी थ्री अपॉन पे टू ए, ए है अपने पास सेवन और ए एन है एटी फोर, और eighty four plus seven ninety one होता है मेरे ख्याल से, तो, तो twenty three upon two multiply ninety one, और अगर हम लोग नाइन्टी वन को ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास निकल के आएगा कितना आएगा बोलो, तीन नौ आठ दस, टू जीरो नाइन थ्री। तो एस एन आ गया आपका two zero nine three upon पे टू, ये आपका जो है एस एन निकल के आ जाएगा। फटाफट जो है इसको आप लोग नोट कर लो, सो that फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ से क्या पता चला, अगर आपको ए एन दे रखा होगा तो वहां पर अगर आपको n पता है, नहीं पता तो n निकाल लेंगे, पता है तो direct S N equal to N upon two A plus A N का इस्तेमाल करके ही आपको करना, जब ए एन पता होगा तब। इसको मिटा रहा हूँ, सेकंड और थर्ड करते हैं, फिर काफ़ी बढ़िया आपको आइडिया मिलने वाला है। चलिए ए आ गया आपका थर्टी फोर, डी आ जाएगा आपका thirty two minus thirty four जो कि आपका माइनस का टू हो जाएगा। आपका ए एन जो है वो टेन निकल के आ गया, एन निकालना पड़ेगा, पहले निकाल लेते हैं। ए एन होता हमारे पास ए प्लस में N minus one multiply D निकल के आता है जी, सबको पता है, बच्चे बच्चा जानता है इसको तो। तो टेन बराबर में ए कितना थर्टी फोर प्लस में एन माइनस वन, डी कितना अपने पास माइनस का टू है, तो टेन माइनस में थर्टी फोर बराबर में N minus one multiply minus का टू। अब दस में से चौंतीस गया तो माइनस का चौबीस अपॉन माइनस का दो equal to N minus one आ गया, ये खत्म। तो बारह प्लस में एक इक्वल टू एन हो गया और एन जो है आपका थर्टीन निकल के आ जाएगा, एन थर्टीन आ गया। एस एन क्या होता है, एस एन होता है हमारे पास एन अपॉन पे टू ए प्लस में ए एन, जब हमें ए एन दे रखा हो तो एन हमारे पास थर्टीन आ गया, टू ए कितना है थर्टी फोर और ए एन कितना टेन दे रखा था हमें, है ना, इसको जोड़ देंगे थर्टीन अपॉन टू आपका आ गया फोर्टी फोर जो कि ट्वेंटी टू आ गया। अब तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, तो एस एन आपका आ गया टू एटी सिक्स निकल के आ जाएगा। सेम ऐसे ही हम लोग थर्ड वाला क्वेश्चन भी कर लेंगे। बिफोर that है ना, आप इसको नोट कर लो, मैं इसको मिटा रहा हूँ। तो ये गया five four three two one go, है ना। बस मेन चीज़ क्या है ना, एंजॉय। मैंने मैंने क्या बोला, मैथ को ना बोर मत बनाओ, चीज़ें समझो आराम से, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, चीज़ों करो बढ़िया से, डेली प्रैक्टिस करो, ईयरफोन लगाओ करो, वीडियोस देखो, नहीं आता मेरे Instagram, ये मेरे Instagram आईडी यहाँ पर पूछो मुझसे, पर करो है ना, इस बार अच्छा मार्क्स लाने। चलो तो हमारे पास ए कितना आ गया, माइनस का फाइव आ गया, डी कितना आ गया, माइनस का एट माइनस में माइनस का फाइव, तो आ गया माइनस का एट प्लस में फाइव, आपका माइनस का थ्री निकल के आ गया डी। अच्छा ए एन कितना है, ए एन आपका माइनस का दो सौ तीस निकल के आ जाएगा। पहले एन निकालो, जरूरत तो पड़नी है, तो ए एन इक्वल टू हो जाएगा ए प्लस में N minus one multiply D निकल के आ गया, तो माइनस का 230 बराबर में माइनस का फाइव प्लस में एन माइनस वन नहीं पता, डी आपका माइनस का थ्री आ जाएगा, तो माइनस का टू थर्टी प्लस में फाइव इधर जाके N plus sorry N minus one multiply minus का थ्री आएगा, तो ये कितना माइनस प्लस माइनस दो सौ तीस में से पाँच गए तो दो सौ पच्चीस आएगा, बड़े में माइनस है तो माइनस में आएगा, ठीक है। तो ये इससे खत्म, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंचे पंद्रह प्लस में वन इक्वल टू एन हो गया और एन आपका सेवेंटी सिक्स निकल के आ जाएगा। एन सेवेंटी सिक्स कोई इशू नहीं है। एस एन क्या होता है, जब आपको ए एन दे रखा हो, एन अपॉन पे टू होता है और ए प्लस में ए एन निकल के आता है, ठीक है। एन कितना है सेवेंटी सिक्स अपॉन टू, अच्छा ए कितना है, ए है हमारे पास माइनस का फाइव और ए एन कितना है, ए एन आ गया प्लस से माइनस का दो सौ तीस निकल के आ गया, अरे बाप रे, ठीक है। तो सेवेंटी सिक्स अपॉन टू हो गया thirty eight multiply by minus five minus का दो सौ तीस, तो आ गया थर्टी एट मल्टीप्लाई माइनस का दो सौ पैंतीस, है ना। तो टू थर्टी फाइव को थर्टी एट से करेंगे तो आठ पंचे चालीस, आठ तीन चौबीस अट्ठाईस, आठ दूनी सोलह सत्रह अट्ठारह, ठीक है, तीन पंचे पंद्रह, तीन तीन नौ और एक दस, तीन दूनी छः और एक सात, तो आ गया जीरो आठ पाँच तेरह नौ, एट नाइन थ्री जीरो। तो माइनस का एट नाइन थ्री जीरो जो है आपका ऐसा निकल के आएगा। आंसर चेक करते चलना साथ साथ में, लगे कोई गड़बड़ है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं पिन कर दूंगा उसको ताकि बाकी बच्चों को दिक्कत ना हो। अब यहाँ पर आपको समझ में आ गया ए एन और डी पता हो तो कैसे सम निकालते हैं, आपको ए एन दे रखा हो तो कैसे निकालते हैं। आई होप अब आपको समझ में आ गया। अब थर्ड क्वेश्चन जो है ना वो काफ़ी अच्छा है। अगर आपको थर्ड क्वेश्चन अच्छे से आ गया, मतलब लगभग लगभग जो है आपको काफ़ी चीज़ समझ में आ गई। अब थर्ड क्वेश्चन करते हैं, उसका दस पार्ट है मेरे ख्याल से, दस ग्यारह पार्ट है। तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर। कह रहा ए दे रखा है, डी दे रखा है, ए एन भी पता है, एन और एस एन निकालना है। तो दो फॉर्मूले हमारे पास है, दोनों का इस्तेमाल करेंगे, जल्दी जल्दी कर चलेंगे। चलिए, तो ए एन होता है हमारे पास ए प्लस में N minus one multiply D होता है। ए एन पचास है, इक्वल टू ए कितना फाइव प्लस में एन माइनस वन डी कितना हो गया थ्री निकल के आ गया। तो पचास माइनस में पाँच equal to N minus one multiply by three, तो हो गया फोर्टी फाइव अपॉन पे three is equal to N minus one हो गया। तो फिफ्टीन प्लस में वन इक्वल टू एन हो गया और एन आपका सिक्सटीन निकल के आ जाएगा। सिंपल, एन सिक्सटीन आ गया। अब आपको एस एन निकालना है, एस एन, एस एन मतलब एन सिक्सटीन है, तो एस सिक्सटीन कितना हो गया, सिक्सटीन मतलब हो गया N upon two, sixteen upon two और टू ए प्लस में N minus one, sixteen minus one into D, ये फॉर्मूला बनेगा ना भाई। अगर एस एन होगा तो N upon two, two A plus N minus one into D, और एस सिक्सटीन होगा तो sixteen upon two, two A plus sixteen minus one into D हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका eight multiply by two A, A कितना है फाइव है अपने पास, प्लस में फिफ्टीन डी कितना हो गया थ्री निकल के आ गया, तो हो गया आठ एकम आठ, पाँच दूनी दस प्लस पंद्रह तो ये पैंतीस, तो ये जाएगा कितना पैंतालीस सौ पंद्रह, तो आपका आ गया एट फिफ्टी फाइव आ गया राइट। तो आठ पंचे चालीस, चालीस चौवालीस, ये आपका एस सिक्सटीन जो है फोर फोर जीरो निकल के आ गया और एन आपका सिक्सटीन निकल के आ जाएगा। वेरी सिंपल। नेक्स्ट टू ये आपके स्क्रीन के ऊपर कह रहा अगर ए सेवन है, ए थर्टीन थर्टी फाइव है, ये पता नहीं क्या है, ए एन नहीं है निकालना, और डी एंड एस थर्टीन निकालना आपको। आसान क्वेश्चन। ए थर्टीन का मतलब थर्टी फाइव, शुरुआत कैसे करनी वो समझो। ए थर्टीन का मतलब होता है एक कम डी, मतलब ए प्लस में बारह डी बोलते हैं, बराबर में थर्टी फाइव निकल के आ गया। अब ए पता है पहले से, तो सेवन प्लस में बारह D equal to thirty five आ गया, तो बारह D equal to thirty five minus में सेवन, तो बारह D equal to twenty eight आ गया, डी आ जाएगा ट्वेंटी एट अपॉन पे बारह, तो फोर सेवन जा फोर थ्री जा, तो डी आ गया आपका सेवन अपॉन थ्री निकल के। अब ध्यान सुनना, आपको निकालना एस थर्टीन, जैसे एस एन होता है हमारे पास एन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए एन, वैसे ही अगर आपको एस थर्टीन निकालना हो तो एन मतलब वैसे अगर आपको एक्स थर्टीन निकालना हो तो आएगा थर्टीन अपॉन पे टू ए प्लस में ए थर्टीन, क्या आएगा थर्टीन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए थर्टीन। ये वाली बात समझ में आ गई, ये समझने वाली बात है, बाकी तो कुछ है नहीं। अब क्या हो गया, एस थर्टीन निकालना है, थर्टीन अपॉन टू, अच्छा ए कितना है, ए आपका सेवन है और ए थर्टीन कितना है थर्टी फाइव है, और थर्टी फाइव और जो है हमारे पास सेवन कितना होगा फोर्टी टू आ गया, तो हो गया thirteen multiply by twenty one, thirteen one जा थर्टीन, छब्बीस सत्ताईस, two seventy three S thirteen निकल के आपका आ जाएगा, जो कि बहुत ही आसान बन गया आप लोग के लिए। नेक्स्ट थर्ड ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर कह रहा ए ट्वेल्व थर्टी सेवन है, डी थ्री है, ए निकालिए और एस ट्वेल्व निकालिए, सेम पीछे जैसा। तो ए प्लस में ग्यारह D equal to thirty seven हो गया, तो ए प्लस में ग्यारह D three equal to thirty seven हो गया, तो ए प्लस में thirty three equal to thirty seven हो गया, तो ए आ गया थर्टी सेवन माइनस में थर्टी थ्री, तो ए कितना फोर निकल के आ गया, ए निकालना तो आसान हो गया। अब एस एन बताया था मैंने, एस एन मतलब होता है एन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए एन होता है, ऐसे ही लिखना है सेम। तो एस ट्वेल्व कितना आ गया बारह बटा दो छः, ए कितना है चार और ए बारह कितना थर्टी सेवन निकल के आ जाएगा ना। तो six multiply by forty one, तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो एस बारह आ गया टू फोर्टी सिक्स निकल के। आसान लग रहा है नहीं लग रहा मुझे कमेंट बॉक्स में पहले बताओ यार, ये बहुत आसान है। नेक्स्ट फोर्थ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर कह रहा है ए थ्री फिफ्टीन दे रखा है, एस टेन इतना है, तो डी और ए टेन बताइए क्या निकल के आएगा। अब यहाँ पर ना दो इक्वेशन बनने वाले हैं, कैसे देखिए, ए थ्री फिफ्टीन का मतलब हो गया ए प्लस में टू डी आपका पंद्रह निकल के आ गया, इक्वेशन फर्स्ट हो गया, ठीक है। एस टेन का मतलब कितना हो गया, एस टेन का मतलब हो गया टेन अपॉन पे टू, ठीक है, और टू ए प्लस में ten minus one multiply D, S N मतलब एन एन चलेगा, टेन मतलब टेन टेन चलेगा। अब एस टेन एक सौ पच्चीस है, तो एक सौ पच्चीस बराबर में कट के पाँच आ गया, टू ए तो टू ए नहीं पता, प्लस में नाइन डी निकल के आ जाएगा, काटेंगे पाँच दूनी दस, पाँच बजे पच्चीस, तो पच्चीस बराबर में टू ए प्लस पे नाइन डी और टू ए प्लस पे नाइन डी इक्वल टू आपका ट्वेंटी फाइव, इक्वेशन नंबर जो है टू निकल के आ जाएगा। दोनों को सॉल्व कर दे क्या, कॉफिशिएंट सेम करने के लिए इसको टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं, तो आ गया टू ए प्लस में फोर डी इक्वल टू तीस, ये मैंने कर दिया। टू ए प्लस पे नाइन डी इक्वल टू पच्चीस, ये दूसरी इक्वेशन हो गई। माइनस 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 खत्म हो गया, माइनस का five D equal to mine plus का फाइव, ठीक, तो डी आपका माइनस का वन निकल के आ गया। अगर डी माइनस का वन है तो ए यहाँ पुट कर दें, तो ए प्लस में टू इंटू माइनस का वन इक्वल टू फिफ्टीन हो जाएगा, A minus two equal to fifteen हो गया, तो ए कितना आ गया फिफ्टीन प्लस में टू आ गया, तो ए आपका सेवनटीन निकल के आ जाएगा। डी निकाला था हमने, निकाल लिया। ए टेन कितना होगा, अच्छा ए टेन मतलब होता है एक कम D, A plus nine D होगा, ठीक है। ए कितना अपने पास सेवनटीन, नाइन, डी कितना माइनस का वन, सेवनटीन में से नाइन गया, मेरे ख्याल से जो है एट निकल के आएगा, एट एंड एट निकल के आएगा, बिल्कुल सही जवाब। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन फाइव ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। थोड़ा फास्ट इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं अब जल्दी, हमें वीडियो लंबी बन रही है, थोड़ा आप भी कॉपरेट करना, अगर फास्ट लग रही है तो पॉइंट जीरो सेवन फाइव में देखना। डी इतना इतना इतना, ओके। एस नाइन गिवन है सेवेंटी फाइव, ओके। एस नाइन का मतलब होता है हमारे पास नाइन अपॉन पे टू, है ना, और टू ए प्लस पे नाइन माइनस वन इंटू पर डी निकल के आ गया, ठीक है, okay. S nine seventy five, seventy five equal to nine upon पे टू, टू ए नहीं पता, और ये हो गया एट डी, डी कितना हो गया फाइव निकल के आ गया इस तरीके से। तो seventy five equal to nine upon पे टू, ये हो गया आपका टू ए प्लस में आठ पंच चालीस निकल के आ गया, टू कॉमन टू कॉमन कर ले क्या? यस कर लेते हैं। Seventy five equal to nine upon पे टू मल्टीप्लाई टू कॉमन करेंगे तो ए प्लस में आपका ट्वेंटी निकल के आ गया, ये खत्म हो गया। Seventy five upon nine minus twenty is equal to A आ जाएगा, तो सेवेंटी फाइव माइनस में नौ दूनी अट्ठारह अपॉन पे नाइन इक्वल टू ए आ गया, मतलब ए जो है आपका minus one zero five upon पे नाइन निकल के आ जाएगा। ये मेरे ख्याल से कटेगा तो तीन तिया नौ, तीन पंचे पंद्रह, तीन तिया नौ, तो ए आ गया आपका माइनस का थर्टी फाइव अपॉन थ्री निकल के, ए निकल गया। अब क्या निकालना, ए नाइन निकालना है। अच्छा ए नाइन का मतलब क्या होता है? ए नाइन का मतलब होता है ए प्लस में एट डी, यही होता है। ए कितना हमारे पास minus thirty five upon three plus में एट डी, डी कितना अपने पास बोलो बोलो फाइव, तो हो गया माइनस का thirty five upon three plus में आठ पहुँचे चालीस, तो आ गया माइनस का थर्टी फाइव प्लस में एक सौ बीस अपॉन पे तीन, जो कि आ गया एटी फाइव अपॉन पे थ्री आपका जो है ए, ए नाइन निकल के आ गया एटी फाइव अपॉन पे थ्री, ठीक है, ये आपका ए नाइन निकल के आ गया। मतलब अगर आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड अच्छे से आ गया इसका तो दिक्कत इसमें आगे आपको नहीं आने वाली। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। ए टू है, डी एट है, एस एन नाइनटी, एन निकालना और ए निकालना। वेरी गुड क्वेश्चन। देखो आपको एस एन दे रखा है, एस एन होता है हमारे पास एन अपॉन पे टू, ठीक है, और टू ए प्लस में N minus one multiply D, ये आपका एस एन होता है। एस एन नाइनटी है तो नाइन्टी बराबर में एन अपॉन टू नहीं पता, टू ए तो ए कितना है टू है, प्लस में एन नहीं पता, डी कितना अपने पास एट हो गया, ठीक है, तो हो गया नाइन्टी इक्वल टू हो गया एन अपॉन पे टू, टू टू जा फोर हो गया, प्लस में एट एन माइनस में एट निकल के आ गया, इसकी मल्टीप्लाई एक बार इसमें एक बार इसमें कर दी, तो नाइन्टी बराबर में हो गया एन अपॉन पे टू, आपका आ गया एट एन माइनस में फोर निकल के आएगा, एट एन माइनस फोर, यह सही है। चार कॉमन कर लेते हैं तो नाइन्टी बराबर में आ गया एन अपॉन पे टू, चार कॉमन कर लेंगे तो आ गया टू एन माइनस वन निकल के आ जाएगा, ठीक। तो दो दूनी चार, दो से काटेंगे पैंतालीस, forty five equal to two N का स्क्वायर माइनस में एन, तो टू एन स्क्वायर माइनस में N minus forty five is equal to zero. This is our quadratic equation. अब Quadratic Equation को सॉल्व करने के पास आपके दो तरीके, आइदर बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला और बाय मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड। आपको चैप्टर मैंने करा रखा है, आपको आता ही है। तो मल्टीप्लाई करने पर माइनस का नाइन्टी वैसे आना चाहिए, माइनस का one, minus ten multiply nine, minus ten plus में नाइन, तो टू एन का स्क्वायर माइनस में टेन एन प्लस में nine N minus forty five बराबर जीरो आ गया। टू एन कॉमन करेंगे एन माइनस फाइव प्लस में नाइन कॉमन करेंगे एन माइनस में फाइव इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो एन माइनस फाइव एक तरफ और टू एन प्लस में नाइन एक तरफ इक्वल टू जीरो। यहाँ से आपका एन फाइव आ गया और यहाँ से आपका एन आ जाएगा माइनस नाइन अपॉन टू। अब कभी एन आपका, मैंने कहा था एन एक नेचुरल नंबर होता है, एन कभी फ्रैक्शन नहीं हो सकता, कभी इंटीजर नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता, आई मीन। तो एन क्या लेंगे, फाइव लेंगे, एन फाइव निकल के आ गया। अच्छा ए एन निकालना है, एन फाइव आ गया, ए फाइव निकालना मतलब तो ए प्लस में फोर डी, ए कितना अपने पास ए टू प्लस में फोर डी कितना अपने पास आठ, आठ चौक बत्तीस, तो टू प्लस में थर्टी टू कितना हो गया आपका ए फाइव आ गया, थर्टी फोर निकल के ऑप्शन तो है ही नहीं है ना, ऑब्जेक्टिव नहीं सब्जेक्टिव है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं सेवन्थ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। अगर ए एट दे रखा है आपको, ए एन सिक्सटी टू है और एस एन दो सौ दस है। This is very important question, इसको मार्क कर लेना I am P करके। जितने क्वेश्चन में भी मैंने I am P लिखा मतलब वो आपके सी बी एस ई में बहुत बार पूछे गए, इसलिए मैंने उसमें I am P mark कराए हैं, तो उसको आप ध्यान से अच्छे से करना। चलिए, तो आपको पता है एस एन क्या होता है। एस एन जब ए एन दे रखा हो वो होता है एन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए एन निकल के आता है, मतलब दो सौ दस बराबर में ए एन कितना है नहीं पता, अपॉन टू, ए कितना है आठ और ए एन कितना है सिक्सटी टू, नहीं ठीक है, तो ये कितना दो सौ दस बराबर में एन अपॉन टू ये हो गया आपका सेवेंटी, ठीक है, और सेवेंटी थ्री जा और थ्री टू सिक्स, एन जो है आपका सिक्स निकल के आ जाएगा, एन आपका सिक्स निकल के आ गया, एन पता है, एट पता है, ए पता है, ए एन पता है, डी निकालना है। Formula A N equal to होता है ए प्लस पे N minus one multiply by D. A N कितना अपने पास, बोलिए बोलिए, ए एन अपने पास कितना है सिक्सटी टू बराबर में ए कितना एट प्लस पे N six minus one two D कितना हो गया अपने पास निकालना है। सिक्सटी टू माइनस में एट इक्वल टू फाइव डी और ये आ गया फिफ्टी फोर अपॉन पे फाइव इक्वल टू डी निकल के आ जाएगा आपका। This is very important and very easy question. इसके बाद वाला और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एट्थ ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। This is very very important question, please note this question as very important, ठीक है, mark this question as very important. तो S N when N A N is given, N upon पे टू आपका होता है ए प्लस में ए एन, ठीक है, ओके। एस एन कितना माइनस का फोर्टीन बराबर में एन कितना हम लोग के पास नहीं पता, अपॉन पे टू, ए कितना हम लोग के पास नहीं पता, ए एन कितना हमारे पास फोर निकल के आ गया, ठीक है। तो माइनस का फोर्टीन इज इक्वल टू हो गया एन अपॉन टू, क्या करें, कुछ कर सकते हैं इसका, कुछ नहीं कर सकते, इसको यहीं पर छोड़ देते हैं इक्वेशन वन मान के, कुछ नहीं कर सकते ना इसका, तो तो इसको इक्वेशन वन मान के हम लोग यहीं पर छोड़ देते हैं, क्योंकि ए भी नहीं पता एन भी नहीं पता, क्या ही करेंगे इसका आप लोग, कुछ नहीं कर सकते। ए दूसरे फॉर्मूले में आ जाओ, ए एन होता हमारे पास ए प्लस में N minus one multiply D होता है। अच्छा ए एन कितना हमारे पास फोर है, ए कितना है नहीं पता, एन कितना है नहीं पता, डी कितना हमारे पास, डी दे रखा आपको दो, ठीक है। तो फोर इक्वल टू हो गया ए प्लस में टू एन माइनस में टू, इधर आ गया फोर प्लस में टू माइनस में two N equal to A, और A equal to six minus में टू एन निकल के आ जाएगा। बोलो बात समझ आई? बिल्कुल आ गई। ए कितना आ गया सिक्स माइनस टू एन आ गया। अब ए की वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं ना, सारा एन के टर्म पे आ जाएगा, तो माइनस का फोर्टीन इक्वल टू जाएगा एन अपॉन पे टू और ए सिक्स माइनस में टू एन प्लस में फोर निकल के आ जाएगा, minus fourteen equal to N upon two, ये हो जाएगा टेन माइनस में टू एन। अब टू कॉमन कर लेते हैं, minus fourteen equal to N upon पे टू, टू कॉमन करेंगे फाइव माइनस में एन आएगा, खत्म। Minus fourteen is equal to five N minus N square, इसको यहाँ पर लाएंगे एन स्क्वायर माइनस में five N minus fourteen equal to zero. कैसे ब्रेक करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया है तो आपको पता है मल्टीप्लाई, मैं यूज, मेरे को अच्छा लगता है मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड, जल्दी हो जाता है वो, इसलिए मैं इसी से करता हूँ। आपकी मर्जी है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से करना चाहो तो आप उससे भी कर सकते हो।
ठीक है। तो minus seven multiply two minus seven plus में टू आएगा, तो आगे एन का square minus seven n plus में टू एन माइनस फोर्टीन बराबर जीरो हो गया। एन कॉमन करो, एन माइनस सेवन प्लस में टू कॉमन करो, एन माइनस सेवन निकल के आ जाएगा इक्वल जीरो। ये सेम सेम हो गया, तो एन माइनस सेवन एक तरफ और एन प्लस टू एक तरफ इक्वल टू जीरो निकल के आ गया। अब यहाँ से एन आ गया आपका सेवन, यहाँ से एन आ गया माइनस टू। आपको पता है एन माइनस टू आ नहीं सकता, एन नेगेटिव होता नहीं, तो एन की वैल्यू क्या लेनी पड़ेगी हमें, एन की वैल्यू हमें सेवन लेनी पड़ेगी और एन निकल गया सेवन। और अगर हमें ए निकालना है तो ए आ जाएगा सिक्स माइनस में टू मल्टीप्लाई बाय सेवन, तो सिक्स माइनस में फोर्टीन, तो ए आपका माइनस का एट निकल के आ जाएगा। तो ए माइनस का एट हो गया, एन आपका सेवन निकल के आ गया। मेरे ख्याल से आपको ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग नाइन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। कह रहा है ए पता है, एन पता है, एस एन पता है, डी निकालना। This is very simple question. तो S N is equal to होता है एन अपॉन पे टू, टू ए प्लस पे N minus one multiply D निकल के आता है। अब एस एन दे रखा वन नाइन्टी टू लिखिए, एन नहीं पता, सॉरी पता है, टू ए, ए दे रखा है थ्री लिखिए, प्लस में N eight minus one D नहीं पता निकालना है, तो डी को डी रहने देते हैं, ठीक है। ये कट के चार हो गया, one ninety two equal to four multiply by six plus में सेवन डी, ठीक है। काटेंगे चार चौक सोलह, चार अठे बत्तीस, माइनस में six equal to seven D, और we can say that seven D is equal to forty two, तो डी कितना आ गया सेवन सिक्स फोर्टी टू, डी सिक्स निकल के आपका आ जाएगा। Last part of this question ये रहा, बहुत लेंदी हो गया मेरे ख्याल से, नहीं कह रहा एल दे रखा ट्वेंटी एट, एस दे रखा one forty four, there are total nine terms, okay. तो एल ट्वेंटी एट है, एस वन फोर्टी फोर है, एन आपको नाइन दे रखा, ए कितना होगा निकालना है। फॉर्मूला बताया था S N is equal to N upon पे टू और ए प्लस में एल होता है, तो वन फोर्टी फोर बराबर में नाइन अपॉन पे टू, ए कितना नहीं पता है, ठीक है। ये कटेगा नौ से, नौ एकम नौ कट जाएगा, नाइन वन जा नाइन, बचा कितना पाँच, nine six fifty four, multiply two equal to A plus में अट्ठाईस, तो बत्तीस माइनस में अट्ठाईस इक्वल टू ए आ गया, ए आपका फोर निकल के आ जाएगा। Find A, let me check the answer. Exactly A हमारे पास फोर निकल के आ गया। तो एक लेंदी पार्ट था क्वेश्चन नंबर थ्री का, हम लोगों ने बड़ी जल्दी से निपटा दिया है। अब हम चलते हैं अपने next question four. Before that पानी पी लेते हैं, गला सूख गया मेरा बहुत ज़्यादा, आप लोग भी रेस्ट कर सकते हो। उसके बाद करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन फोर, ठीक है। काफ़ी लेंदी था यार ये चैप्टर, लेंदी है वैसे, आसान है पर लेंदी है। चलिए नेक्स्ट, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। नेक्स्ट हमारे पास फोर ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। How many terms of the AP this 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 must have be taken to get the sum of six three six? कितने नंबर ऑफ टर्म्स लेने पड़ेंगे सम थ्री सिक्स थ्री सिक्स लाने के लिए? ओके, तो ए आपका नाइन हो गया और डी आपका सेवनटीन माइनस पे नाइन आपका एट निकल के आ गया। एस एन सम दे रखा सिक्स थर्टी सिक्स, आपको एन पूछ रहा है कितना होगा, तो ए डी और एस एन। तो एस एन का फॉर्मूला कितना होता है, एन अपॉन पे टू, ठीक है, और टू ए प्लस पे N minus one multiply by D निकल के आ गया। तो जगह सिक्स थर्टी सिक्स बराबर में एन कितना है हमें नहीं पता, अपॉन टू टू ए, ए कितना एट नाइन है हमारे पास, ठीक है, और प्लस में एन कितना नहीं पता, डी कितना है, डी हमारे पास एट निकल के आ गया। तो six thirty six equal to N upon पे टू और एटीन प्लस में एट एन माइनस में एट निकल के आ गया। तो six thirty six equal to N upon पे टू, एट में से एटीन के टेन आ गया, राइट। तो आपका हो जाएगा टेन प्लस में एट एन निकल के आ जाएगा। आप कॉमन कर लें टू, तो six thirty six equal to N upon पे टू मल्टीप्लाई टू आपका आ गया फाइव प्लस में फोर एन और एक खत्म, तो सिक्स थर्टी सिक्स आ जाएगा आपका फाइव एन प्लस में फोर एन का स्क्वायर। अब हो जाएगा फोर एन का स्क्वायर प्लस में फाइव एन माइनस में six thirty six equal to zero. ये आपका बन गया एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन निकल के आ गया। अब इसके मुझे रूट्स निकालने पड़ेंगे पड़ेंगे, ठीक है। तो कैसे करें, फटाफट से कर लेते हैं। माइनस सिक्स थर्टी सिक्स को अगर फोर से मल्टीप्लाई करते हैं, छः चौक चौबीस, चार तीन बारह, तेरह चौदह, छः चौक चौबीस पच्चीस, माइनस का टू फाइव फोर फोर आना चाहिए मल्टीप्लाई करने पर, वैसे आना चाहिए फाइव निकल के। अब कैसे आएगा वो देखो ध्यान से, वो सोचो कैसे आएगा। फाइव आ जाए और कितना आ जाए, माइनस टू फाइव फोर, कितना होगा ये मेरे ख्याल से, तो फाइव आना चाहिए ना, फोर्टी एट और फिफ्टी थ्री, फोर्टी एट और फिफ्टी थ्री चेक करें, फिफ्टी थ्री और फोर्टी एट, आठ तीन चौबीस, आठ पंचे चालीस चवालीस, चार तीन बारह, चार पंचे बीस और इक्कीस, ये fifty three forty eight, fifty three, क्या टुक्का लगे सही यार। क्वेश्चन करो ना पहले तो आइडिया मिल जाता। फिफ्टी थ्री और फोर्टी एट, फिफ्टी थ्री और फोर्टी एट ये मिल गया, फिफ्टी थ्री और फोर्टी एट, तो फिफ्टी थ्री माइनस में forty eight multiply by fifty three minus में फोर्टी एट, ठीक है। तो फोर एन का स्क्वायर प्लस में फिफ्टी थ्री एन माइनस में फोर्टी एट एन माइनस का six thirty six equal to zero आ जाएगा। क्या कॉमन करें, कुछ भी कॉमन नहीं है इसमें, एन है केवल, तो फोर एन प्लस में फिफ्टी थ्री आ गया। क्या कॉमन करें दोनों पे, बारह कॉमन कर लेते हैं, बारह ही कॉमन होगा, तो फोर एन और आएगा कितना, प्लस में फिफ्टी थ्री निकल के आएगा, इक्वल टू शून्य हो जाएगा। ये सेम सेम हो गया, तो एन फोर एन प्लस में फिफ्टी थ्री आपका एक तरफ हो जाएगा और एन माइनस बारह एक तरफ जीरो, ये वैल्यू काट ही दो, नेगेटिव आएगी, तो एन आपका बारह निकल के आएगा। मतलब बारह टर्म्स अगर होंगे है ना, तो सम जो है सिक्स थर्टी सिक्स निकल के आएगा। आई होप आपको समझ में आ रहा है। नेक्स्ट फाइव फिर आपके स्क्रीन के ऊपर, फाइंड द फर्स्ट टर्म, नहीं the first term of an AP is five, first term AP का फाइव है, लास्ट टर्म ए एन दे रखा आपको फोर्टी फाइव, सम दे रखा एस एन दे रखा आपको फोर हंड्रेड, कह रहा है नंबर ऑफ टर्म कितना होगा और कॉमन डिफरेंस क्या होगा निकालना है। अभी थर्ड क्वेश्चन किया हमने ऐसा बहुत सारे, तो एस एन इक्वल टू होता है हमारे पास एन अपॉन पे टू ए प्लस में ए एन, कब, जब हमें ए एन दे रखा हो, तो ये हो गया चार सौ इक्वल टू एन कितना नहीं पता अपॉन टू ए कितना है फाइव प्लस ए एन कितना है फोर्टी फाइव हो गया, ठीक है। तो फोर हंड्रेड इक्वल टू हो जाएगा एन अपॉन पे टू, ये हो गया आपको कितना फिफ्टी निकल के आ गया।
फिफ्टी आएगा ना, यस। इससे खत्म हो गया, पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, सोलह, तो एन कितना आ गया, सिक्सटीन निकल के आ जाएगा, एन सिक्सटीन आ गया आपका, है ना। अब ए एन वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, क्या होता है, ए प्लस में N minus one multiply D होता है। ए एन पता है फोर्टी फाइव है, ए पता है फाइव है, एन भी पता चल गया सिक्सटीन है और डी हम लोग को नहीं पता, तो फोर्टी फाइव माइनस में five equal to fifteen D हो जाएगा, तो कितना चालीस इक्वल टू फिफ्टीन डी, तो फोर्टी अपॉन पे फिफ्टीन इक्वल टू आपका डी निकल के आ जाएगा, तो पाँच अट्ठे पाँच तिया, तो डी इक्वल टू आपका एट अपॉन थ्री निकल के आएगा। अब हम साथ साथ में आंसर भी चेक कर चलेंगे ताकि गड़बड़ ना हो। यस एग्जैक्टली, बिल्कुल सही आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर go. The first and the last term of an AP is seventeen and three fifty. अरे वाह, कह रहा हमारे पास फर्स्ट टर्म कितना दे रखा है सेवनटीन, लास्ट टर्म ए एन कितना हमारे पास थ्री फिफ्टी दे रखा है। कह रहा कॉमन डिफरेंस नाइन है, how many terms are there, how many terms are there and what is their sum, S N कितना निकल के आएगा। सिंपल है, ए पता है, ए एन डी और एन निकालना है, तो ए एन वाला फॉर्मूला। तो ए एन क्या होता है, ए प्लस में N minus one multiply D A आपका ए एन निकल के आता है। अच्छा ए एन कितना हमारे पास three five zero equal to A कितना है सेवनटीन प्लस में एन माइनस वन डी कितना हमारे पास नाइन निकल के आ गया, तो थ्री फाइव जीरो माइनस में seventeen equal to N minus one multiply by nine आ जाएगा। अब दस में से सात गया तीन आएगा, चार में से गया तीन आएगा, three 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 equal to N, ये कटेगा नाइन से, ये कैसा गंदा सा आंसर आ रहा है, गड़बड़ तो नहीं करी। Three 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 upon nine equal to जाएगा एन माइनस वन, तो नौ तीन सत्ताईस बचा तीन छः हो गया, और सिक्सटी थ्री सेवन नाइन जा नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री है ना, प्लस में वन इक्वल टू एन आ गया, तो एन जो है आपका थर्टी एट निकल के आ गया। ओके थर्टी एट आ गया। कह रहा what is the sum, sum निकालो, सम निकालना है कब, जब ए एन पता हो, तो होता है एन अपॉन पे टू ए प्लस में ए एन होता है, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। तो थर्टी एट अपॉन पे टू, ए कितना है हमारे पास सेवनटीन और ए एन कितना है थ्री फाइव जीरो, ठीक है ओके, तो ओके नाइनटीन मल्टीप्लाई बाय कितना आएगा, जीरो का सात और जीरो सात हो गया, पाँच और छः, थ्री सिक्सटी सेवन आएगा, राइट ओके। तो थ्री सिक्सटी सेवन को हम लोग नाइनटीन से अगर मल्टीप्लाई करें, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, साठ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस और छः कितने होते हैं भाई, थर्टी थ्री होता है, राइट। ओ थ्री सिक्स सेवन, मैथ बहुत कमज़ोर होती जा रही है दिन के दिन मेरी, छः तीन नौ तीन तीन छः है ना, तो सिक्स नाइन सेवन थ्री जो है आपका एस एन निकल के आएगा और आपका एन जो है थर्टी एट है। Let me check the answer, exactly correct answer. Now move to the next question seven, ये आपके स्क्रीन के ऊपर। Find the sum of twenty two term of an AP, S twenty two निकालना है आपको, क्या निकालना है, एस ट्वेंटी टू निकालना है, कितना होगा। इफ डी, डी दे रखा है आपको सेवन और आपको A twenty two, twenty two term दे रखा है वन फोर्टी नाइन। अच्छा ट्वेंटी टू का मतलब क्या होता है जानते हो, एक कम डी, ए प्लस में ट्वेंटी वन डी होता है।
ठीक है, तो ये 149 है। अब डी कितना है, 7 है, तो ए प्लस में 21 मल्टीप्लाई 7 इक्वल टू हो गया 149। तो ए प्लस में सात एकम सात दूनी चौदह, 149 आ गया। ए आ गया 149 माइनस 147, ए आपका जो है 2 निकल के आ गया, ठीक है। अब एस ट्वेंटी टू निकालना मतलब क्या फॉर्मूला होता है, 22 अपॉन पे 2 और ए प्लस में ए ट्वेंटी टू। जैसे एस एन क्या होता है, N upon two A plus A N होता है, ऐसी एस ट्वेंटी टू हो जाएगा twenty two upon two A plus twenty two, ठीक है। तो कितना आएगा अपने पास, इलेवन मल्टीप्लाई ए कितना है अपने पास, two plus A twenty two one forty nine है, तो आपका आ जाएगा इलेवन मल्टीप्लाई बाय वन फिफ्टी वन, तो one five one one five one one six six one, तो आगे आपका S twenty two equal to one six six one निकल के आ जाएगा। आई होप आप सभी को बड़े आराम से ये चीज़ें समझ में आ रही हैं। अब आंसर चेक करते हैं, एग्जैक्टली सही जवाब है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन 8 ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। Find the sum of first 51 term of an AP whose second term and third term are given. अरे अरे कितना आसान क्वेश्चन है। कह रहा है सेकंड टर्म दे रखा है, सेकंड टर्म दे रखा है 14, मतलब ए प्लस में ए कम डी इक्वल टू 14, इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया। और थर्ड टर्म ए थ्री दे रखा आपको 18, ए थ्री मतलब ए प्लस में टू डी आपको 18 दे रखा है सेकंड टर्म, ठीक है। क्या निकालना है, एस फिफ्टी वन निकालना है। अभी कर देता 2 मिनट में, है ना। लाइन खींचो, माइनस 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 खत्म हो गया, माइनस का डी इक्वल टू माइनस का 4, डी आपका प्लस का 4 निकल के आ जाएगा। ये वाली बात भी समझ में आ गई है ना, चेक कर चलना। डी अगर 4 आ गया यहाँ पुट करते हैं तो ए प्लस में 4 इक्वल टू 14 हो गया, तो ए आ गया आपका 14 माइनस 4, तो ए जो है आपका वो 10 निकल के आ जाएगा। आ गया 10, ए कितना आ गया 10 निकल के आ गया। एस फिफ्टी वन का मतलब हो गया अपने पास फिफ्टी वन अपॉन पे टू, टू ए, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, फॉर्मूला लिख रहा हूँ, प्लस में फिफ्टी वन माइनस वन, ठीक है, इंटू डी कितना हो गया, डी आपका 4 हो गया, तो फिफ्टी वन अपॉन पे टू, ये आपका आ गया 20 प्लस में पचास, इक्यावन में से गया पचास चौके दो सौ होता है मेरे ख्याल से तो, ठीक है। तो फिफ्टी वन अपॉन पे टू इंटू पर दो सौ बीस, ये आएगा वन वन जीरो, तो fifty one multiply one one zero, तो fifty one fifty one five six one हो गया, 5610 आपका एस फिफ्टी वन निकल के आएगा। Let me check the answer, 56105, yes बिल्कुल सही है। आप सभी को मेरे ख्याल से ये समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन 9 ये आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। If the sum of first 7 term of an AP is 49, that of 17 term is 289, find the sum of n term. This is most important question, very very important, please mark it as important please, क्योंकि ये आपके सीबीएसई में बहुत पूछा गया। कह रहा है सम ऑफ 7 टर्म, मतलब आपको एस सेवन दे रखा है 49, ठीक है, और 17 आपको एस सेवनटीन दे रखा है 289, कह रहा है एस एन कितना होगा वो आपको निकालना है। देख लो एस सेवन दे रखा है, 17 दे रखा है, एस एन निकालना है, आसान है वैसे। एस सेवन फोर्टी नाइन का मतलब कितना होता है, एस सेवन का मतलब हो गया अपने पास सेवन अपॉन पे टू, टू ए प्लस में seven minus one multiply D, यही होना चाहिए। ये 49 है तो 49 बराबर में सेवन अपॉन पे टू, टू ए प्लस में सिक्स डी आपका निकल के आ जाएगा। सेवन सेवन जब forty nine equal to one upon two, two common कर लेंगे ए प्लस में थ्री डी आ जाएगा, इससे खत्म। तो ए प्लस में three d equal to seven, this is our first equation. एक इक्वेशन यहाँ से बन गई, एक यहाँ से बन जाएगी। एस सेवनटीन, एस सेवनटीन का मतलब हो गया सेवनटीन अपॉन पे टू, ठीक है, टू ए प्लस में seventeen minus one multiply d निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो एस सेवनटीन दे रखा है टू एटी नाइन बराबर में सेवनटीन अपॉन पे टू, है ना, और टू ए प्लस में सिक्सटीन डी निकल के आ जाएगा। अब सेवनटीन सेवनटीन हो गया, equal to one upon two, two common कर लीजिए तो आ गया ए प्लस में एट डी, ठीक है, खत्म। तो ए प्लस में ए प्लस में एट डी इक्वल टू सेवनटीन आ गया, इक्वेशन नंबर टू निकल के आपका यहाँ पर आ गया। अब दोनों को सॉल्व करेंगे, ए और डी पता चल जाएगा, फिर तो कुछ भी निकलवा लो यार, ये खत्म, माइनस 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 ये खत्म, माइनस का five d equal to minus का टेन आ गया, डी आपका टू निकल के आ गया। अगर डी टू निकल के आ गया है, यहाँ पुट कर देते हैं, ए प्लस में three into two equal to seven हो जाएगा, ए प्लस में सिक्स इक्वल टू सेवन हो गया, ए आपका जो है वन निकल के आ गया, ए वन हो गया, डी आपका टू निकल के आ जाएगा। अब क्या निकालना है, एस एन निकालना है। अच्छा एस एन निकालना, ठीक है भैया। एस एन क्या होता है, एन अपॉन पे टू और ए प्लस में n minus one multiply d, यही तो होता है, ठीक है। एन हमें नहीं पता है और ए कितना अपने पास वन प्लस में एन माइनस वन, डी कितना हो गया टू निकल के आ गया, ठीक है, तो हो गया एन अपॉन पे टू। अच्छा ए कितना आया भाई, चलो चेक करते हैं, तो आ गया वन प्लस में टू एन माइनस में टू निकल के आ जाएगा, ठीक है। कुछ गड़बड़ हुई है क्या, डी आया टू निकल के, तो ए प्लस में थ्री टू या सिक्स, चेक करना। अच्छा टू ए होता सर, टू ए होता तो ये टू ए अकाउंट कट क्यों नहीं रहा, टू ए टू कैंसिल हो गया, तो आ गया एन अपॉन पे टू मल्टीप्लाई टू एन, अब इससे एन से एन गया तो S n n into n बन गया एन स्क्वायर, तो आपका सम जो है वो एन स्क्वायर निकल के आ जाएगा, सिंपल है, ठीक है। नेक्स्ट टेन ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। ओके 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 ओके, अब काफ़ी अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू हो गए हैं आने, अब आपको थोड़ा ध्यान लगाना पड़ेगा, ठीक है। अभी तक आपको एपी दे रखी थी, चीज़ें पूछा था, आपको ए एन ए डी दे रखी थी, चीज़ें पूछा था। अब क्या ना यहाँ पर एपी खुद से बनानी पड़ेगी, जनरल टर्म दे रखा है, कैसे बनाते हैं, इंपॉर्टेंट बन जाता क्वेश्चन। कह रहा हमारे पास ए एन अगर दे रखा है थ्री प्लस में फोर एन, कह रहा है find the sum of first fifteen term, तो इनके पंद्रह टर्म का सम निकालिए। वो तो तब निकालेंगे ना जब सब एपी पता हो, तो एपी कैसे निकालना है। अगर आपको ए एन पता है थ्री प्लस में फोर एन, यार एक बात बताओ मैंने क्या करा, एन की वैल्यू वन पुट कर दी तो ए वन नहीं आ जाएगा, थ्री प्लस में फोर इंटू वन आपका थ्री प्लस में फोर आपका सेवन निकल के आ गया, ए फर्स्ट टर्म निकल के आ गया। ऐसी एन को अगर मैं टू पुट कर दूं तो आ गया ए टू कितना आएगा हमारे पास थ्री प्लस में फोर मल्टीप्लाई टू नहीं आ जाएगा, तो आ गया थ्री प्लस में एट आपका आठ तीन ग्यारह आ जाएगा यार। एक और कर लेते हैं, एन थ्री कर लेंगे तो ए थ्री आपका आ जाएगा कितना, थ्री प्लस में फोर इंटू पर थ्री, चार तीन बारह, तो तीन प्लस में बारह कितना पंद्रह निकल के आ गया। तो यहाँ से ए पी बन गई हमारे पास, कौन सी ए पी बन गई, seven comma eleven comma fifteen and dot dot dot, ये बन गई ए पी। ए पी निकालनी अगर आपको आ गई फिर तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है। हमें निकालना एस फिफ्टीन, तो ए आपका यहाँ पर सेवन आ गया है, डी आपका ग्यारह में से सात गया चार निकल के आ गया, ठीक है। और क्या दे रखा है आपको, एन फिफ्टीन दे रखा है, आपको एस एन निकालना है, तो एस एन कितना हो जाएगा, एस एन होता है हमारे पास एन अपॉन पे टू और टू ए प्लस पे n minus one multiply d आपका होता है। तो एन कितना है फिफ्टीन अपॉन पे टू, टू ए, तो ए कितना है सेवन है, प्लस में एन माइनस वन मतलब फिफ्टीन माइनस वन, डी कितना है फोर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो fifteen upon two, seven two जा फोर्टीन प्लस में पंद्रह में से एक गया चौदह, चौदह चौक कितना होता है फिफ्टी सिक्स होता है, राइट, फिफ्टी सिक्स शायद, चौदह, ठीक है, चार सोलह, हाँ फिफ्टी ठीक है। तो फिफ्टीन अपॉन टू कितना आ गया अपने पास, fifty six plus fourteen seventy होता है, तो thirty five, fifteen multiply thirty five, तो पंद्रह पंचे पीचा, पंद्रह पंचे पिचहत्तर, पंद्रह पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, पचास, इक्यावन, बावन, फाइव ट्वेंटी फाइव आपका ऐसा निकल के आ जाएगा। समझ में आया क्या करना है? तो पहले आपने क्या करना है, फटाफट से एन की वैल्यू वन पुट करनी है, फिर टू पुट करना है, फिर थ्री पुट करना है, फोर पुट करना है। आपने एपी बना ली, एपी बनाने के बाद फिर तो सारा काम भी हो जाएगा बड़े आराम से। अब नेक्स्ट इसी का सेकंड पार्ट मैं करके बताता हूँ, इसको नोट कीजिए, मैं सारा मिटा रहा हूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी वैसे ही करना फटाफट से। ए एन दे रखा आपको नाइन माइनस में फाइव एन, तो क्या करेंगे n equal to one put कर देंगे, तो ए वन आ जाएगा आपका नाइन माइनस में फाइव इंटू वन, आपका नाइन माइनस फाइव फोर निकल के आ जाएगा, ठीक है। ऐसी एन को टू पुट कर देंगे तो ए टू आ जाएगा आपका नाइन माइनस में फाइव मल्टीप्लाई टू, जो कि आ गया नाइन माइनस में टेन इक्वल टू माइनस का वन निकल के आ जाएगा, ठीक है। देखते चलना, एन अगर थ्री पुट कर देंगे तो ए थ्री कितना आएगा आपका नाइन माइनस में फाइव मल्टीप्लाई थ्री, जो कि नाइन माइनस में पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में से नौ गए, पंद्रह में से नौ गए, माइनस का छः आते क्या, माइनस छः निकल के आ गया। तो यहाँ पर आपकी एपी बन गई, क्या बन गई एपी, वो बन गई आपकी फोर कॉमा माइनस का वन कॉमा आपका माइनस का सिक्स, ऐसे आपका एपी बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। एस फिफ्टी निकालना है, ए आपका फोर हो गया, डी कितना आ गया minus one minus four minus का फाइव डी आ गया, एन आपका फिफ्टीन है, सम निकालना है जी, तो आराम से निकाल देते हैं। एस एन कितना होता है हमारे पास, एन अपॉन पे टू, ठीक है, टू ए प्लस में n minus one multiply d निकल के आता है, तो एन कितना है फिफ्टीन अपॉन पे टू, टू ए, ए हमारे पास फोर है, प्लस में एन माइनस वन नहीं पता, नहीं फिर फिफ्टीन है ना, तो कैसे, ऐसे कैसे नहीं पता यार, ऐसे कैसे नहीं पता, ये फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अपने पास फिफ्टीन माइनस वन, डी कितना अपने पास, डी आपके पास हो गया माइनस का पाँच, ठीक है, ओके। तो हो गया फिफ्टीन अपॉन पे टू, चार दूनी आठ हो गया, ठीक है, और माइनस माइनस ही आएगा ये, चौदह इंटू पाँच, चौदह इंटू पाँच, पाँच हो गए बीस, सत्तर आएगा, सत्तर, ठीक है। तो हो जाएगा अपने पास फिफ्टीन अपॉन पे टू और इंटू पर माइनस का सिक्सटी टू, तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई माइनस का थर्टी वन है ना, तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, छियालीस, माइनस का फोर सिक्सटी फाइव निकल के आ गया आपका एस एन। चेक करता हूँ इसका आंसर, फिर आगे बढ़ते हैं। टेंथ का आंसर हमारे पास है माइनस का फोर सिक्सटी फाइव, बिल्कुल सही जवाब है। अब मुझे बताओ क्या ये क्वेश्चन कभी परेशान करेगा? ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है, एक तो ए एन दे देगा एन टर्म तक का, ये आपको एस एन दे देता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन एस एन वाला है, वो कैसे करते हैं वो थोड़ा और इंटरेस्टिंग, वो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, वो आपके सीबीएसई में भी काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। तो थोड़ा पानी पी लेता तब तक, ठीक है।
चलिए ध्यान से सुनना पहले। अगर आपको अगर एस सम दे रखा है एन टर्म तक का, S N, S N given है आपको फोर एन माइनस में एन स्क्वायर, ठीक है। What is its first term, पहला टर्म क्या होगा जो कि एस वन ही है, उन्होंने खुद बोल दिया एस वन क्या होगा। What is the sum of first two term, दो टर्म का सम क्या होगा, सेकंड टर्म क्या होगा, थर्ड टर्म क्या होगा, टेंथ टर्म क्या होगा और एंथ टर्म क्या होगा। ये सारी बातें पूछा है, ये सारी बातें हम बता पाएंगे अगर एपी बना ले तो। अब एपी कैसे बनाना ये ध्यान सुनना। तो पहले हम क्या करेंगे, सेम वही कहानी है, एन की वैल्यू क्या है, एन इक्वल टू वन पुट करेंगे तो एस वन आ गया फोर इंटू वन माइनस में वन का स्क्वायर, तो फोर माइनस वन आपका थ्री निकल के आ गया। अच्छा एक बात हो, एक नंबर का कोई सम होता है क्या? नहीं होता। तो एस वन का मतलब ए वन ही है, ए ही है, तो आपका फर्स्ट टर्म एपी का निकल के आ गया। अच्छा एन इक्वल टू पुट करो तो क्या निकल के आएगा, यहाँ पर ए वन जो है आपका वो थ्री निकल के आ गया, ठीक है। S one equal to A one होता है, ये नोट कर लेना। अच्छा एस टू पुट करूँ तो एस टू मतलब सम ऑफ टू नंबर, दो नंबर को जोड़ने पर क्या आएगा, फोर इंटू टू माइनस में टू का स्क्वायर, तो एट माइनस में फोर इक्वल टू फोर। इसका मतलब sum S two, S two four का मतलब है दो नंबर को, दो टर्म को जोड़ने पर आपका फोर निकल के आया है। दो टर्म कौन कौन सा, मतलब ए वन प्लस में ए टू को जोड़ने पर आपका फोर आया है, और ए वन तो थ्री है, तो ए टू कितना आ जाएगा यार, ए टू पता चल गया हमारे पास फोर माइनस में थ्री, आपका ए टू वन निकल के आ गया, काम हमारे पास बन गया है। तो एपी कैसे बनेगी, आपकी एपी बन जाएगी, बोलो एपी कैसे बनने वाली है, आपकी एपी बनेगी कैसे, आ, हमारे पास जो है पहला टर्म थर्ड आ गया, फिर वन आया, कितना गैप है, टू कम हो रहा है, तो टू एक में दो कम करेंगे तो माइनस का वन आएगा, ऐसे करके, और फिर दो और कम कर दो, है ना, वन माइनस में टू तो माइनस का थ्री, तो ऐसे जो है आपकी एपी आगे बढ़ती चली जाएगी। तो हमने एपी यहाँ पर निकाली, सबसे इंपॉर्टेंट ये था एपी निकालना, तो ये आप ध्यान रखना। एस टू का मतलब होता है ए वन प्लस में ए टू, एस टू का मतलब सम ऑफ टू टर्म, मतलब ए वन प्लस में ए टू आपका फोर दे रखा है, ए वन कितना है एस वन के बराबर ही होता है, वो हमने कर लिया। अब क्या पूछा है, what is the first term, three हो गया, what is the sum of second two term, sum of two term four हो गया, अभी निकाल दिया। What is second term, second term one है, निकाल दिया। Find the third term, third term निकाल दिया, माइनस वन है। टेंथ टर्म निकालना है, ठीक है, तो टेंथ टर्म निकालते हैं आगे के। तो आपको तो एपी में ए थ्री दे रखा है, डी आपका वन माइनस थ्री माइनस का टू दे रखा है, आपको टेंथ टर्म निकालना है, मतलब ए प्लस में एक कम डी, नाइन डी निकालना है। ए कितना है थ्री प्लस नाइन डी कितना हो गया, माइनस का टू हो जाएगा, और थ्री माइनस में एटीन कितना हो गया, माइनस का फिफ्टीन, आपका टेंथ टर्म आपका माइनस का फिफ्टीन निकल के आ जाएगा। कह रहा है एंथ टर्म भी निकाल दो फिर, तो लगा देते हैं। तो ए एन आ गया अपने पास, A plus N minus one D निकल के आ गया। ए कितना अपने पास three plus N minus one, D कितना अपने पास माइनस का टू, तो थ्री माइनस में टू एन प्लस में टू जो कि हो गया फाइव माइनस में टू एन, ये आपका ए एन निकल के आ जाएगा। I think आप सभी को बहुत अच्छे से ये चीज़ें समझ में आ गई हैं। अगर इंजॉय कर रहे हो आप लोग मेरे साथ साथ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मेरा उत्साह ज़रूर बढ़ाना, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट लिखना ज़रूर, है ना। मैं कमेंट पढ़ता हूँ, काफ़ी अच्छा लगता है। कोई भी यूट्यूबर अगर वीडियो डालता है ना तो उसका रिस्पॉन्स ज़रूर देखता है कि बच्चों को कितनी पसंद आई है, कितने लाइक्स आए हैं, कितने कमेंट्स आए हैं, बच्चे क्या बोल रहे हैं। तो इसलिए आप सभी अगर वीडियो अच्छी लगेगी लाइक करके अच्छे अच्छे कमेंट लिख देना। कुछ बुरा भी लगा हो वो भी बता देना ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको सुधार सकूं। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेल्व ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। Find the sum of first forty positive integers divisible by six. अच्छा एपी बनानी पड़ेगी। पहला नंबर जो कि छह से डिवाइड होगा छह ही होगा, दूसरा बारह, तीसरा अट्ठारह, डॉट डॉट, चालीसवां नंबर क्या होगा, सिक्स मल्टीप्लाई फोर्टी, दो सौ चालीस, है ना भाई। पहला पॉजिटिव छः, दूसरा बारह, कैसे निकाला छः दूनी बारह, तीसरा छः तीन अठारह, चौथा छः चौक चौबीस, तो चालीसवां छः इंटू चालीस दो सौ चालीस। चलिए तो ए आपके पास सिक्स आ गया, ठीक है, डी आपके पास सिक्स दे रखा है, है ना, और आपके ए एन दो सौ चालीस आपके पास दे रखा है, और आपको एन दे रखा है फोर्टी। क्या निकालना है, सम निकालना है। एस एन क्या होता है हमारे पास, एन अपॉन पे टू ए प्लस में ए एन होता है जब ए एन गिवन हो। ए एन कितना अपने पास फोर्टी अपॉन टू, ए कितना हो गया सिक्स प्लस ए एन कितना है टू फोर्टी दे रखा है, तो हो गया twenty multiply by two forty six, और हो जाएगा अपने पास दो छिक बारह, चार दूनी आठ और एक नौ दो चार, फोर नाइन टू जीरो आपका सम निकल के आएगा। Let me check the answer, four nine two zero कहाँ चले गए, यस सही बिल्कुल है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टीन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। Find the sum of the first fifteen multiple of eight. शुरुआत के पहले पंद्रह मल्टीपल का सम कितना होगा। पहला मल्टीपल आठ एकम आठ, दूसरा मल्टीपल आठ दूनी सोलह, तीसरा मल्टीपल आठ तीन चौबीस, पंद्रहवा पंद्रह इंटू आठ मेरे ख्याल से कितना होता है एक सौ बीस होता है, राइट, हाँ एक सौ बीस होता है, तो एक सौ बीस आ गया। सेम वही क्वेश्चन था। ए आपका एट हो गया, डी आपका सोलह में से आठ गया, आठ आ गया, ए एन आपका एक सौ बीस दे रखा है, एन आपको पंद्रह दे रखा है, और एस एन पूछ रहा है, सम पूछ रहा है कितना होगा। तो पता है एस एन इक्वल टू क्या होता है, एन अपॉन पे टू ए प्लस में ए एन, जब ए एन दे रखा हो, ठीक है, तो एन कितना है फिफ्टीन अपॉन टू, ए कितना हो गया एट हो गया, ए एन एक सौ बीस निकल के आ गया, तो फिफ्टीन अपॉन पे टू मल्टीप्लाई बाय एक सौ अट्ठाईस है ना, तो टू सिक्स फोर, तो आ गया फिफ्टीन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर, तो पंद्रह चौके साठ, पंद्रह छिक नब्बे छियानवे, नाइन्टी सिक्स, नाइन सिक्स जीरो निकल के आएगा आपका sum. Let me check the answer, exactly correct answer है। तो आई थिंक आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन फोर्टीन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। Find the sum of the odd numbers between zero to fifty. Zero से पचास के बीच में जितने भी ऑड नंबर्स होते हैं ना उनका सम निकालना है। अब सुनिए कैसे, एपी क्या बनी, एक तीन पाँच सात, कुल कुल कितना फोर्टी नाइन, ये आपकी एपी हो गई। <laughs> ए आपका वन हो गया, डी आपका टू आ गया, ए एन आपका फोर्टी नाइन आ गया। अब जीरो से पचास के बीच में पचास नंबर पे पच्चीस ऑड होते हैं, पच्चीस इवन होते हैं, तो यहाँ पर एन निकालनी जरूरत नहीं है, आपको अंडरस्टूड है। एन कितना आ गया, एन तो भाई पच्चीस ही रहेगा, तो क्या निकालना, सम निकालना। एस एन कितना होगा आपको पूछ रहा है, तो सम निकालेंगे एस एन, वो हो गया एन अपॉन पे टू, ए प्लस में ए एन हो गया, ठीक है। अब एन कितना है हमारे पास ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, ए कितना है वन प्लस ए एन कितना हमारे पास फोर्टी नाइन है, तो हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन पे टू, फोर्टी नाइन पे वन जोड़ेंगे पचास हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पच्चीस पच्चीस दो सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, सॉरी एस एन आपका छः सौ पच्चीस निकल के आ जाएगा, ठीक है। फोर्टीन क्लियर हो गया।
अब बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन 15 ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। फाइनली हमारे पास जो है हम लोगों ने 14 तक कर लिया है। जो बच्चे सीबीएसई में अपीयर होना चाहते हैं इस साल, उनमें ये डिलीट है, जो ये हमारे पास वर्ड प्रॉब्लम्स हैं इस चैप्टर के सम वाले, वो डिलीट है, वो ना करे तो चलेगा। लेकिन वैसे ही मैं कह रहा हूँ कि अगर क्या कहते हैं मैथ लेनी है ना आगे जाके, तो मैं तो कहूँगा कुछ नहीं, 7-8 चैप्टर है उसमें क्या डिलीट डिलीट खेल रहे हो, सारा पढ़ लो, आगे मैथ ही तो लेनी है। जिनको मैथ लेनी नहीं, नहीं लेनी वो ये स्किप कर सकता है। नेक्स्ट 15 ध्यान सुनेंगे। अब ये ऐसे क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, पता है, इतना मुश्किल भी नहीं होता। A contract on construction job specify a penalty for delay of completion beyond a certain date as follows: 200 for the first day, 250 for the second day, 300 for the third day, etc. The penalty was each succeeding day being rupees 50 more than the preceding day. How much money the contractor has to pay as penalty if he has delayed the work of 30 day? Okay. कह रहा अगर कॉन्ट्रैक्टर एक कॉन्ट्रैक्ट कर, काम कर रहा है, है ना, उसको अगर एक दिन लेट करता है तो उसको 200 रुपये करने पड़ेंगे, 2 दिन लेट करता है तो 250 रुपये करने पड़ेंगे। कह रहा अगर वो 30 दिन लेट कर दे, अगर वो 30 दिन लेट कर दे तो कितना रुपये उसे पे करना पड़ेगा, आपसे पूछ रहे हैं। तो आसान है, पहले एपी बना लेते हैं, सम निकालना है। एपी क्या बनेगी बताइए। पहला नंबर 200, फर्स्ट डे 200, सेकंड डे 250, फिर 300, ऐसे करते करते उसको 30 दिन तक निकालना है। तो ए आपका 200 निकल के आ गया, डी आपका 50 है, एन आपका कितना है 30 निकल के आ गया। एस एन निकालना कितना आसान हो गया। क्या होता है एस एन? एस एन होता है हमारे पास एन अपॉन पे टू, टू ए प्लस में एन माइनस वन मल्टीप्लाई डी निकल के आता है, ठीक है। एन कितना है हमारे पास 30 अपॉन पे दो, टू ए, ए कितना हो गया 200 हो गया, है ना, प्लस में 30 माइनस वन इंटू डी कितना हो गया भाई, डी 50 दे रखा है, सही है ना। तो 15 मल्टीप्लाई बाय 400, ठीक है, और प्लस में 29 मल्टीप्लाई 50। अब 29 को 50 से करेंगे तो 400 प्लस में फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, पाँच दूनी दस चौदह, वन फोर फाइव जीरो निकल के आएगा। तो 15 मल्टीप्लाई बाय ये हो गया 400, है ना, चार चार आठ सौ पचास, ये आ गया मेरे ख्याल से। अब 15 करना है इससे मल्टीप्लाई, तो 1850 मल्टीप्लाई बाय 15, चेक करते कितना आएगा, 0 25 40 42 9, तो 1850 0 5 7 17 27750। तो आपका सम आएगा एस एन 27750 निकल के आएगा। कैलकुलेशन फास्ट करना बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखना, प्रैक्टिस इतनी करो। इसको करते मैंने अभी तक कैलकुलेटर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया इस चैप्टर में, मैंने इस पूरे चैप्टर में पूरी कैलकुलेशन खुद से करी है ताकि आपको भी एक अच्छा कॉन्फिडेंस मिले कि सर कर रहे हैं तो हम भी कर सकते हैं। अगला चलते हैं 16 ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। A sum of rupees 700 is to be used to give 7 cash prize to student of a school for their overall academic performance. If each price is rupees 20 less than its preceding price, find the value of each price. कह रहा है कि स्कूल में 7 बच्चों को 700 रुपए डिवाइड किए जाएंगे। कितना बढ़िया स्कूल है, 700 रुपये 7 बच्चों में, बाप रे इतनी बड़ी रकम, गरीब कहीं के। तो 700 रुपये जो है सात बच्चों में डिवाइड कर रहे हैं, और हर अमाउंट जो दूसरे बच्चों को जाएगा वो पहले वाले के मुकाबले बीस कम होगा। बना लेते हैं एपी, कितने झंझट ही नहीं है। देखो मान लो पहले वाले बच्चे को ए ए चला गया, दूसरे वाले को क्या जाएगा उससे बीस कम, तीसरे वाले को उससे और बीस कम, तो ऐसे आपकी एपी कहानी चलेगी, ठीक है। ये एपी हो गया आपका। अब ध्यान सुनना, तो फर्स्ट टर्म कितना आ गया आपका, फर्स्ट टर्म जो है ए, वो आपका ए ही आ गया। कॉमन डिफरेंस डी कितना आ गया, ए माइनस ट्वेंटी माइनस में ए, ए से खत्म हो गया, माइनस का ट्वेंटी आपका कॉमन डिफरेंस निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब आपको एन कितने बच्चों में बांटना है, सात, और सम कितना दे रखा है, सम आपको सात सौ दे रखा है, ठीक है। अब बताइए इंटरेस्टिंग क्या हो जाएगा, एस एन होता हमारे पास एन अपॉन पे टू और टू ए प्लस में N minus one multiply D निकल के आता है। एस एन सात सौ हो जाएगा बराबर एन अपॉन टू, एन कितना है सेवन अपॉन पे टू, टू ए, ए कितना हमारे पास ए तो ए ही है, प्लस में N minus one, seven minus one, D कितना है माइनस का ट्वेंटी निकल के आ जाएगा, ये मल्टीप्लाई में, ठीक है, ऐसे। तो ये हो गया कितना सौ, तो हंड्रेड बराबर में वन अपॉन पे टू और हो जाएगा अपने पास टू ए माइनस में एक सौ बीस, हो गया दो सौ प्लस में एक सौ बीस इक्वल टू टू ए आ गया, और टू ए इक्वल टू आ गया तीन सौ बीस, तो ए आ गया आपका एक सौ साठ निकल के। इसका मतलब फर्स्ट प्राइस एक सौ साठ रुपए का दिया था। अरे वाह, फर्स्ट आने क्या पता एक सौ साठ रुपए, भाई साहब शर्म आनी चाहिए यार, फीस इतनी ले लेते हैं स्कूल वाले, प्राइस देखो तो एक सौ साठ रुपए दिए फर्स्ट प्राइस, दूसरा प्राइस बीस कम है तो फर्स्ट प्राइस कितना हो गया एक सौ साठ, सेकंड प्राइस कितना हो जाएगा बीस कम एक सौ चालीस, थर्ड प्राइस कितना हो जाएगा एक सौ बीस, फोर्थ प्राइस कितना हो जाएगा एक सौ हो जाएगा, फिफ्थ प्राइस कितना हो जाएगा अस्सी, और सिक्स प्राइस कितना हो जाएगा साठ, और सेवन्थ प्राइस कितना हो जाएगा चालीस रुपये। तो देखा जाएगा माँ माँ पता मेरे को प्राइस मिला स्कूल से इतना बड़ा अमाउंट, कितना चालीस रुपये लेके आया हूँ मैं, कहीं क्या है बेटा चालीस रुपये मतलब हद हो। समझ आया क्वेश्चन नहीं आया। नेक्स्ट चलते हैं अब सेवनटीन, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर go. In a school student thought, कितना टाइम हो गया, okay. In a school student thought of planting trees in and around the school to reduce air pollution. It was decided that the number of trees that each section of each class will plant will be same as the class oh in which they are studying. Oh. Example, a section of class first will plant one tree, a section of class two will plant two trees, so on till twelve. There are three section of each class. How many trees will be planted by the student? कह रहे हैं बारह क्लास के बच्चे हैं, एक क्लास के बच्चे, फर्स्ट क्लास के बच्चे एक प्लांट लगाएंगे और एक क्लास में तीन सेक्शन है, मतलब समझ रहे हो, हर एक क्लास के तीन तीन सेक्शन है और एक क्लास का बच्चा एक पौधा लगाएगा, फर्स्ट क्लास के बच्चे एक ही पौधा लगाएंगे, सेकंड क्लास का जो मतलब वो है हमारे पास क्लास है वो दो पौधे लगाएगी, थर्ड क्लास तीन पौधे लगाएगी, फोर्थ क्लास चार पौधे लगाएगी, और हर क्लास में तीन तीन सेक्शन है। ध्यान सुनना, एपी कैसे बनेगी, बहुत जरूरी, एपी कैसे बनेगी। पहली क्लास का बच्चा, पहली क्लास जो है एक पौधा लगाएगी और तीन सेक्शन है तो तीन हो गया। दूसरी क्लास का बच्चा दो पौधे लगाएंगे और तीन सेक्शन है तो तीन दूनी छह बन गया। तीसरी क्लास तीन पौधे लगाएगी, तीन सेक्शन, तीन तीन नौ बन गया, ऐसे चलता रहेगा। बारहवीं क्लास के बच्चे बारह पौधे लगाएंगे बारह क्लास जो है बारह बारह पौधे लगाएंगे और तीन सेक्शन बात है छत्तीस निकल के आ जाएगा, सही है। ए कितना हो गया थ्री और डी कितना हो गया सिक्स में थ्री गया थ्री, और ए एन कितना हो गया थर्टी सिक्स हो गया, एन कितना अपने पास बारह बच्चे हैं, ऐसा निकालना है। तो सम कितना आता है एन अपॉन पे टू और ए प्लस में ए एन निकल के आ गया, एन कितना है एस एन आ गया आपका बारह बटे पर दो, ए कितना है थ्री प्लस ए एन कितना है थर्टी सिक्स आ गया, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय थर्टी नाइन तो आ गया सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, छः तीन अट्ठारह, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, तो टू थर्टी फोर जो है प्लांट लग जाएंगे। अरे वाह यार, काश ऐसा कर रहे हैं स्कूल में ना तो मज़ा आएगा कि ऐसे ऐसे पौधे लगाएं, तीन सौ चौबीस पौधे लग जाएंगे एक ही बार में। तो जब वो बड़े होंगे दो तीन साल बाद कितनी हरियाली होगी स्कूल के आसपास ना, एकदम बंजर पड़ा रहता है हमारा स्कूल। नेक्स्ट चलते हैं एटीन आपके स्क्रीन के ऊपर। अरे वाह क्या क्वेश्चन है। A spiral is made up of successive semicircle with centers alternately at A and B, starting with center A, radius zero point five, one, one point five, two point zero as shown. What is the total length of such a spiral made up of thirteen consecutive semicircle? Okay, एक स्पाइरल है, वायर मान लेते हैं, तो यहां से शुरू किया है इसने, तो ये मान लो लेंथ वन है, ये लेंथ टू है, लेंथ थ्री, लेंथ फोर। कह रहा अगर ये तेरह चक्कर काटे ऐसे सेमी सर्कल बनाए तो कितनी लंबाई हो जाएगी स्पाइरल की, ये आपसे पूछ रहा है। तो पहले ये लंबाई निकालनी पड़ेगी, इसके लिए रेडियस इतनी है, फिर ये लंबाई निकालनी पड़ेगी लेंथ टू, इसके लिए रेडियस इतना है, फिर लंबाई थ्री, इसके लिए रेडियस अलग अलग है। तो अब सेमी सर्कल लेंथ क्या होता है, पैरामीटर सेमी सर्कल होता है पाई आर, मतलब एपी कैसे बनेगी देखना ध्यान से। आपका बनेगा पहले वाले का यहां से यहां तक लेंथ पाई आर, आर कितना है जीरो पॉइंट फाइव है, प्लस में दूसरा पाई, इसके लिए रेडियस कितना है वन है, तो पाई इंटू वन प्लस में पाई इंटू ऐसी वन पॉइंट फाइव, ऐसे चलता रहेगा तेरहवें टर्म तक का, ठीक है। तो पाई कॉमन कर लेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव प्लस में वन प्लस में वन पॉइंट फाइव, ये चलता रहेगा थर्टीन टर्म तक का। पहले इसका सम निकाल लेते हैं। ए आपका कितना आ गया जीरो पॉइंट फाइव है, डी आपका आ गया वन माइनस जीरो पॉइंट फाइव जो कि अगेन जीरो पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है। एन आपका थर्टीन दे रखा, पहले एस एन निकालो, S N formula N upon पे टू और हो गया टू ए प्लस में एन माइनस वन मल्टीप्लाई जो है डी निकल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अप्लाई करते हैं, एन कितना है थर्टीन अपॉन पे टू, टू ए, ए कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव प्लस में थर्टीन माइनस में वन इंटू डी कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव निकल के आ गया। तो थर्टीन अपॉन पे टू ये हो गया आपका वन प्लस में बारह इंटू बारह साठ, छः निकल के आ गया है ना, तो हो गया थर्टीन अपॉन पे टू मल्टीप्लाई बाय सेवन, तो नाइन्टी वन अपॉन पे टू निकल के आएगा। ये टोटल लेंथ ये निकल गया, ये हमने सॉल्व कर लिया, ये वाला पोर्शन हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, थर्टीन तब तक का सम निकाल दिया, नाइन्टी वन अपॉन टू निकल के आएगा, ठीक है। अब पाई कितना दे रखा है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, तो twenty two upon seven multiply by ninety one upon पे टू, ये आपका टोटल लेंथ निकल के आ जाएगा। बोलो बात समझ में आ रही है नहीं है? बिल्कुल आ रही होगी। तो सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, दो से ग्यारह, तो थर्टीन इंटू पर thirteen, one forty three, one forty three centimetre पूरी लंबाई होगी स्पायरल की। अगर ऐसे ही हम लोग तेरह चक्कर काट दे तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे से जो है वो समझ में आ गया होगा। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ये क्वेश्चन आपको समझ में आया या नहीं आया। अब बचते केवल दो क्वेश्चन, नाइनटीन और ट्वेंटी। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन नाइनटीन ये आपके स्क्रीन के ऊपर।
200 logs are stacked in the following manner, 20 logs in the bottom row, 19 in the next row, 18 in the next and so on ना। 200 हम लकड़ी के, लकड़ी काट के रखते हैं ना गोल गोल बना के, उसको लॉग्स बोलते हैं। तो कैसे एपी बनी? सबसे नीचे रखा है 20, तो एपी कैसे बनाओगे? सबसे नीचे 20 रखा है, फिर 19 रखा है, फिर 18 रखा है, ऐसे चलता रहेगा। कुल कितने? 200 लॉग्स है। मतलब क्या हुआ, फर्स्ट टर्म आपका 200 हो गया, सुनने की कोशिश करना है। डी कितना हो गया, 19 माइनस 20 आपका माइनस का 1 आ गया। एस एन आपको दे रखा कितना, 200 दे रखा है। अब क्या पूछा है, इन हाउ मेनी रोज, कह रहा है कितने रोज बनेंगे 200 लॉग्स को रखने के लिए, हमें ये निकालना है। और सबसे टॉप मोस्ट में जो रो है उसमें कितने लॉग्स होंगे ये भी हम लोग को बताना है। तो पहले एन निकालना पड़ेगा। एन निकालने का मतलब है कितने लॉग्स में कितने रो बनेंगे वो निकल जाएगा, फिर जो भी एन आया उसके करस्पॉन्डिंग ए एन हम लोग निकाल देंगे। चलिए, तो एस एन होता हमारे पास एन अपॉन पे टू, ठीक है, टू ए प्लस में N minus one multiply D, ये आपका एस एन निकल के आता है। एस एन कितना, 200, तो 200 बराबर में एन अपॉन टू नहीं पता, टू ए, ए कितना हो गया हमारे पास, अगेन 200 है, ठीक है, ए भी 200 ही है, ए 200 कहाँ से, ए 20 है, वही मैं कहूँ 200 200 कहाँ से आ गया, ए 20 है ना, चलिए ए आपका 20 है। और प्लस में एन माइनस वन नहीं पता, डी कितना हमारे पास माइनस का वन हो गया, ठीक है, ब्रैकेट लगाओ उसे, तो हो गया 200 बराबर में आएगा एन अपॉन पे टू, ये आपका आ गया 40 माइनस में एन प्लस में 1, ठीक है, तो 400 बराबर में आ गया एन अपॉन एन और 41 माइनस में एन निकल के आ गया, तो 400 बराबर में आ गया 41 एन माइनस में एन का स्क्वायर, सबको लेफ्ट में ला रहा हूँ, तो एन स्क्वायर माइनस में 41 एन प्लस में 400 इक्वल टू आपका 0 निकल के आएगा। अब ये कैसे ब्रेक होगा, बहुत ही सिंपल है, मल्टीप्लाई करने पर 400 आना चाहिए, वैसे आना चाहिए माइनस का 41, ये 25 और 16 होते हैं, तो माइनस का 25 मल्टीप्लाई माइनस का 16 माइनस 25 माइनस में 16 निकल के, आप चाहो तो क्वाड्रेटिक से भी कर लेना, कोई जरूरत नहीं है, मेरे को आसान लगता है मिडल टर्म स्प्लिट, इसलिए मैं इसका यूज़ करता हूँ। तो आएगा N square minus twenty five N minus में सिक्सटीन एन प्लस में फोर हंड्रेड इक्वल टू जीरो निकल के आ गया। एन कॉमन करेंगे, एन माइनस में 25 माइनस का 16 कॉमन करेंगे, एन माइनस 25 निकल के आएगा। तो यहाँ पर एन माइनस सिक्सटीन और आपका एन माइनस पच्चीस इक्वल टू जीरो, तो यहाँ से आप कह सकते हैं एन आपका 16 आ गया और एन आपका 25 दोनों आ गया। अब दो वैल्यू हो नहीं सकती, या तो 16 रो होंगे या 25 रो होंगे, दोनों निकाल के चेक करते हैं। अब हमारे पास क्या हो गया, मान लो एन सिक्सटीन है, मान लो एन सिक्सटीन है, तो ए सिक्सटीन कितना आएगा, सबसे top most row A sixteen, N sixteen का मतलब है टोटल 16 रो होंगे, सोलहवां रो आखिरी रो होगा, उस रो में कितने लॉग्स होंगे, ए सिक्सटीन कितना आएगा, ए प्लस में फिफ्टीन डी, जो कि आपका आगे ए कितना है ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन डी कितना है माइनस का वन, तो ट्वेंटी में से फिफ्टीन के आपका फाइव निकल के आ गया, ओके ए सिक्सटीन फाइव आ गया। ए ट्वेंटी फाइव चेक करो जरा, तो ए प्लस में ट्वेंटी फोर डी हो जाएगा, ए कितना अपने पास ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर डी कितना है माइनस का वन, तो ट्वेंटी माइनस में ट्वेंटी फोर आपका माइनस का फोर आ गया, यस, तो एन की वैल्यू ट्वेंटी फाइव पॉसिबल नहीं है, माइनस के चार लॉग का क्या मतलब है, <laughs> कोई सेंस नहीं बना, इसका मतलब आपका टोटल सोलह रो होंगे और सबसे टॉप मोस्ट रो में आपके पांच लॉक्स रखे होंगे। आई थिंक आपको समझ में आ गया।
अब पूरी, पूरे चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन, बड़ी खुशी हो रही है मुझे यार, पता मैंने बहुत लेंदी हो गया मेरे लिए ना, बोल बोल के बोल बोल के दिमाग खराब हो गया तीन घंटे से। नेक्स्ट चलते हैं last question, finally last question ये आपके स्क्रीन के ऊपर। मैं पानी पी लूँ, उसके बाद करते हैं आखिरी क्वेश्चन को। हाँ आखिरी का मजा ही कुछ और होता है, आखिरी एग्जाम आखिरी क्वेश्चन, मजा ही कुछ और होता है। Twenty, in a potato race a bucket is placed at the starting point, अच्छा ठीक है, which is five metre away from the first potato. एक पोटैटो यहां पर रखा मान लो, है ना, ये पहला पोटैटो मान लो यहाँ पर रखा है जो कि पाँच मीटर दूर है, ये बकेट से पाँच मीटर दूर है। फिर तीन तीन मीटर पे पोटैटो रखे, ये पोटैटो, ये पोटैटो, ये सारे पोटैटो रखे। And the other potato are three metre apart in the straight line. There are ten potatoes in the line, दस पोटैटो कुल यहाँ पर हैं। A competitor start from the bucket, picks up the nearest potato. कहां से शुरू करा? बकेट शुरू किया। Run back with its, drop it in the bucket, run back in the, तो वो कह रहा है इन टोटल डिस्टेंस कितना कवर चली। ओके, मतलब यहां से उठाना स्टार्ट किया, पहला आलू उठाया बकेट में डाला, फिर दूसरा आलू उठाया बकेट में डाला, तीसरा आलू उठाया बकेट में डाला, कितना टोटल डिस्टेंस ये चल गई ये हमें बताना है। सुनो ध्यान से, यहां पर है कॉम्पिटिटर एपी, पहले एपी बना लेते हैं, एपी बन गया, आप खुद कर लोगे इसे। यहां पर है तो पहला पोटैटो उठा दो, कितना चलना है, पांच गई उठाया, पांच वापस, दस चली, तो पहला डिस्टेंस चली दस, ठीक है। दूसरा यहां पर थी अब वो फिर से, फिर यहां से पांच और तीन आठ चली, आठ वापस आई, कितना सोलह, दूसरा पोटैटो उठा होगा सोलह निकल के आ गया। तीसरा स्विच शुरू करी, यहां से गई पांच तीन आठ तीन ग्यारह, ग्यारह गई ग्यारह वापस बाईस, तो ऐसे करके हमारा क्या बन गया, एपी चल गया। और ऐसे आपको दस पोटैटो तक करने हैं, दस तक, तो आपका ए कितना हो गया, टेन निकल के आ गया, आपका डी कितना हो गया, सिक्स आ गया, एन कितना है, टेन दे रखा है, एस एन निकालना है, क्या होता है एस एन, एन अपॉन पे टू और टू ए प्लस पे N minus one multiply D, ये आपका एस एन निकल के आता है, ठीक है। चलिए निकालते हैं, हाय कितनी खुशी हो रही है, लास्ट क्वेश्चन है। टेन अपॉन पे टू और टू ए, ए कितना है टेन प्लस में टेन माइनस में वन माइनस इंटू डी कितना हो गया, डी आपका सिक्स निकल के आ गया, ठीक है। तो हो गया five multiply by twenty plus में नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, तो five multiply by seventy four आ गया आपका, तो पाँच हो गए बीस, ठीक है, सात पाँच पैंतीस सैंतीस, थ्री सेवेंटी मीटर जो है उसको टोटल चलना पड़ेगा, three seventy metre, yes exactly, बिल्कुल सही जवाब है। तो तीन सौ सत्तर मीटर डिस्टेंस उसको चलना पड़ेगा और यहां पर हमें भी चलना पड़ेगा। अब यहां पर हमारा खत्म होता है chapter 5, पूरा चैप्टर हमने वन शॉट में दिया है। वीडियो को प्लीज सारे फ्रेंड तक जरूर शेयर करना ईमानदारी से, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है वीडियो बनाने के लिए। I want कि बच्चा बच्चा पता चले कि किसी भी कोर्स में नहीं रहेगी पीड़ा, अगर तुम देख रहे हो GYAANI KEEDA तो। इसके बाद फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव आने वाला है, आप जब तक इसको जितना हो सके शेयर करो। टारगेट करते हैं इस वीडियो में जो है अब फिर से ट्वेंटी थाउजेंड व्यूज, व्यूज, उसके बाद फिर हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे आपके सामने। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर नाइन को लेके। तब तक के लिए हरे कृष्णा।